चलिए नमस्कार, स्वागत है आप सभी का और मैं हूं आप सबका दोस्त और होस्ट जय सिंह। जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि NCERT line by line mole concept in one shot, तो हम कोशिश करेंगे। <clears throat> हेलो गुड मॉर्निंग मैम, मैं यूट्यूब पे क्लास ले रहा हूँ, जल्दी बताएं। नहीं नहीं, मैं यूट्यूब पे क्लास ले रहा हूँ, मेरी दस बजे है, आप इलेवेंथ वालों को बोल दीजिएगा ग्रुप में। जी तो आपको जैसा पता होगा कि मंडे को एक टेस्ट है, उसके पर्पज़ से ये रिवीजन है। और दूसरी चीज़, ये रिवीजन उन बच्चों के लिए है जिन्होंने mole concept पढ़ लिया है। तीसरी चीज़, ये क्लास उनके लिए भी है जिन्होंने कभी mole concept नहीं पढ़ा है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरा मज़ा आएगा। <clears throat> मैं कमेंट बॉक्स खोल लेता हूँ और उसके बाद अपन शुरू करेंगे बिना किसी
यार तेरा भाई बीस हजार जीत गया है लूडो खेल के। ये है जलवा।
लूडो खेलने। <clears throat> चलिए, good morning Satyam, Shivam, Arya, Sameer, Virendra, Nidhi, Farhat, Munita, Saurabh, Urooj, Fatima, Vasundhara Khan, DP Singh, Lavanya Chaudhary, Ayush Tiwari, Sanya, Aniket, Devansh, Ranjeet, Ilma, Abhishek, Anshika, Sachan, Sunidhi Chauhan, Kamlesh Kumar, Nivedita, Kaushal, Anurag Maurya. क्या बात है, पूरी पूरी लॉबी आ चुकी है। चलिए और लोगों को शेयर कर दीजिए जो आपके दोस्त रह गए हैं या छूट गए हैं। पाँच सौ आज पहुंचा देंगे तो फिर सिलसिला ये कंटिन्यू रहेगा, ध्यान रखिएगा। और नहीं पहुंचा पाएंगे तो फिर मेरी कोई गलती नहीं है। साक्षी, वेदिका सिंह, राजवर्धन सचान, अखिलेश मौर्य, सौम्या त्रिपाठी, शैलेश चौधरी, बहुत बहुत शुक्रिया शैलेश। लड़के ही तारीफ करते हैं मेरी, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। लिखा है बहुत अच्छे लग रहे हैं आप, बहुत बहुत शुक्रिया। बिल्कुल बिल्कुल। <clears throat> और ये इनिशिएशन सिंह सर का है, तो मैं दो लाइन बोलना चाहूँगा सर के लिए कि सर ने कहा कि बच्चों को अब सबको पढ़ने का अधिकार है और जिनके पास सुविधा नहीं है उनको पढ़ने का अधिकार। अब लोग बोलेंगे कि सर कहाँ पढ़ा रहे हो, देखो यही पढ़ा रहा हूँ, एक चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ, एक चैप्टर कुछ और लोग आएंगे पढ़ाएंगे, तो ऐसे ऐसे करके पूरी केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी आपका कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप सच में पढ़ना चाहते हैं और आपके पास कोई भी संसाधन नहीं है तो कोई भी डरने वाली बात नहीं है, आप यूट्यूब पे फ्री पढ़ सकते हैं। हमारे यहाँ का टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज से आपको एक सिलेबस मिल जाएगा और एक आपको सीक्वेंस मिल जाएगा कि जैसे होता नहीं यात्रा करते हैं तो ट्रेन पता रहती है कहाँ से चलेगी, कैसे चलेगी, कहाँ रुकेगी, कहाँ नहीं रुकेगी, तो वो सारी चीज़ें आपको कंफर्म हो जाएंगे। <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, द अल्टीमेट गाइड कह रहे हैं सर गर्मी बढ़ गई आपके आने से। बिल्कुल संस्कार, शुक्रिया शुक्रिया। <coughs> दीपक कह रहे हैं सर mole concept आज कंप्लीट करा दोगे क्या? भरोसा नहीं है बेटा।
हाँ थोड़ी तबीयत डाउन है, लेकिन इसका मतलब थोड़ी कि मैं मतलब क्या यार कैसे बात कर रहे हो यार। शिवा, शिवा नाम ले लिया बेटा, नाम ले लिया। अंजना, शालिनी, कृष्णा, आर्या सिंह, बहुत बहुत शुक्रिया। एम्स स्टडी, आपको एम्स मिलेगा, उम्मीद करता हूं कि अगली बार, अगली साल आप एम्स से कमेंट करेंगे। चलिए, कृष्णा, शिवा, जीनत, ठीक है जी जी, मुनीता, बिल्कुल बिल्कुल, प्रतिभा भार्गव। मैं आप लोगों से कहना चाहूंगा कि आप अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। बस एक मिनट लूंगा, बस एक मिनट लूंगा और एक मिनट के बाद अपन शुरू करेंगे <clears throat> ये सिलसिला। और सिलसिला शुरू होगा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, ध्यान से सुन लीजिए, लेकिन एनसीईआरटी को पूरा खोल के रख दूंगा मैं। खोलने में बहुत एक्सपर्ट हूं मैं। एक एक पॉइंट्स को अपन ओपन करके पढ़ेंगे और वो सारे क्वेश्चन जो एनसीईआरटी के एक्सरसाइज के हैं सारे सॉल्व हो जाएंगे। आज पढ़ने के बाद जाइएगा और सॉल्व कीजिएगा, क्या मजा आएगा, बेहतरीन मजा आएगा, मैं आपको बताता हूं। चलिए <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, तबीयत ठीक है, आप लोगों के प्यार और मोहब्बत से सब कुछ ठीक चल रहा है। मैंने आपको एक चीज़ बताया था, मैं हमेशा मोटिवेशन के बारे में सोचता हूँ। मैं चाहता हूँ तो मैं क्लास ना लेता, मेरी तबीयत खराब थी, लेकिन मैंने सोचा न जाने कितने बच्चे मेरी ये थंबनेल देख के वेट कर रहे होंगे कि सर आएंगे और कुछ नया सिखाएंगे, और वही मोटिवेशन मुझे आज यहाँ तक लेके आई है। चलिए, good morning, good morning, good morning, good morning all of you. चलिए <clears throat> चलिए, इल्मा सिद्दीकी ने बोला कि सर कर दिया शेयर, बिल्कुल। अभिषेक यादव जी, जब तक आप चाहेंगे क्लास तब तक चलेगी। Sir it's was my second drop, it I got four eighty, it is possible to get. बिल्कुल बिल्कुल, परेशान मत होइए। मिशन neet आज अब की बार 480 है, साथ जुड़े रहिए, 680 आएगा अगले साल, वादा है मेरा, और ये निभाएंगे। आप नहीं कर पाएंगे तो हम करेंगे। चलिए चलिए देखते हैं अभिषेक यादव जी कितने घंटे क्लास चलती है। आप मुझे बता दीजिएगा बस कितने घंटे पढ़ना है आपको, <clears throat> ठीक है ना। तो आइए सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले तो सबसे पहले मैं बता दूं, मेरे बारे में लोग जानते होंगे, लोग मुझे जय सिंह और प्यार से जे स्टार भी कहते हैं। क्यों कहते हैं जे स्टार? इस चैप्टर में मैं 2 से 3 जे स्टार बता के आपको समझाऊंगा कि वो ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसके लिए किसी भी किताबी दुनिया की जरूरत नहीं है, बस बंदे में हौसला और जुनून होना चाहिए, एग्जाम पेपर में बैठेगा और करके आएगा, करके नहीं आएगा फोड़ के आएगा। तो आप मेरे साथ बने रहिए और जाइएगा मत, ब्रेक दूंगा मैं, उसके बाद जो कुछ भी करना है वो काम आप ब्रेक में करिएगा। ब्रेक में 15-15 मिनट का देता जाऊंगा। जैसा कि आपको पता है mole concept छोटा चैप्टर नहीं है, काफी बड़ा चैप्टर है। लेना चाहूँ तो मैं 10-12 घंटे भी ले सकता हूँ, लेकिन कोशिश करूंगा कि मैं 4 से 5 घंटे में निपटा दूं इसको। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। <coughs> चलिए चैप्टर का नाम है some basic concept, some basic concept of chemistry. बने रहिएगा एक बार ऊर्जावान के लिए, ध्यान से समझिएगा। एक बार फूल पत्ती और दिल भेज सकते हैं आप मेरा हर्षोल्लास बढ़ाने के लिए, मुझे अच्छा लगेगा आप लोगों के कमेंट देख के। और ये संख्या और बढ़ाइए। <clears throat> बिल्कुल विशाल प्रजापति कानपुर से हैं, ठीक है, ठीक है, हाँ। सेशन भी लाइक होने चाहिए। और गजब का आप मुझे पसंद ही नहीं कर रहे हो फिर भी देख रहे हो। लगभग 270 के आसपास बच्चे हैं और मुझे पसंद करने वाले कुल 130, तो इतने हेटर्स एक क्लास में, मैं तो बर्दाश्त ही नहीं कर पाऊंगा। क्या बात, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। रॉकी भाई, मिस्टर लायन गेमिंग, ऋषि जायसवाल, क्या बात, बहुत खूबसूरत, अच्छा लग रहा मुझे। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी थोड़ा सा ये मार्कर में प्रॉब्लम है, मार्कर आ जाएगी तो स्पीड बढ़ा देंगे, ध्यान समझिएगा। सम बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ केमिस्ट्री में हर एक वो बेसिक हम पढ़ेंगे जिसके लिए किसी केमिस्ट्री में बेसिक की जरूरत पड़ती है। भले ही हम एडवांस चीजें छोड़ दें, लेकिन हम बेसिक तो पढ़ेंगे ही पढ़ेंगे, ये बात समझिएगा। तो आपने कहा सबसे बढ़िया बेसिक क्या होगा, आइए मैटर से स्टार्ट करते हैं। अगर मैं बात करूं मैटर की, क्योंकि केमिस्ट्री सब्जेक्ट ही ऐसा है जिसमें हम मैटर की ही स्टडी करते हैं। तो अगर बताओ मैटर की स्टडी करते हैं पूरे केमिस्ट्री में और मैटर नहीं पढ़ा तो फिर क्या पढ़ा? वो मैटर नहीं है जिसके लिए आप करते हो, हमें पढ़ना है जिसके लिए हमें नंबर मिलेगा। ध्यान से समझिएगा। तो हम बोलेंगे मैटर क्या है? मैटर वो चीज है जिसका खुद का मास होता हो, जो स्पेस ऑक्यूपाई करता हो, साथ ही साथ जिसे हम सिक्स सेंसेस के द्वारा महसूस कर सकते हैं। तुमने कहा अच्छा मैटर का मतलब जैसे मैं आदमी, क्या ये हो जाएगा मैटर? बिल्कुल। मैं, मैं मैटर हूं, बिल्कुल मैं मैटर हूं। क्या तुम मैटर हो? तुम मैटर हो। क्या ये बोर्ड मैटर है? ये बोर्ड भी मैटर है मेरे भाई, क्योंकि अगर मैं यहां पे खड़ा हूं तो मेरा खुद का मास है, मैं एक स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा हूं और आप मुझे देख सकते हो, सुन सकते हो, महसूस कर सकते हो। क्या कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो? क्या बात, बहुत खूबसूरत। <clears throat> आइए आगे बढ़ते हैं। अब आपके दिल में ख्याल आया कि क्या लव, इस वर्ड के बारे में जानना बहुत जरूरी, क्योंकि न जाने कितने लोग ये बोल के काट जाते हैं, इसलिए पता होना चाहिए क्या इसका एग्जिस्टेंस है कोई? क्या लव मैटर हो सकता है? सर फील तो होता है हमें, कोई हमें करता है, कोई हमें नहीं करता है। बेटा ये सब बातें सिर्फ कहने की हैं, ये सब मोहमाया है। लव का कोई ना ही एग्जिस्टेंस है, ना ही कोई मास है, ना ही कोई स्पेस ऑक्यूपाइड करता है। वो फिल्मी दुनिया वाले गलत बताते हैं आपको कि बहुत ज्यादा है, ये दिल में है, कहीं नहीं होता, इसका कोई स्पेस नहीं है, इसका कोई मास नहीं है, इसे हम बिल्कुल फील नहीं कर सकते, ये हमारे दिमाग की सिर्फ फितूर है कि हमें फील होता है।
तो फीलिंग्स कोई भी होगा मेरे भाई, ध्यान से समझिएगा, फीलिंग्स कोई भी होगा वो मैटर नहीं हो सकता है, ध्यान से समझिएगा। तो मैटर क्या है? जिसका मास हो, जो स्पेस ऑक्यूपाई करे, जिसे हम अपने सिक्स सेंसेस के द्वारा महसूस कर सकें। जैसे आपने कहा सर एयर, इतनी बार हमने एयर के बारे में पढ़ा है कि एयर गैस है, गैस का वॉल्यूम वही वॉल्यूम होता है जिस कंटेनर में वो रखा होता है। तो ध्यान से समझो, क्या उसका वॉल्यूम है तो मास होगा, क्या स्पेस ऑक्यूपाई करेगा? बिल्कुल करेगा। फूकते हो, कभी फूका है, हवा निकली है मुंह से, तो महसूस होता है कि हाँ एयर मैटर है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> बिल्कुल आशीष यादव जी, बहुत बुरा कटा है मेरा, इसीलिए तो मैं समझाता हूं आप लोगों को, सब मोह माया है, समझ जाइए, सुधर जाइए और जीवन में तरक्की कीजिए, आगे जाइए दोस्त, कुछ भी नहीं है लाइफ में। चलिए बातें होती रहेंगी, धीरे धीरे करेंगे, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चलिए आइए मैटर का क्लासिफिकेशन करते हैं, और बहुत जरूरी है मैटर का क्लासिफिकेशन। तो मैटर का क्लासिफिकेशन दो टाइप से करेंगे, एक तो फिजिकल क्लासिफिकेशन होगा, एक तो केमिकल क्लासिफिकेशन होगा। सबसे पहली बात फिजिकल क्लासिफिकेशन और केमिकल क्लासिफिकेशन क्या मैं बता दूं। जैसे आपने मुझे देखा स्टार्टिंग में, आपने कहा क्या बात सर, बहुत स्मार्ट लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं, बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, तो आपने सिर्फ मुझे देखा और तुरंत ऑब्जर्व कर दिया। लेकिन दोस्त मेरी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में अभी आप नहीं जान रहे हो कि मैं कैसा पढ़ाता हूं, मैं गंदा पढ़ाता हूं, मैं अच्छा पढ़ाता हूं, कि मेरे अंदर टैलेंट है कि नहीं है। इसके लिए आपको कोई ना कोई रिएक्शन करा के देखना पड़ेगा, क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारी न जाने कितनी चीजें। तो कहने का मतलब यह था कि अगर आप किसी भी चीज को देख के बता दे रहे हैं, दिस इज फिजिकल प्रॉपर्टी। अगर किसी भी चीज को आप केमिकली रिएक्ट करवा रहे हैं और फिर आप ऑब्जर्व करके बता रहे हैं, दिस इज केमिकल प्रॉपर्टी, और उन्हीं प्रॉपर्टी के बेसिस पे अगर हमने क्लासीफाई किया है तो physical classification, chemical classification, that is good. आइए आगे बढ़ते हैं। तो फिजिकल क्लासिफिकेशन में तीन क्लासिफिकेशन हम पढ़ेंगे, एक तो सॉलिड होगा मेरे दोस्त, दूसरा लिक्विड होगा मेरे दोस्त, तीसरा गैस होगा। केमिकल क्लासिफिकेशन में दो टाइप की चीजें पढ़ेंगे, एक तो हम प्योर सब्सटेंस पढ़ेंगे और एक तो हम मिक्सचर पढ़ेंगे। <clears throat> आपने कहा क्या बात, बहुत खूबसूरत। अभी इसमें आते हैं, फिजिकल वाले में आते हैं, पहले केमिकल वाले में समझते हैं। अगर हमने कहा कि किसी का कंपोजिशन फिक्स है तो उसे प्योर सब्सटेंस बोलेंगे। आपने कहा मैं नहीं मानता, मैंने कहा जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, क्या कैल्शियम कार्बोनेट बनाने के लिए मेरे भाई एक कैल्शियम एक कार्बन तीन ऑक्सीजन एटम होना चाहिए? ऐसा तो नहीं आप घर पे कैल्शियम कार्बोनेट बनाओगे तो C A two C two O six लिख दोगे, ऐसा तो नहीं करोगे ना? नहीं।
किसी भी कंपाउंड का, किसी भी सब्सटेंस का अगर कंपोजिशन फिक्स है मेरे भाई तो वो प्योर सब्सटेंस कहलाएगा। अगर कंपोजिशन फिक्स नहीं है तो उसे मिक्सचर कहेंगे। आपने कहा मिक्सचर जैसे, ध्यान समझिएगा, मिक्सचर जैसे आपने तो मिलाया होगा, शरबत तो बनाया होगा, पैग, एल्कोहल, पानी, हम्म, मिलाया कि नहीं मिलाया? कभी तो कुछ किया होगा, देखा होगा। अरे बॉलीवुड में तो देखा होगा ना, मिलाते हैं लोग, नहीं सुना है? कोई बात नहीं, मैं तो मिला के पीता हूं पानी शराब में, कुछ लोग मिला के पी गए जवानी शराब में। तो आइए <clears throat> गाने को मैं बस गुनगुना रहा था, अब इसके हिसाब से आप जज बिल्कुल मत कीजिएगा। मिक्सचर दो टाइप का है, होमोजीनस और हेट्रोजीनस। मैं छोटा छोटा पॉइंट बना के आगे बढ़ूंगा क्योंकि सवाल इन पे भी आ सकता है, एनसीईआरटी में इन पे भी पॉइंट है, और जब पूछ लेगा कि कौन होमोजीनस मिक्सचर है कौन हेट्रोजीनस मिक्सचर है, तो फिर यूं ना कहिएगा ओ पढ़ाया नहीं, तो सब पढ़ाऊंगा। अगर मान लिया मेरे पास बोतल है, ध्यान से समझिए, इस बोतल में मैंने अल्कोहल मिला दिया, उसको खूब हिलाया, बात समझिएगा, हिलाने के बाद क्या हर जगह अल्कोहल पानी मिक्स हो जाएगा? अगर मैं ऊपर से सैंपल उठाऊंगा तो कंपोजिशन यहां सेम होगा, यहां भी सेम होगा, नीचे भी सेम होगा। अगर दो सब्सटेंस मिलके मिक्सचर बना रहे हैं और उनका कंपोजिशन हर जगह सेम आ रहा है तो उसे हम बोलेंगे होमोजीनस। लेकिन, लेकिन सुनिए, अगर मान लीजिए इसी में मैंने कंकड़ पत्थर मिला दिया तो पानी के नीचे जाके बैठ जाएगा, ऊपर पानी होगा, नीचे थोड़ा सा पानी गंदगी होगा, नीचे ज्यादा पत्थर होगा, यानी कि इनका कंपोजिशन हर जगह सेम नहीं है। तो दैट इज क्लियर। क्या बात, <clears throat> बहुत अच्छा लग रहा है कि 300 क्रॉस कर गए आप लोग। होमोजीनस जैसे एल्कोहल में पानी, एल्कोहल में क्या हो जाएगा? पानी। जैसे चीनी के साथ आपने मिला दिया पानी, लेकिन अगर आपने पानी में तेल मिला दिया, मैंने मिलाने के बोला, लगाने के लिए नहीं, ध्यान से समझिएगा, पानी में तेल मिला दिया तो एक लेयर बन जाएगी, ऊपर तेल नीचे पानी, तो वो हेट्रोजीनस मिक्सचर का रूप ले लेगा। तो उम्मीद करता हूं इतनी बात समझ में आई होगी। शुभस्मिता गुड मॉर्निंग, बहुत अच्छे हैं बेटा, <clears throat> बहुत अच्छे हैं। आप नंबर शेयर करना चाहो तो शेयर कर दो, बच्चे देख रहे हैं, लाइव है क्लास, लाइव प्रूफ भी हो जाएगा, बच्चों को पता भी चल जाएगा। हालांकि ठीक है वैभव, प्योर सब्सटेंस अगर फिक्स रेशियो में है तो क्या उसको प्योर सब्सटेंस कहेंगे? प्योर सब्सटेंस वो है बेटा जिसका कंपोजिशन फिक्स होता है। अगर, अगर आप मिक्सचर में आओगे तो उनका कंपोजिशन फिक्स नहीं है। जैसे शरबत हम बना रहे हैं ना, तो कोई भी बंदा एक लीटर में 100 ग्राम चीनी मिला सकता है, 200 ग्राम चीनी मिला सकता है, 300 ग्राम चीनी मिला सकता है। तो इसका मतलब कंपोजिशन तो फिक्स ही नहीं है शरबत बनाने का। ऐसा कहां लिखा है कि शरबत बनाने के लिए 100 ग्राम चीनी एक लीटर पानी होना चाहिए? वो तो हम अपने मिठास के हिसाब से बनाते हैं। चलिए <clears throat> चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए डॉक्टर आर्यन लिखे सर अगर कोई पसंद आ जाए तो क्या करना चाहिए? उससे दूर रहना चाहिए, बिल्कुल भी पास मत आइएगा, ठीक है। शरबत क्या है? फैक्ट, फैक्ट सागर कह रहे हैं शरबत क्या है? शरबत सिकंजी, चीनी, पानी का मिक्सचर ऐसे घोलते हैं, मम्मी से पूछो बताएंगे। चलो साउथ अफ्रीका से आए हैं लग रहा। बिल्कुल बिल्कुल मनोज टी मैम भी आएंगी, परेशान मत होइए। सुभस्मिता नंबर शेयर करना चाहो तो बताओ बेटा कितने मार्क्स आ रहे हैं। <clears throat> बिल्कुल प्रतिभा भार्गव ने कहा इलेक्ट्रिक करंट मैटर है। नहीं बेटा, इलेक्ट्रिक करंट मैटर नहीं है, कोई स्पेस नहीं घेरता, ना ही उसका मास होता है, ठीक है। अभिषेक यादव कह रहे हैं गांव में डेली पीता हूं, मैं भी गांव का बच्चा हूं बेटा, प्राइमरी स्कूल से पढ़ा हूं तब जाके यहां पे बैठा हूं, ठीक है हर्षु, ठीक है। सुभस्मिता करने ने बोला कि 710 नंबर आ रही है, वही बच्ची है जिसको मैंने पढ़ाया था, आप देख लीजिए कमेंट बॉक्स में 710 बटे 720 लिखा है। उम्मीद करता हूं कि आपको मिलने का मौका मिलेगा। बहुत बहुत शुक्रिया सुभस्मिता, तुमने मेरी इज्जत बचाई और मुझे इस मुकाम तक लेके आए कि मैं बोल सकूं कि मेरे बच्चे भी 710 स्कोर करते हैं। चलिए, ये बच्चे इसीलिए आए हैं कि मेरी मोहब्बत से पढ़ चुके हैं, ये कॉलेज जाने वाले हैं, एम्स दिल्ली जाएंगे सब बच्चे। चलिए <clears throat> चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आपने कहा सॉलिड, ध्यान से समझिएगा, और लिक्विड गैस, क्या डिफरेंस है इनमें, ध्यान समझिएगा। बस एक चित्र बनाऊंगा, उसी चित्र से मैं आपको समझा दूंगा कि क्या डिफरेंस आपको समझ में आ जाएगा। ध्यान समझिएगा, बिल्कुल इंतजार करिए 2-3 सेकंड का। थोड़ी तबीयत खराब है तो आप समझ ही रहे होगे कि इतना तो चलता है भाई मेरे, खूं खा खट खुट करूंगा ही मैं। अब कुछ लोग कहेंगे डिस्टर्बेंस हो रहा था, डिस्टर्बेंस हो रहा था, भैया क्या कर सकता है, या तो ना ही पढ़ाएं फिर। ध्यान समझिएगा, जब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, ध्यान समझिएगा, जब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स, ध्यान से समझिएगा, जब कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स बहुत पास पास होंगे, कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स क्या है सर? ऐसा पार्टिकल्स, ऐसा एटम, ऐसा मॉलिक्यूल, ऐसा आयन जिससे किसी भी सॉलिड लिक्विड गैस की फॉर्मेशन होती है, उसे हम कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स कहते हैं मेरे दोस्त। ये आपको ट्वेल्थ क्लास के सॉलिड स्टेट लेक्चर में मिलेगा। अगर मैं बारीकी से देखूं तो ध्यान से समझिएगा, इनके बीच का डिस्टेंस जिसे हम I N D बोल दे रहे हैं, इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, अगर मैं बारीक से देखूं इसमें इसका इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, अगर मैं बारीक से देखूं इसमें इसका इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस मेरे भाई, तो सॉलिड लिक्विड गैस की बात करूं मैं तो सॉलिड में इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस बहुत कम है। क्या है? बहुत कम है मेरे भाई। तो सॉलिड से ज्यादा लिक्विड में है, लिक्विड से ज्यादा गैस में है। अब किसी ने सवाल उठाया सर, कि सर दोनों कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसा होगा, जिसे आप इंटरमोलिकुलर फोर्स बोलते हो। तो इंटरमोलिकुलर फोर्स मैं बोलूं मेरे भाई ध्यान से समझिएगा कि जिनके बीच इंटरन्यूक्लियर फोर्स ज्यादा होगा वो पास पास होंगे, तो इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस कम होगा। तुमने कहा सर इसका मतलब इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा इंटरमोलिकुलर फोर्स के, क्या यह बात सही है? बिल्कुल सही है मेरे भाई। तो क्या ऑर्डर पलट जाएगा? क्या इंटरमोलिकुलर फोर्स गैस के बीच ज्यादा होगा <clears throat> कि सॉलिड? नहीं नहीं मेरे भाई, ध्यान समझना, सॉलिड के बीच ध्यान समझिएगा ज्यादा होगा लिक्विड के कंपैरिजन में, लिक्विड के कंपैरिजन से ज्यादा होगा गैस। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <coughs> ठीक है आदित्य कुमार चंद्रशेखर, बहुत बहुत शुक्रिया। शुभस्मिता, ठीक है, रिजल्ट आएगा तो फिर आपके साथ एक अच्छा सा वीडियो बनाएंगे। बच्चों को आप मोटिवेट कीजिएगा, बच्चों को गाइड कीजिएगा, कभी भी गलत गाइडेंस कभी भी किसी बच्चे को मत दीजिएगा। बस मैं गुरु दक्षिणा में यही चाहता हूं आप लोगों से, वो चीज बताइएगा जो आपने पढ़ा होगा, जो जेन्युइन होगा और जिसे फॉलो करना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। बना रहेगा आशीर्वाद मेरा। मैं तो भगवान से दुआ करता हूं कि मेरे सारे बच्चे ऐसी जगह पे रहूं, रहें कि मैं, मुझे कुछ करने की जरूरत ना पड़े, मेरी सारी सुख सुविधाएं मेरे बच्चे पूरी करते हैं और करेंगे डेफिनेटली। जब अकूत पैसा, अकूत संपत्ति होगी, अगर आपने सुना होगा हेल्थ इज वेल्थ, अगर मैं स्वस्थ रहूंगा और तो मैं ढेर सारा धन अर्जित कर सकता हूं, तो मुझे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और स्वस्थ कैसे रहूंगा जब इतने सारे डॉक्टर्स रहेंगे तो स्वस्थ तो बिल्कुल रहूंगा मैं। चलिए आगे बढ़ता हूं। आइए एक पॉइंट समझते हैं, रिजिडिटी। ये मार्कर, ठीक, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। रिजिडिटी ध्यान समझिएगा, टेंडेंसी टू रिजिड, सॉलिड होने की टेंडेंसी को रिजिडिटी कहते हैं। तो सोचो रिजिडिटी किसकी ज्यादा होगी, सॉलिड की, लिक्विड की, की गैस की? तुमने कहा क्या बात कर रहे हो सर, सॉलिड की ज्यादा होगी इसे हम कंप्रेस ही नहीं कर पाएंगे लिक्विड के कंपैरिजन में, और लिक्विड की ज्यादा होगी गैस के कंपैरिजन में। ठीक है विशाल प्रजापति, आपका भी नाम ले लिया, सबका नाम लेंगे, बस वेट कीजिए। क्लास के लास्ट में 15 से 20 मिनट मैं आप लोगों से बात करूंगा, 15 से 20 मिनट। आप डरिए बिल्कुल मत मुझसे, मैं ऐसा नहीं हूं जैसा आप सोचते हैं। चलिए अभी सबसे बात करूं, बस 5 मिनट पढ़ा लूं मैं। एक होता है लिक्विड फ्लूइडिटी होता है, fluidity, tendency to flow, flow होने की टेंडेंसी किसमें ज्यादा होगी, ध्यान समझिएगा। कौन फ्लो होना चाहेगा? जिसके मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होंगे। तो मैंने कहा हाँ सर, एक ग्लास में पानी है, एक ग्लास में कोई भी सॉलिड ले लो, पत्थर ले लो, और एक ग्लास में गैस ले लो, तीनों को ढक के रखो और ढक्कन खोल दो तो गैस तुरंत फ्लो हो जाएगा। यानी कि गैस की फ्लूइडिटी ज्यादा होगी लिक्विड से और लिक्विड की ज्यादा होगी सॉलिड से। क्या इतनी बात समझ में आ रही है?
<clears throat> चलिए ये संख्या 500 के पार कीजिए और देखिए क्लासेस डेली चलेंगे फिर आपकी। और फिर आप कहेंगे ना कि सर कहाँ फ्री में पढ़ा रहे हो, newlight फ्री में पढ़ा रही है आपको। और सिंह सर का आपको शुक्रिया अदा करना चाहिए कि सिंह सर ने इनिशिएट किया और हम लोगों से बोला कि सभी जाके यूट्यूब पे फ्री में कंटेंट देंगे ताकि उन बच्चों का भला हो सके जो जेन्युइनली पढ़ना चाहते हैं। तो इसीलिए हम मैं यहाँ पे हैं। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर का, और आप लोग भी शुक्रिया अदा कीजिए सर का। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए मुद्दे पे आते हैं दोस्त। आइए अब बात करते हैं प्योर सब्सटेंस की। प्योर सब्सटेंस ध्यान समझिएगा दोस्त, अब यहां से असली खेल शुरू होगा neet में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। प्योर सब्सटेंस दो टाइप के होते हैं मेरे दोस्त, जरा ध्यान से समझिएगा। एक तो एलिमेंट्स होगा, ध्यान से समझिए, इधर देखिए बोर्ड पे देखिए, बिल्कुल इधर उधर नहीं, और बात बिल्कुल मत करिए मेरे दोस्त जो बात कर रहे हैं आप लोग। और दूसरा कंपाउंड होगा। क्या रूपरेखा है इनकी, क्या बातें हैं इनकी, कैसे कर रहे हैं हम, ध्यान से समझेंगे। आपने जो रटा होगा वो गलत होगा, मेरे बच्चे जो पढ़े होंगे उनको पता होगा कि एलिमेंट सिर्फ एक सिंगल एटम नहीं होता, कुछ भी हो सकता है। तो आइए सिलसिला शुरू किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया अनिकेत ब्रह्मा। <laughs> डर लगता है Jai_sir इज वेरी रूड। <laughs> क्यों मजा ले रहे हो यार। चलिए लिखेंगे कंसिस्ट ऑफ, ध्यान समझिएगा, consist of only one types of atom. ध्यान से समझिएगा, केवल एक ही प्रकार का एटम होना चाहिए। ध्यान से समझिएगा, एलिमेंट ने क्या कहा, केवल एक ही प्रकार का एटम होना चाहिए। और दूसरा पॉइंट बोल रहा है इट मे बी, ध्यान समझिएगा, बेबी नहीं बोला मैंने, it may be one और मोर देन वन। क्या इतनी बात समझ में आई? उसने कहा ये एक भी हो सकते हैं और एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। तुमने कहा क्या कार्बन होगा, क्या नाइट्रोजन होगा, हाँ। क्या ऑक्सीजन होगा, हाँ। क्या पी होगा, हाँ भाई होगा। क्या N2 होगा, O2 होगा, O3 होगा, P4 होगा, S8 होगा, C60 होगा, ग्रेफाइट होगा, डायमंड होगा। इसके अलावा कोई भी सवाल नहीं पूछा जाएगा। तुमने कहा कि सर हम कैसे मान लें, तो एनसीईआरटी जाके खोल के देखिएगा, एलिमेंट्स के नीचे लिखा हुआ है कि consist of only one types of atom, और उसके नीचे लिखा है कि ये एक या एक से ज्यादा भी हो सकते हैं। तो बताओ एक ही टाइप का एटम है कि नहीं है? O3 में एक ही टाइप का है कि नहीं है? P4 में एक ही टाइप का है कि नहीं है? S8 में एक ही टाइप का है कि नहीं है? रही बात डायमंड और ग्रेफाइट की, तो ध्यान से समझ लेना, डायमंड कुछ इस प्रकार से होता है, कार्बन कार्बन से जुड़ा हुआ, और ग्रेफाइट एक लेयर होती है ऐसी। ध्यान से समझना मेरे भाई, ऐसे तो जितने भी बॉन्ड बनेंगे सब कार्बन। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? अब बताओ, केवल कार्बन कार्बन बॉन्ड एग्जिस्ट कर रहा है भाई मेरे, एक ही एटम एग्जिस्ट कर रहा भाई मेरे, तो क्या एलिमेंट होगा कि नहीं होगा? मजा आया कि नहीं आया बताइए जरा, मजा आया कि नहीं आया बताइए। अभी तो हम माहौल शुरू कर रहे हैं। <clears throat> यस सर, मन्ना सिंह लिखे हैं, पन्ना वाले मास्टर ना बनिएगा बेटा, बिना स्लाइड के पढ़ा रहा हूं, ऐसे पूरा चैप्टर पढ़ा दूंगा, परेशान मत हो। बिल्कुल बिल्कुल। सुयश नंदिनी सिंह लिखा बहुत मजा आया। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे नहीं बढ़ना, आगे क्यों बढ़ेंगे? आइए दोस्त, आइए इधर देखिए, आ जाओ बेटा, इधर आ जाओ। कंपाउंड क्या है? कंपाउंड है consist of, consist of two और more than two, two types of atom, types of atom. जरा ध्यान समझिएगा, ये कंपाउंड कह रहा है दो या दो से ज्यादा टाइप्स के एटम होने चाहिए मेरे भाई। तुमने कहा अच्छा CO2 है क्या? हाँ। कार्बन ऑक्सीजन दो टाइप के एटम हैं तो CO2 है। तुमने कहा CO हाँ है भाई, SO2 हाँ है, SO3 हाँ है, NaCl है क्या? हाँ भाई है, KCl है, CaCO3 है, H2SO4 है। तुमने कहा अच्छा, मतलब सारे प्योर सब्सटेंसेस को दो पार्ट में हम डिवाइड कर सकते हैं, या तो कंपाउंड में या तो एलिमेंट में। क्या इतनी बात क्लियर हुई कि नहीं हुई? अगर एक ही टाइप का एटम है तब तो एलिमेंट है, और एक से ज्यादा मतलब दो टाइप, डेढ़ गुना टाइप थोड़ी होगा, दो टाइप या दो से ज्यादा टाइप्स के एटम होंगे तो उसे हम क्या बोलेंगे? कंपाउंड। जैसे यूरिया है क्या? यूरिया है क्या? नाच दो सीओ नाच दो वाला है क्या? हाँ है। सुक्रोज है क्या? C twelve H twenty two O eleven है क्या? हाँ भाई है, क्योंकि एक से ज्यादा कार्बन एटम है, सॉरी एक से ज्यादा एटम है, carbon hydrogen oxygen, nitrogen hydrogen carbon oxygen, carbon hydrogen oxygen. किसी भी कंपाउंड में एक से दो या दो से ज्यादा टाइप्स के। बेटा ये जो थ्री एक्स राइटर लिखे हिंदी में लिख दीजिए बेटा, अगर हिंदी में लिखूंगा तो बहुत सारी चीजें मिस हो जाएंगी। मेरी बात मानो, मैं भी हिंदी मीडियम में था, मैं भी कोटा में फाउंडेशन किया हूं दोस्त। मैंने एक महीने जिद कर लिया था कि मैं हर एक वो टर्म, हर एक वो पॉइंट में अंग्रेजी में सीख के दिखाऊंगा, और आज देखो इंग्लिश में पढ़ा रहा हूं। तो ऐसा नहीं है कि आप सीखोगे नहीं, बायोलॉजी में आप एटलीस्ट सीखते ही सीखते हो, तो केमिस्ट्री में भी चीजें जो मैं लिख रहा हूं एलिमेंट्स, इसके बारे में सोचो ही ना हिंदी में क्या मतलब है। अगर तुम हिंदी में सोचना बंद कर दिए, जिस दिन इंग्लिश में फील करना शुरू कर दोगे उस दिन मजा आएगा आपको। चलिए आगे बढ़ता हूं।
बिल्कुल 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 शिवा, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया, राइट है। चलिए आगे बढ़ता हूं। <coughs> कुछ लोग कह रहे हैं सर पीपीटी मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, नोट्स बनाओ। <coughs> आइए एक और कैटेगरी है, मैं क्लियर कर दूं मेरे भाई, एटम की, मॉलिक्यूल की, फार्मूला यूनिट की। लोग कंफ्यूज होते हैं इसमें, <coughs> कुछ नहीं। एटम क्या है ये तो हम बहुत छोटे से थे तब से पढ़ते आ रहे हैं। Smallest undivisible uncuttable particle, undivisible uncuttable particles which participate, which participate in chemical reaction. तुमने कहा हाँ हाँ सर वो सब पता है मेरे को, आगे बढ़ो, हाँ हाँ वही वाला ऑक्सीजन, सल्फर, नाइट्रोजन, Fe, Cu, ये वाले। नहीं ठीक है, वो सब अपने को जानना नहीं सर, आप ठीक है आपने बोला मैंने मान लिया, उसमें कोई दिक्कत वाली बात है। मॉलिक्यूल किसे कहेंगे, ध्यान से समझिएगा। <clears throat> कंसिस्ट ऑफ, ध्यान समझिए, कंसिस्ट ऑफ ओनली, ओनली नहीं, कंसिस्ट ऑफ टू और मोर देन टू। कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं करूंगा मेरे भाई। कह रहा है दो या दो से ज्यादा एटम रखने वाले सारे सब्सटेंस मॉलिक्यूल कहलाएंगे। ध्यान से समझिएगा। अब आप कहोगे सर कंपाउंड वाले से मैच कर रहा है, तो कंपाउंड वाले में दो या दो से ज्यादा टाइप्स के मैंने बोला था, यहां पे मैंने क्या बोला, दो या दो से ज्यादा। समझे कि नहीं समझे? एक भी टाइप के हो सकते हैं। और इसकी एक और कंडीशन, गजब की कंडीशन है भाई साहब, इसको बिना बताए ये अधूरा महसूस करेगा। क्या? कोवैलेंट बॉन्डेड होना चाहिए। अगर आप को मॉलिक्यूल डिफाइन कर रहे हो तो कोवैलेंट बॉन्डेड होना चाहिए। और एक और खास बात, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होना चाहिए। क्या होना चाहिए? इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होना चाहिए मेरे भाई। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? आंकड़ा पहुंचाइए 500 से ऊपर का, बस 100 लोग और कम हैं। अंशुल सर आपके पास ऐसा स्ट्रांग है कि आपसे पढ़ने के बाद एक्स्ट्रा नहीं पढ़ना पड़ता। बहुत बहुत शुक्रिया, ये आपका प्यार और मोहब्बत है, बस नजरें स्क्रीन पे बनाए रखिएगा। चलिए, तो आपने कहा सर एग्जाम्पल में क्या लिखोगे, ध्यान समझना।
O2, O3, CO2, SO2, ETC। देखो दो या दो से ज्यादा एटम है कि नहीं है? O2 में दो एटम है, O3 में तीन है, CO2 में तीन है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि एक ही टाइप के हैं कि एक से ज्यादा टाइप के हैं। तो तुमने कहा चलो ठीक है, समझ में आ गया, मतलब कंपाउंड के अंदर ही मॉलिक्यूल आएगा। तो फार्मूला यूनिट किसके लिए डिफाइन करते हैं? जिसमें आयोनिक बॉन्ड होगा। ध्यान से समझिएगा, जिसमें आयोनिक बॉन्ड होगा जो दो या दो से ज्यादा टाइप के एटम रखेगा, सॉरी दो या दो से ज्यादा एटम रखेगा, मतलब सेम डिटो चीज, बस आयनिक बॉन्ड होना चाहिए, उसे क्या बोलेंगे? फार्मूला यूनिट। क्या बोलेंगे? फार्मूला यूनिट। <coughs> जैसे NaCl, KBr, KClO3, KCl, CaCO3, ETC। क्या इन सभी में, क्या इन सभी में आयनिक बॉन्ड हैं? अब बच्चे कहेंगे सर मुझे तो आयनिक बॉन्ड आता ही नहीं है। बेटा वेट कीजिएगा पीरियोडिक टेबल का, उसमें आपको बताया जाएगा आयनिक बॉन्ड, नहीं तो वेट कीजिएगा केमिकल बॉन्डिंग का। ठीक है, क्या इतनी बात समझ में आई? एक लड़के ने पूछा सर जी इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल का मतलब, जैसे मैंने लिख दिया CO3 minus two, ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नहीं है, चार्ज है। जैसे मैंने लिख दिया CO2, देखो कोई चार्ज है क्या? नहीं, तो ये इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल नहीं है मेरे भाई, ध्यान से समझना, इस पे चार्ज है, इसे रेडिकल बोलते हैं, आयन बोलते हैं, एनायन बोलते हैं। ठीक है, अरिजीत सिंह कह रहे हैं क्या आप इलेवेंथ के लिए पढ़ा रहे हो? बिल्कुल, ये इलेवेंथ का ही है, ये ट्वेल्थ पास भी पढ़ेंगे। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया शुभस्मिता तारीफें करने के लिए। ठीक है, ठीक <clears throat> बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया। चलो <clears throat> आइए आगे बढ़ते, <clears throat> अब आइए सिलसिला शुरू करते हैं। तैयार हैं क्वेश्चन करने के लिए? रेडी हैं? ऑप्शन बताएंगे। चलिए पहला ऑप्शन मैं देखूंगा कमेंट में। जैसे मैंने लिखा O3, आपको बताना है कि क्या है ये, एटम है, मॉलिक्यूल है, कंपाउंड है, फार्मूला यूनिट है। दूसरा मैंने लिखा CO2, आपको बताना है क्या है ये। तीसरा एग्जांपल मैंने लिखा NaCl, बताना है आपको। चौथा एग्जांपल हमने लिखा P4, बताना है आपको क्या है।
एलिमेंट और एटम में क्या डिफरेंस है, बुसरा हसन ने पूछा। तो एटम जो है एक इंडिविजुअल पार्टिकल होता है, एलिमेंट क्या होता है, एक इंडिविजुअल एटम भी हो सकता है और कलेक्शन ऑफ एटम भी हो सकता है सेम टाइप का, ठीक है। क्या बात, वसुंधरा उपाध्याय का आंसर आ चुका है, ओ थ्री एटम और मॉलिक्यूल है। क्या बात, क्या बात, बहुत खूबसूरत। पहले का मॉलिक्यूल ठीक है, ठीक है, मॉलिक्यूल, सभी मॉलिक्यूल गलत जवाब। श्रेष्ठ वर्ड लिखा है ओ थ्री एटम, ठीक है। श्रेयांशी वन मॉलिक्यूल, ठीक है। राजू गुप्ता लिखे हैं टू मॉलिक्यूल, ठीक है, ठीक है। जीनत सृष्टि, ठीक है। निवेदिता, ठीक है। अविनाश प्रहराज, क्या बात, एलिमेंट ठीक है, ठीक है, ठीक है। फरहत स्वाति, ठीक है। आइए, तो ओ थ्री जो है वो एलिमेंट भी है, मॉलिक्यूल भी है, ठीक है, कंपाउंड नहीं है और ना ही फार्मूला यूनिट है, ठीक। अगर मैं बात करूं CO2 की तो ये एलिमेंट नहीं है क्योंकि एक ही टाइप का एटम होना चाहिए। क्या ये मॉलिक्यूल है? हाँ है। क्या ये कंपाउंड है? हाँ है। क्या ये फार्मूला यूनिट है? नहीं। जब कंपाउंड हो गया तो फार्मूला यूनिट कैसे होगा? क्या इतनी बात समझ में आई मेरी? अनिकेत शर्मा लिखा है NaCl आयन कंपाउंड है, ठीक है, <clears throat> ठीक है। सीबा शिवेंद्र, क्या बात, NaCl कंपाउंड है और NaCl फार्मूला यूनिट है, तो इसका मतलब कंपाउंड हो गया तो एलिमेंट नहीं होगा, फार्मूला यूनिट हो गया तो मॉलिक्यूल नहीं होगा मेरे दोस्त, ठीक है। P4 क्या है? कंपाउंड है? नहीं। एलिमेंट है? हाँ है। मॉलिक्यूल है? हाँ है भाई। तो क्या कंपाउंड होगा? नहीं। क्या फार्मूला यूनिट होगा? नहीं। क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है। अभिषेक ओझा जी ने सही जवाब दिया, सुंदरा ने सही जवाब दिया, बुसरा, निधि, मनीषा सिंह, फैक्ट सागर। फैक्ट सागर कह रहे हैं फार्मूला यूनिट दोबारा एक्सप्लेन कर दीजिए। सुनिए, दो या दो से ज्यादा एटम होने चाहिए, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होना चाहिए, मतलब चार्ज नहीं होना चाहिए। तीसरी बात, आयनिक बॉन्ड होना चाहिए, ठीक है। NaCl में आयनिक बॉन्ड है। विशाल प्रजापति, क्या कैसे पता करेंगे बेटा, पूछो तो तब ना बताएंगे, ठीक है। फैक्ट सागर मैंने बता दिया, समझ में आया कि नहीं आया? राहुल जायसवाल, लव यू जे स्टार, बहुत बहुत शुक्रिया बेटा, love you too and love you hundred, ठीक है। विशाल प्रजापति, मैं पागल हो गया है क्या, भूतनी के एक ही बा एक ही कॉपी पेस्ट मारा, पूछ तो भाई मेरे, कैसे पता करेंगे? एटम्स और मॉलिक्यूल्स, एटम्स एक इंडिविजुअल एटम है, जैसे ओ, ये ओ, ठीक। मॉलिक्यूल क्या है? दो या दो से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा एटम का कलेक्शन। तो जैसे मैं O2 बोल दूं, O3 बोल दूं, CO2 बोल दूं, CO बोल दूं, SO2 बोल दूं, तो सारे के सारे क्या हैं? मॉलिक्यूल है। ठीक है, क्या इतनी बात समझ में आ रही है? चलिए आगे। <clears throat> शिवानी, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। संख्या बढ़ाइए, संख्या 500 प्लस करना है, और नहीं किए तो फिर दोबारा मत कहिएगा सर क्लास क्लास क्लास। चलिए <clears throat> आइए इधर देखिए, आइए इधर देखिए, मैंने क्या लिखा, इधर देखिए, एटॉमिसिटी। एटॉमिसिटी एक नाम है, कुछ है नहीं। किसी मॉलिक्यूल में कितने एटम है, that is atomicity. Total number of atom in a molecule is atomicity. Sir 200 लोग कहां से लेके आए? <laughs> कोई बात नहीं, आप कह दो, लोगों का काम है आना, आएंगे, नहीं आना तो कोई बात नहीं। आइए इधर देखिए, जैसे मैं ओ किया, O2 लिखा, O3 लिखा, P4 लिखा, तो क्या इसमें एक एटम है, क्या इसमें दो एटम है, क्या इसमें तीन एटम है, क्या इसमें चार एटम है? ठीक है, अब मैं ऐसे ढेर सारे मॉलिक्यूल लिखूंगा, आपको बताना कितने एटम है। देखो कितना सिंपल सवाल, जैसे लिखा मैंने CO, मैंने लिखा CO2, ठीक है, मैंने लिखा SO3, ठीक है, मैंने लिखा C6H12O6, क्या बात है, मैंने लिखा H2SO4, क्या बात है, कमेंट करके बताओ बेटा, C12H22O11, क्या बात है। सिर्फ मॉलिक्यूल में एटम गिनना है मेरे भाई, क्या गिनना है? एटम गिनना है। <clears throat> तो बताइए जरा खटाखट गिन के बताइए, कितने कम लोग हैं और कितने कंजूस लोग हैं, लाइक भी नहीं किए हैं, कोई बात नहीं, मत करिए। सीओ में दो एटम है, सीओ में दो एटम है, ठीक है, सीओ में दो है, पीहू क्या बात है, वसुंधरा, सृष्टि, ठीक है, अंशिका सचान, ठीक है, आइए <clears throat> मिस्टर जिद्दी, आइए, हर्षित, ठीक। क्या दो एटम है? ठीक है। क्या तीन एटम है? ठीक है। क्या चार एटम है? ठीक है। छह बारह छह, क्या चौबीस एटम है? ठीक है। दो तीन चार सात एटम है, ठीक है। बारह बाईस, मुझे तो खुद ही नहीं है, चौंतीस ग्यारह पैंतालीस, क्या ठीक है? <clears throat> समझ में आया? आइए अब लेवल को बढ़ाते हैं। गेम खेला है कभी? लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री, अब चलते हैं लेवल टू पे, ठीक है, आइए शुरू करते हैं। <clears throat> मैंने लिखा, ध्यान समझिएगा, मैंने लिखा एक molecule C six H twelve O six, ध्यान से समझिएगा मेरे दोस्त, इसका मतलब, इसका मतलब क्या हो गया, ध्यान से समझिएगा। ओ हो हो हो, इधर देखिए क्या गजब की चीज बताने वाला, इधर देखिए, ये बादलों में जो राज छिपा होता है ना, ये सिर्फ बॉलीवुड, बॉलीवुड इंडस्ट्री वाले ही बता पाते हैं। आप कैसे बताओगे उसको हम बताएंगे। आइए इधर देखिए, अगर मैं कहूं कितने टोटल एटम हैं तो आप बोलोगे 24 एटम हैं, लेकिन मेरी इच्छा थी कि कितने कार्बन एटम हैं, तो 6 कार्बन एटम हैं। क्या बात, बहुत खूबसूरत। <clears throat> मैंने बोला कितने हाइड्रोजन एटम हैं, तो आप बोलोगे 12 हाइड्रोजन एटम हैं। ठीक है, कितने ऑक्सीजन एटम हैं, आप बोलोगे 6 ऑक्सीजन एटम है। क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई मेरे भाई, जरा मुझे बताइए। <clears throat> Level 2 with J star, let's play. Okay okay Shivani, okay. Arijit क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है बेटा? सर को खुद ही नहीं पता है। हाँ बेटा पता तो नहीं, यूं ही चला आया ना मैं, पन्ना भी तो भूल गया। सर क्या ये फोटो एमिशन की क्लास है? अरे भाई मेरे आंसर पे ध्यान दे। ठीक है विवेक सिंह, ठीक है मनोज, वसुंधरा, अर्जुन। एक सवाल है आपके लिए, एक सवाल है आपके लिए, चलिए करके दिखाइए। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। हमने लिखा 10 molecule C six H twelve O six, बताना है, क्या बताना, कितने टोटल एटम हैं, कितने कार्बन हैं, कितने हाइड्रोजन हैं, कितने ऑक्सीजन। चलिए करके बताइए और लिखिएगा। चलिए <clears throat> शुरू करिए। ठीक है अरिजीत सिंह, ठीक है, ठीक है राजवर्धन, बहनें भी हैं तो ध्यान रखो बहनों का। <clears throat> क्या बात। <laughs> मिस्टर लाइन ने लिखा सर इनको इग्नोर करो, ये वाचिंग दे रहे हैं। क्या बात, बहुत खूब। ठीक है संतोष, जब सही जवाब आपका। अनिकेत, शिवी, फाजी, अंशु, श्रेया, पीहू, मन्ना, प्रांजलि, सुनिधि, श्रास, इल्मा, अच्छा इल्मा सिद्दीकी, ठीक है, गौरव, अच्युतम दुबे, राजू गुप्ता, <clears throat> सुयस सुनिधि सिंह, सु-, सुयस, अ, नंदिनी सिंह, निधि, सिवी, वसुंधरा, प्रांजलि, प्रज्ञा, श्रेया, क्या बात, कितने सारे जवाब, दिल खुश हो गया। क्लास हो तो ऐसे मजा आएगा, बस वेट कीजिए। एक मॉलिक्यूल में 24 थे तो क्या 10 गुणे 24 लिख देंगे? क्या बात। एक मॉलिक्यूल में 6 कार्बन एटम हैं तो क्या 10 गुणे 6 कार्बन एटम लिख देंगे? एक मॉलिक्यूल में 10 हाइड्रोजन, अ, 12 हाइड्रोजन एटम हैं तो 10 मॉलिक्यूल में कितना होगा? तो क्या 10 गुणे 12 हाइड्रोजन एटम लिख दें? क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <clears throat> ठीक है, इसकी बात करें तो क्या 10 गुणे छह, 10 गुणे छह ऑक्सीजन एटम लिख दें? ठीक है, ठीक है, क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है, क्या बात, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। <clears throat> कंटिन्यूअस 350 लोग बने हुए हैं, इसका मतलब कुछ तो बात होगी। बस सेशन को लाइक कर दीजिएगा जो मुझे पसंद करते होंगे, और नहीं पसंद करते होंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं एडजस्ट कर लेता हूं। उमंग शर्मा, अच्छा तुम भी आए हो बेटा, 60 ऑक्सीजन, ठीक है। चलिए लेवल बढ़ाते हैं, लेवल नंबर 2। चलिए खेलते हैं, खेल तो खेला होगा, आइए हमारे साथ खेलिए। Question, find maximum number of atom. पहला एक O three molecule, दूसरा एक O two molecule, तीसरा <clears throat> एक P four molecule, चौथा एक S eight molecule. चलिए जवाब बताइए, आंसर कौन सा होगा? जवाब बताइए, आंसर कौन सा होगा? कशिश त्रिपाठी कह रहे हैं सर आप एम टू एम थ्री को क्यों नहीं पढ़ाते? पढ़ाएंगे बेटा, जल्दी मर्ज होने वाला है, जल्दी पढ़ाएंगे, पसंद है बिल्कुल करा देंगे। pdf वालों पढ़ाई पे ध्यान दो, pdf वालों पढ़ाई पे ध्यान दो। <clears throat> लैगिंग हो रही है क्या? ठीक है, ठीक है राहुल जायसवाल, ठीक है बेटा।
राजवर्धन सचान, वो मैं बोलता नहीं हूँ तो मैं बोलूँगा नहीं बेटा, मेरा अपना ही इतना सारा कंटेंट है कि मैं दूसरों को क्यों कॉपी करूँ। आइए। <coughs> बिल्कुल चौथा ऑप्शन, बिल्कुल शिवानी, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं आप सबकी शान हूं और आप सब मेरे शान हैं। ठीक है, अभी लैग हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अभी लैग हो रहा है पवन जी, देखिए लैग हो रहा थोड़ा सा, क्या कुछ नेटवर्क इशू है कि और कोई? ये रुक रुक के जा रही है। हम्म, कोई बात नहीं, सब तो बस वेट कीजिए, एक मिनट आ गए हैं आप लोगों के सामने। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका पवन जी। हाँ, एक बार इनके लिए भी एक बार जोर से बोल दीजिए। हाँ, ओपी पवन, क्या बात, क्या बात है, बहुत खूबसूरत। <clears throat> अभी नहीं होगा, आओ। <clears throat> ठीक है, आओ। एक मॉलिक्यूल में क्या तीन एटम है? ठीक है। एक मॉलिक्यूल में क्या दो एटम है? ठीक है। क्या इस मॉलिक्यूल में चार एटम है? ठीक है। क्या इस मॉलिक्यूल में आठ एटम है? ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आंसर क्या होगा? चार। चलिए क्वेश्चन सेम है, find maximum number of atom. खेलना सिखाऊंगा मैं आप लोगों को, ध्यान समझिएगा। खेलना किसे कहते हैं ये आज आप सीखोगे। ओ सॉरी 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 सॉरी, मोल देख के डर तो नहीं गए? ना ना, डरना नहीं है। CO2। दूसरा फाइव मॉलिक्यूल यूरिया। तीसरा फाइव मॉलिक्यूल सुक्रोज। चौथा फाइव मॉलिक्यूल ग्लूकोज। चलिए जवाब दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया Arijit Singh, same to you.
नीलम मलकू लिखी हैं कि सर जब आप प्राइमरी स्कूल से स्टडी किए हैं तो आप और कैफी सर, पहले कैफी सर की स्पेलिंग सही कर लो, कैफी सर हिंदी मीडियम के बच्चों की प्रॉब्लम क्यों नहीं समझते हैं? तो बेटा आपने हमसे पढ़ा ही नहीं है। फिर अगर हमसे आपने पढ़ा होता तो मैं आपको बता दूं कि मैं क्लास में कभी भी, क्लास में कभी भी इंग्लिश वर्ड यूज नहीं करता हूं, और कंटेंट सारा इंग्लिश में इसलिए लिखना पड़ता है क्योंकि आपको आदत डालनी है, एटलीस्ट एमबीबीएस तो आप इंग्लिश में ही करोगे। मैं कहता हूं हिंदी पढ़ के तुम निकाल ले जाओगे, ऐसा पॉसिबल है, कोई इशू वाली बात नहीं है, लेकिन फिर आपको प्रॉपर हिंदी मीडियम का टीचर होना चाहिए। हमारे यहाँ एक बैच चलता है प्रॉपर हिंदी मीडियम का, आप उसमें एडमिशन ले सकते हो, क्योंकि 90% बच्चों को इंग्लिश में समझ में आएगा तो 10% बच्चों के लिए हम हिंदी में एक्सप्लेन नहीं कर सकते कि अणु, तत्व, फिर वो कंफ्यूज होने लगेंगे। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं आपने अणु को मॉलिक्यूल पढ़ा होगा, तत्व को एलिमेंट पढ़ा होगा, केमिस्ट्री को रसायन विज्ञान को केमिस्ट्री पढ़ा होगा, आता मुझे सब है, आप पूछोगे तो बताता रहूं। <clears throat> चलिए, क्या बात है, बहुत बहुत सारे बच्चों का जवाब आ गया थ्री थ्री, मैं फंस गया इन लोगों में, ठीक है, क्या बात। अब आइए स्पीड बढ़ाते हैं। <clears throat> CO2 है तो क्या हो जाएगा, पांच गुणे तीन हो जाएगा, ठीक है। यूरिया का मतलब क्या जाएगा, नाच दो सीओ नाच दो, ये कोटा का है बेटा, मैंने बचपन में वहीं से सीखा था, ये ना कहिएगा कहीं और से देख के आए हो गुरुजी। तो इसमें आठ है तो पांच गुणे आठ हो गया, ठीक है। पांच है मॉलिक्यूल, सुक्रोज होता है C twelve H twenty two O eleven, पैंतालीस कर दिया, इससे भारी भरकम तो कोई होगा ही नहीं, ये वाला पांच गुणे चौबीस होगा, तो देख लो बड़ा कौन होगा, थर्ड वाला ऑप्शन। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, चले आगे बढ़े। <clears throat> तो उम्मीद करता हूं एटम मॉलिक्यूल इन सब में कोई कंफ्यूजन नहीं होगा और हमारा सेशन काफी आगे बढ़ चुका है, तो चलिए हम आगे लेके चलते हैं और थोड़ा स्पीड बढ़ाएंगे। आइए क्लास में वॉल्यूम को डिराइव्ड करके बताता हूं <clears throat> लेकिन यहां पे नहीं बताऊंगा, बस कुछ चीजें बोलूंगा, आप याद रख लो। देखो एक सीसी मतलब एक सेंटीमीटर क्यूब होता है जिसे हम एक एमएल कहते हैं, ठीक है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? एक डेसीमीटर क्यूब को हम एक लीटर कहते हैं, ठीक है। पहली बात यह है, दूसरी बात यह है, तीसरी बात क्या ध्यान समझिएगा, एक मीटर क्यूब को हम एक हजार लीटर कहते हैं, ठीक है। <clears throat> आपने कहा सर एक किलो का मतलब क्या होता है, टेन टू द पावर थ्री, ठीक है, ठीक है।
अगर आपने कहा सर ये मिली का मतलब क्या होता है, ten to the power minus three. ये सेंटी का मतलब क्या होता है sir, ten to the power minus two. ये डेसी का मतलब क्या होता है मेरे भाई, ten to the power minus one. ठीक है, ठीक है, ओके। <clears throat> माइक्रो का मतलब क्या होता है, ten to the power minus six. और नैनो का मतलब क्या होता है, ten to the power minus nine. Pico का मतलब क्या होता है, ten to the power minus two. ये यूनिट आपको याद होना चाहिए। तुमने कहा सर नहीं याद है तो, और याद है तो इसका फायदा क्या है? जैसा मैंने लिखा एक मिली मीटर, इसका मतलब मीटर के आगे मिली लगाया है मेरे भाई, क्या ten to the power minus three metre होगा कि नहीं होगा? किसी ने कहा एक किलोग्राम, सुनो तो जरा इधर देखो तो, एक किलोग्राम, एक किलो का मतलब भैया क्या ten to the power three gram? देखो किसी ने लिखा एक, एक पिकोग्राम, इसका मतलब मेरे भाई क्या ten to the power minus twelve gram? तो फायदा है कि नहीं? <clears throat> ठीक है, डन डन। अनिकेत शर्मा 500 प्लस पे चाहिए, ठीक है, ठीक है। आशीष चौहान ने कहा एक बार हिंदी में बोल दिया करिए, ठीक है बोल दिया करूंगा। <coughs> ठीक है आशीष चौहान बोल देंगे, ठीक है बेटा। वॉल्यूम को आयतन कहते हैं, बिल्कुल शिवानी, बिल्कुल इंस्पायर रहना है, फैन मत बनिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं, लेकिन इंस्पायर रहिए। चलिए दूसरा है टेम्परेचर, एनसीईआरटी की लाइन है, मैं अपने मन से नहीं बता रहा हूं। F minus thirty two by nine is equal to C minus two seventy three by five, sorry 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 sorry, K minus two seventy three by five is equal to C by five. ये रिलेशन आपको पता होना चाहिए। एफ का मतलब डिग्री फारेनहाइट है, सी का मतलब डिग्री सेंटीग्रेड है, के का मतलब डिग्री केल्विन है। तो ध्यान से समझिएगा कि चेंज कैसे करते हैं। अगर मैंने के minus two seventy three by five और सी बाई फाइव को बराबर कर लिया, इन दोनों को ध्यान समझिएगा, तो के बराबर क्या हो जाएगा, सी प्लस दो सौ तिहत्तर।
ठीक है, जैसे क्वेश्चन है कि 37 डिग्री सेंटीग्रेड को चेंज करना है डिग्री केल्विन में, तो केल्विन के लिए क्या करोगे? 37 में 273 जोड़ोगे तो क्या 310 आएगा मेरे भाई? आएगा कि नहीं आएगा? आएगा ना। तो आइए आगे बढ़ते हैं। अगर आपको डिग्री फारेनहाइट निकालना है तो आप लिखोगे, क्या लिखोगे? सैंतीस बटे पांच। क्या ये इक्वेशन लगाओगे कि नहीं लगाओगे? गुणा करोगे तो F माइनस बत्तीस बराबर क्या हो जाएगा? इसमें फाइव एफ, सॉरी एक ही लाइन में गुणा कर देते हैं। आओ पांच से इसमें गुणा कर दो, नौ से उसमें गुणा कर दो, पांच से गुणा करोगे मेरे भाई तो क्या आएगा? फाइव एफ माइनस एक सौ साठ बराबर <clears throat> पांच दी पंद्रह, पांच दूनी दस, डेढ़ सौ में से दस जोड़ो एक सौ साठ, तीन सौ तैंतीस। तो फाइव एफ बराबर हो जाएगा चार सौ तिरानवे, तो एफ बराबर हो जाएगा चार सौ तिरानवे बटे पांच बराबर 98.6 डिग्री फारेनहाइट। जो ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर होता है वो होता है 37 डिग्री सेंटीग्रेड या 310 केल्विन या फिर 98.6 डिग्री फारेनहाइट। क्या इतनी बात सुन रही है? एक शानदार सवाल आपके लिए आ रहा है दोस्त, और आपको जवाब देना है इसका। उम्मीद करता हूं कि आज आप जवाब देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया आशीष चौहान जी। <clears throat> टेम्परेचर को ताप कहते हैं, ये सब चीजें पता होंगी। जिसका अंग्रेजी नहीं समझ में आएगा पूछ लीजिएगा। क्वेश्चन है, at which temperature, at which temperature reading of, reading of degree Fahrenheit and degree centigrade is same. बहुत खूबसूरत सवाल है मेरे भाई, बहुत खूबसूरत सवाल है। और एक और जानकारी ध्यान से समझिएगा, कभी भी डिग्री केल्विन, जीरो डिग्री केल्विन को एब्सोल्यूट टेम्परेचर या परम ताप कहते हैं। मतलब कि केल्विन कभी भी माइनस में नहीं हो सकता, केल्विन कभी भी माइनस में नहीं हो सकता। और जबरदस्त सवाल पूछेगा कि which of the following temperature is not possible, और जवाब होगा minus two seventy three degree centigrade, दूसरा माइनस हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड, तीसरा माइनस टू सेवेंटी थ्री केल्विन या फिर माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट। तो कौन सा टेम्परेचर पॉसिबल नहीं होगा मेरे भाई, ध्यान से समझ के बताओ। क्या केल्विन कभी माइनस हो सकता है क्या? क्या बात, पूरा चैट बॉक्स भर गया मेरे भाई, माइनस चालीस, माइनस चालीस, माइनस चालीस, माइनस चालीस। क्या बात, खुश कर दिया आप लोगों ने। क्या बात, मैं नाम नहीं ले पाऊंगा, इतने लोगों का जवाब है माइनस चालीस। क्या बात, बहुत खूबसूरत।
ठीक है। <clears throat> तो दूसरे सवाल का, इस वाले क्वेश्चन का जवाब क्या होगा मेरे भाई? माइनस टू सेवेंटी थ्री पहला सवाल है एनसीईआरटी के टेम्परेचर का। आइए, मैंने मान लिया F minus thirty two by nine equal to C by five, और दोनों ही जब सेम हैं तो क्या x मान लें? अरे मानने में क्या जा रहा है, क्या five x minus one sixty equal to nine x हो जाएगा, minus one sixty equal to five x को उधर ले जाऊंगा तो फोर एक्स हो जाएगा, क्या x बराबर माइनस चालीस आएगा? इसका मतलब चाहे माइनस चालीस डिग्री सेंटीग्रेड लिखो चाहे माइनस चालीस डिग्री फारेनहाइट लिखो, दोनों बातें सही हैं, हैं कि नहीं है मेरे भाई? संख्या कम नहीं होनी चाहिए, आपकी नैतिक जिम्मेदारी है, बाकी मैं नहीं जानता हूं। कम होगी संख्या, क्लास वहीं बंद हो जाएगा। <clears throat> ठीक है। <clears throat> ठीक है, शिवानी ने लिखा जे स्टार चैंपियन, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आइए आइए बिना बकवास किए शुरू करते हैं एटॉमिक मास। क्या खूबसूरत टॉपिक लगता है मुझे, मतलब मजा ही आ जाए भाई, आय हाय हाय, क्या खूबसूरत टॉपिक है, जरा ध्यान से देखिएगा। एटॉमिक मास को हिंदी में बोलते हैं परमाणु भार, परमाणु भार, हाँ परमाणु भार बोलते हैं। किसी भी एटम का मास, पीछे से नाम पढ़िए जरा क्या लिखा हुआ है, mass atomic, mass atomic, mass of atom, mass of an atom, तो लिखूंगा mass of an atom in A M U U D A, this is unit. तुमने कहा क्या बात, एक एटम का मास एमयू में क्या कहलाएगा मेरे भाई? Atomic mass, this is atomic mass. बेटा बुसरा हसन बताऊंगा, बस वेट कीजिएगा, अभी मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं, बताऊंगा, कॉपी पेस्ट करके रखिए, पूछिएगा बाद में। <coughs> तो mass of one atom in AMU क्या कहलाएगा? Atomic mass. तुमने कहा अच्छा, ये एमयू क्या है? जिसका नाम है एटॉमिक मास यूनिट। यू क्या है? यूनिफाइड मास। क्या है? Unified mass. डीए क्या है? डाल्टन, साइंटिस्ट थे ना, उनके नाम पे। ठीक है, तूने कहा खत्म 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 मेरे भाई, खत्म खत्म खत्म। आओ दूसरा टॉपिक है atomic mass unit, A M U. ध्यान समझिए, मैंने एक एटम ले लिया, ध्यान समझ, मैंने इसके बारह टुकड़े किए। कितने? बारह। कितने टुकड़े हैं? बारह हैं, <clears throat> गिन लो। मैंने इसके कितने टुकड़े किए? बारह टुकड़े किए। एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ठीक है। सारे टुकड़े सेम है, मेरे बनाने में गलती हुई होगी लेकिन सारे टुकड़े सेम है भाई, ठीक है। किसी एक टुकड़े को ध्यान से समझो, किसी एक टुकड़े को मैं लिखना चाहूं तो क्या मैं लिख सकता हूं? One by twelve into mass of, this is carbon twelve, carbon twelve atom. एक टुकड़े का मास क्या होगा? एक बटा बारहवां भाग होगा कार्बन ट्वेल्व के एटम के मास का। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो इसी को साइंटिस्ट ने बोला एक एएमयू। एक एमयू क्या बोला? One by twelve into mass of carbon twelve atom. और जब एक एटम का मास हमने रखा, एक एटम का मास क्या होता है कार्बन का? One point nine nine into ten to the power minus twenty three gram. तो एक एमयू की वैल्यू आई one point six six into ten to the power minus twenty four gram. और आगे चल के एक एमयू को हम वन बाई एन ए ग्राम भी बोलेंगे। एन ए की वैल्यू आपको पता होगा six point zero two two into ten to the power twenty three, और जब एक में से भाग करिएगा तो यही डेटा आएगा one point six six into ten to the power minus twenty four. क्या बात, बहुत खूबसूरत है। आइए आगे देखते हैं। <clears throat> क्या इतनी बात समझ में आ गई? आया कि नहीं आया? आ गया, ठीक है। तो कुछ डेटा दे रहा हूं जिनके एटॉमिक मास आपको याद होने चाहिए। अगर इनके एटॉमिक मास आपको याद है तो आप खेलोगे, मेरा वादा है आपसे, ध्यान से समझिएगा, आप पूरी केमिस्ट्री में खेलोगे अगर इनके एटॉमिक मासेस आपको याद होंगे। संख्या कम नहीं होनी चाहिए, मैं फिर से बोल रहा हूं, ध्यान समझिएगा। हाइड्रोजन का एक एमयू होता है, लिथियम का सॉरी हीलियम भी लिख देता हूं, हीलियम का चार एमयू होगा, एमयू है, बार बार एमयू नहीं लिखेंगे, ठीक। <clears throat> लिथियम का सेवन होगा, कार्बन का ट्वेल्व होगा, नाइट्रोजन का फोर्टीन होगा, ऑक्सीजन का सिक्सटीन होगा, फ्लोरीन का नाइनटीन होगा, सोडियम का ट्वेंटी थ्री होगा, याद करिए मेरे साथ, मैग्नीशियम का ट्वेंटी फोर होगा, एल्युमिनियम का ट्वेंटी सेवन होगा, सिलिकॉन का ट्वेंटी एट होगा, फास्फोरस का थर्टी वन होगा, सल्फर का थर्टी टू होगा, कैल्शियम का चालीस होगा, कॉपर का सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव होगा, एफई का फिफ्टी सिक्स होगा, क्लोरीन का थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होगा, ब्रोमीन का अस्सी होगा, आयोडीन का वन ट्वेंटी सेवन होगा, एजी का एक सौ आठ होगा, एयू का वन नाइन्टी सेवन होगा। जो छूटा होगा लिखते जाएंगे। अगर इनके एटॉमिक मासेज आपको याद हैं, मैं कहता हूं आप लिख लो, चिपका लो, नोट कर लो, जहां भी सुबह शाम उठते बैठते हो हर जगह से याद होना चाहिए। क्योंकि अगर इनके एटॉमिक मासेस नहीं याद हुए तो मोलिकुलर मास नहीं आएगा, मोल नहीं आएगा, स्टोइकियोमेट्री नहीं आएगी, कुछ भी नहीं आएगा समझ में। इसलिए एटॉमिक मास याद होना चाहिए, दिमाग में बैठा लीजिए मेरे भाई। <clears throat> ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया शिवानी। ठीक है मिस अंजलि, ठीक है, ओके ओके, ठीक है। क्या बात, क्या बात इल्मा सिद्दीकी, जय हो जय हो जय हो जय हो जय हो जय हो जय हो, क्या बात। एक लोग नितिन नीलेश हैं, कह रहे हैं कि नितेश हैं आईपीएससी का डाउट क्लास होगा सर। <laughs> मैंने पढ़ाया और आईपीएससी में डाउट आ गया तो फिर क्या मतलब बेटा। चलिए आगे बढ़ता हूं। <clears throat> एक सवाल करता हूं, एक सवाल है जो आपको करके दिखाना है, ध्यान से समझिएगा। मैंने क्लासेस में अलग-अलग करवाया है, डेटा मैं चेंज करता हूं। क्या लिखूंगा मैं, जरा ध्यान समझिएगा कि if, if one by sixth part of carbon twelve atom is one AMU, then find, then find atomic mass sodium and iron Fe. <clears throat> तेईस एमयू तब था जब हमने एक एमयू को वन बाई ट्वेल्व माना था। सोडियम का तेईस एमयू कब था? जब वन बाई ट्वेल्व माना था। कह रहा कि नहीं, मैंने रेफरेंस चेंज कर दिया है, अब तुम बताओ कि कितना होगा। क्या बात। भारत माता की जय। एनी ट्रिक, ट्रिक ही ट्रिक होगा, आप परेशान मत होइए। अनामिका सोनी कह रही हैं और भी एलिमेंट्स का लिख दीजिए सर, जरूरत ही नहीं है, जरूरत ही नहीं है। आयुष तिवारी, भारत माता की जय। उमंग शर्मा लिख रहे हैं बारह दशमलव पांच, वेरी गुड। कुछ लोग छियालीस लिख रहे हैं, छियालीस छियालीस एक सौ बारह। नहीं सुनो, सोचो, इधर देखो बेटा, दो दो तीन चार पांच छह, क्या ये छह खाना हो गया? पहले बारह खाना था, अब ये खाने को एक एमयू बोल रहा है, तो क्या ये एमयू भारी हो गया है कि नहीं हो गया है? तुमने कहा हाँ। पहले इसका तेईस एमयू था, सोडियम के लिए कैलकुलेट कर रहा हूं, तेईस एमयू था, अभी भी तो मास उतना ही होगा ना, तो मान ले रहा हूं कि एक्स एमयू होगा। पहले वाला तेईस जब था तो रेफरेंस वन बाई ट्वेल्व था, याद करो जरा कुछ। अभी एक्स मान रहे हैं लेकिन रेफरेंस वन by six into mass of carbon twelve हो जा रहा है। इसका मतलब मेरे भाई ध्यान से समझना, छह से छह उड़ा दोगे दो आएगा, ये इससे उड़ जाएगा, तो क्या तेईस बटा दो बराबर एक्स आएगा? क्या एक्स बराबर बारह दशमलव पांच एम यू होगा कि नहीं होगा? समझ में आया कि नहीं आया? मोनीता सही है, राजवर्धन सही है, कविंद्र पटेल सही है बेटा, वसुंधरा उपाध्याय ठीक है, ठीक है, कविंद्र, रितेश ठीक है, प्रदीप कुमार ठीक है, क्या बात, बहुत खूबसूरत, ठीक है, ठीक है। आया कि नहीं आया? नित-, नितिन नितेश ऑफिस में आ जाना बेटा, मेरी क्लास के बाद सेंटर टू पे मैं बता दूंगा, परेशान मत हो।
ठीक है, प्लीज एक्सप्लेन, फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं, आओ। सोचो, पहले वन बाई ट्वेल्व पार्ट था, मतलब एक एटम के बारह टुकड़े किए थे तो छोटा छोटा रहा होगा, तो क्या छोटा छोटा रहा था तो तेईस एमयू आया था। अब कह रहा रेफरेंस बदल दो तो एक्स एमयू मान ले रहा हूं। तो पहले जब एमयू की वैल्यू रखा था तो पहले एमयू की वैल्यू इतनी थी भैया, एटम तो जो पहले था वही भी अभी भी रहेगा ना, हम रेफरेंस में बात कर रहे हैं ना एमयू के। अब एमयू के रेफरेंस इसने बदल दिया है, तो सोचो वैसे भी ये भारी है, वन बाई सिक्स बड़ा है वन बाई ट्वेल्व से, सोचो तो एक बार, और दुगना है, इसका मतलब इसका एटॉमिक मास आधा आएगा। तो वही इक्वेशन मैंने बराबर कर दिया, ये वन बाई सिक्स को इससे काट दिया, दो आ गया, तेईस बटा दो आ गया। इस हिसाब से आयरन का कितना होना चाहिए, छप्पन बटे दो यानी अट्ठाईस। नहीं सुन पाया, ठीक है प्रांजलि, ठीक है। थोड़ी तबीयत खराब है मेरी, नहीं सुन पाया। आ जाएगी बेटा शुभस्मिता, आ जाएगी, परेशान मत हो, वेट करो तब तक, आराम से घूमो टहलो चिल्लो। एक सवाल है आपके लिए, if if one by twenty fourth part of carbon twelve atom is one AMU, then find atomic mass of sodium, calcium, Fe. Homework है, ठीक है। नहीं नहीं बेटा सही नहीं है, लेकिन सही हो जाएगी, आप परेशान मत होइए। संख्या आप बढ़ा के रखिए, एनर्जी मुझे मिलती रहेगी। आइए शुरू करते हैं बिना किसी पता ही होगा किसके। रिलेटिव एटॉमिक मास, जो रिलेटिव एटॉमिक मास होता है उसे हम राम बोलेंगे, वही अयोध्या जी वाले राम।
क्या होता है ध्यान समझिएगा, लिखेंगे मास ऑफ रिलेटिव मतलब किसी के रिलेशन में। मैंने कहा कि मैं 70 किलोग्राम का हूं, पता नहीं कितने का हूं, 70 मान लो क्या जा रहा है, और मैं बोल रहा हूं कि तुम्हारे मास का 2 गुना हूं, तो दोनों में फर्क है कि नहीं फर्क है? एक मैं एक्चुअल बता रहा हूं और एक मैं किसी के रिस्पेक्ट में बता रहा हूं। Mass of one carbon, sorry, mass of one atom divided by 1 by 12 into mass of one carbon 12 atom. ये डेफिनेशन होती है रिलेटिव एटॉमिक मास का। तो रिलेटिव एटॉमिक मास बराबर क्या मास ऑफ वन एटम क्या एटॉमिक मास हो जाएगा? हाँ, एटॉमिक मास हो जाएगा। डिवाइडेड बाई क्या इसकी वैल्यू एक एम यू होती है, एक एम यू रख दिया, यानी कि जो रिलेटिव एटॉमिक मास आएगा वो यूनिटलेस होगा। कैसा होगा? यूनिटलेस होगा मेरे भाई। क्या इतनी बात समझ में आई? <coughs> बिल्कुल बिल्कुल बीपी सिंह जी, ये बात समझ जाइएगा तो आप सिलेक्शन के पास हो जाइएगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं, आइए भागिएगा नहीं, असली खेल तो अभी शुरू होगा। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैंने कैल्शियम लिखा, कैल्शियम का मैंने 40 लिख दिया और मैंने 40 एमयू लिख दिया। सोडियम लिखा मैंने, सोडियम का मैंने 23 लिख दिया और 23 एमयू लिख दिया। अगर यूनिटलेस है तो रिलेटिव एटॉमिक मास है, और अगर यूनिट है तो एटॉमिक मास है। राम है, आम है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? आ रही है कि नहीं आ रही है? अब संख्या कम होने लगी है बेटा। कहां 500 प्लस कर रहे थे, कहां 350 से आप 300 आ गए। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। आइए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। Actual mass, mass of one atom in gram, तुमने कहा समझे नहीं? जैसे मैंने सोडियम का लिखा तेईस M U, this is atomic mass, और इसी को मैं लिख दूं तेईस गुणे ग्राम में इसको लिख दूं one point six six into ten to the power minus twenty four gram, तो दिस इज एक्चुअल मास। सोचो अगर मैं कैल्शियम का एक्चुअल मास लिखना चाहूं तो चालीस गुणे one point six six into ten to the power minus twenty four gram लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? ठीक है बॉब रोस्टर, ठीक है, ठीक है साहिल, थोड़ा फास्ट पढ़ाते हैं, आओ थोड़ा फास्ट पढ़ाते हैं। नेक्स्ट है मोलिकुलर मास। कैसे लिखेंगे? Mass of one molecule in MU, U या फिर डाल्टन। जैसे, जैसे ध्यान समझिएगा, जैसे मैंने लिखा एच टू, तो एच टू का कितना हो जाएगा दो एम यू, ठीक है। मैंने लिखा सी ओ टू, तो सी ओ टू का कितना हो जाएगा बारह प्लस दो गुणे सोलह, तो कितना हो जाएगा फोर्टी फोर। जैसे मैंने लिखा एस ओ टू, तो सल्फर का होता है बत्तीस प्लस दो गुणे सोलह, तो कितना हो जाएगा चौसठ। इसी प्रकार जैसे मैंने लिखा H two S O four, ध्यान समझिएगा, तो इसका कैलकुलेट करिएगा दो गुणे एक प्लस बत्तीस प्लस सोलह गुणे चार, तो कितना हो जाएगा नाइन्टी एट। जैसे मैंने लिखा S three P O four, ध्यान से समझिएगा, तीन गुणे एक plus phosphorus thirty one plus four into sixteen, तो कितना हो जाएगा नाइन्टी एट। जैसे मैंने लिखा, ध्यान समझिएगा, N H two C O N H two, आप इसका कैलकुलेट करोगे चौदह प्लस दो गुणे एक प्लस बारह प्लस सोलह प्लस चौदह प्लस दो गुणे एक, कितना हो जाएगा सिक्सटी। अगर मैं ग्लूकोज की बात करूं C six H twelve O six, तो इसका कैसे निकालोगे? एक कार्बन का बारह होता तो बारह गुणे छः प्लस एक गुणे बारह प्लस सोलह गुणे छः, और कैलकुलेट करिएगा तो एक सौ अस्सी आएगा। अगर मैं C twelve H twenty two O eleven का करूं तो इसका तीन सौ बयालीस आएगा। कैलकुलेट कर लेना, ठीक है। थोड़ा फास्ट फास्ट बोल रहे हो आप, इसलिए लिख रहा हूं। अगर मैं कैल्शियम कार्बोनेट का पूछूं तो बताओ कमेंट बॉक्स में कैल्शियम कार्बोनेट कितना होगा।
ठीक है। <clears throat> शिवानी, महक, वसुंधरा, इल्मा, प्रिया, शिवानी, मिस्टर जिद्दी, प्रदीप कुमार, सीवी झा। क्या बात है, संख्या कम हो रही है दोस्त, संख्या कम हो रही है। आइए लेवल टू, लेवल टू, क्या बात, सौ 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 सौ, क्या बात, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, सभी को याद है, सौ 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 सौ। जो लोग भाग जाए उनको जबरदस्ती बुलाइए, बार बार भेज भेज के बुलाइए, लेकिन बुलाइए। मैं कहता हूं दोस्तों बुलाइए आप उनको, भागने मत दीजिए, आपकी नैतिक जिम्मेदारी है। क्योंकि आप डॉक्टर बनोगे तो कम से कम वो भी कुछ करके नर्सिंग, बीएचएमएस या कुछ भी बीएमएस करके आपके साथ आपके कलीग बन के रहेंगे, क्योंकि टॉप पे वही जाएगा जो खुद को खपाएगा। और एम्स से डॉक्टर, अ, डॉक्टरी करेगा या फिर एमबीबीएस करके अच्छे कॉलेज से पीजी करेगा, वही करेगा ना जो अच्छा होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है <clears throat> फाइंड नंबर ऑफ एटम। पहला 52 एमयू ऑफ हीलियम, दूसरा 400 एमयू ऑफ कैल्शियम। <clears throat> एनसीईआरटी का सवाल है, आई थिंक क्वेश्चन नंबर <coughs> 32 होगा, हाँ देख लीजिएगा, जो भी होगा 30-32। हीलियम के एक एटम का मास अगर 4 एमयू होता है, हीलियम के एक एटम का मास अगर 4 एमयू होता है, क्या बात, कितने लोगों ने आंसर बता दिया भाई, तो नंबर ऑफ एटम कितना होगा? क्या बावन बटे चार कर दें तो क्या 13 एटम हो जाएगा? क्या बात। अगर कैल्शियम के एक एटम का मास, सुनो मेरे भाई, अगर 40 एमयू होता है तो नंबर ऑफ एटम क्या 400 बटे चालीस 10 एटम होगा कि नहीं होगा? होगा ना? वाह क्या बात है, दिल जीत लिया हमने, दिल जीत लिया। 2 घंटे की क्लास जब हो जाएगी बारह बज के पांच मिनट पे मैं 10 मिनट का ब्रेक दूंगा, लेकिन अभी आप जोश बनाए रखिए, आधा घंटा मेरे साथ रहिए, क्वेश्चन की बौछार लगा देंगे, आप आइए तो सही। <clears throat> Level number 2, find maximum number of atom. पहला सवाल, 360 एमयू कैल्शियम, दूसरा 360 एमयू कार्बन, 360 एमयू हाइड्रोजन, चौथा 360 एमयू हीलियम। दूसरा सवाल, 180 एमयू ग्लूकोज, 180 एमयू यूरिया, 180 एमयू हीलियम। चौथा ऑप्शन है ऑल आर सेम। जवाब दीजिए, जवाब दीजिए, जवाब दीजिए। पहले क्वेश्चन का आंसर, पहले क्वेश्चन का आंसर जवाब दीजिए। ठीक है, hydrogen, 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 C C C C C C C. क्या बात, क्या बात, क्या बात। क्या इसका 300 बटे चालीस कर दोगे? क्या इसका 360 बटे बारह कर दोगे? क्या इसका 360 बटे एक करोगे? क्या इसका 360 बटे चार करोगे? तो क्या थर्ड ऑप्शन आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। पावनी, क्या बात है, 360 एमयू है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो 360 एटम हो गए। इस सवाल को करने से पहले आओ एक खूबसूरत सवाल करते हैं। क्वेश्चन है, find maximum number of molecule. पहला 360 एमयू ग्लूकोज, दूसरा सवाल है 360 एमयू यूरिया, तीसरा सवाल है 440 एमयू CO2, पांचवा सवाल है 320 एमयू SO2।
अगर मॉलिक्यूल दिए हुए हैं तो मॉलिक्यूलर मास से भाग करके मॉलिक्यूल निकालेंगे, ठीक है ना। सिग्नेचर लव, संख्या नहीं कम होनी चाहिए, ठीक है। उन्नति सिंह, 180 से कम भी नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। हाँ, <clears throat> तो 360 बटे 180 करके बताओगे क्या दो मॉलिक्यूल आएगा? 360 बटे 60 करके बताओगे क्या 6 मॉलिक्यूल आएगा? 440 बटे 44 करके बताओगे 10 मॉलिक्यूल आएगा? 320 बटे 64 करके बताओगे 5 मॉलिक्यूल आएगा। तो बताओ मेरे भाई, बताओ मेरे भाई, क्या आंसर नंबर थर्ड होगा कि नहीं होगा? क्या थर्ड होगा कि नहीं होगा बताइए जरा। और जो लोग लाइक नहीं किए हैं 500 प्लस कर दें, लाइक कर दें ताकि 500 प्लस हो जाए और 500 प्लस लाइक हो जाए। चलिए अगले सेशन में मैं आगे रखूंगा, ठीक है। आपने 370 के आसपास लेके गए आज, बहुत अच्छा लगा। चलिए आगे भी कोशिश करूंगा कि आप करें। <clears throat> आइए आगे बढ़ते हैं। पिछला सवाल था, कह रहा था 180 MU glucose C six H twelve O six. अगर 180 एमयू है मेरे भाई तो 180 से भाग करेंगे तो 180, पेन का कलर थोड़ा सा चेंज कर लूं मैं, 180 बटे 180 कर दिया तो एक मॉलिक्यूल आया। और अपने से पूछा क्या है, एटम पूछा है, तो एक गुणे चौबीस कर देंगे तो क्या 24 एटम आएगा कि नहीं आएगा? क्या इतनी बात समझ में आई आप लोगों को? अगर 180 एमयू यूरिया दे रखा है तो 60 से भाग कर दिया, यूरिया का मोलिकुलर मास 60 होता है तो क्या 3 मॉलिक्यूल आएगा? और यूरिया में अभी मैंने बताया था नाच दो सीओ नाच दो में 8 एटम होते हैं मेरे भाई, तो क्या 3 गुणे 8 लिखोगे क्या 24 एटम आएगा कि नहीं आएगा? बताओ, समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा? बिल्कुल बिल्कुल अंसारी जी, मुझे पर्पल बहुत अच्छा लगता है। पर्पल का राज भी मैंने बताया था कि पहली दफा मैंने उनको इसी कलर में देखा था। 180 बटे चार, 180 बटे चार क्या 45 होगा कि नहीं होगा? और इत्तेफाक से ये एटम है, हीलियम एटम है, तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है मेरे भाई। और ऑल आर द सेम, ये तो हो ही नहीं सकते, तो क्या थर्ड ऑप्शन होगा कि नहीं होगा?
बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है, सीवी झा, सभी सेम नहीं हो सकते। 180 में 4 का भाग कीजिएगा तो 45 आएगा, तो सेम तो नहीं हो सकते ना भाई, नहीं समझे? <clears throat> आओ आगे बढ़ते हैं। ठीक है, आगे बढ़े। ठीक है, <clears throat> आइए एक बेहतरीन टॉपिक, बच्चे कहना तेज पढ़ाइए, तेज पढ़ाता हूं। मोलर मास का मतलब होता है mass of one mole substance. अब इसके दो भाई हैं, ध्यान समझिएगा, और वो भी लिख लीजिए इन ग्राम। एक तो ग्राम एटॉमिक मास होता है, एक तो ग्राम मोलिकुलर मास होता है। ग्राम एटॉमिक मास का मतलब होता है mass of one mole atom in gram. इसका मतलब होता है mass of one mole molecule in gram. नहीं समझे? अगर किसी भी एक मोल सब्सटेंस, व्हाट इज एक मोल? एक मोल का मतलब है 6.022 into ten to the power 23 particles. मतलब छोटा मोटा नहीं मेरे भाई, बहुत बड़ा पार्टिकल्स। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? तो कैसे लिखोगे एटॉमिक मास में? ध्यान से समझो, एटॉमिक मास में ये एटॉमिक मास है, एटॉमिक मास से ग्राम एटॉमिक मास बनाना है तो सिंपल सा एक ट्रिक बता देता हूं, समझो। एएमयू से ग्राम लगा दो, एएमयू से क्या लगा दो? ग्राम लगा दो मेरे भाई, ध्यान से समझो, एएमयू से क्या लगाएंगे? ग्राम। अगर ये मोलिकुलर मास से मोलर मास में चेंज करना है, किससे? मोलिकुलर मास से मोलर मास में चेंज करना है, तो एमयू की जगह क्या लगा दोगे? ग्राम। हटा के ग्राम लगाना। नहीं समझे? नहीं समझे? ऋषभ रॉक स्टार, पिछले साल कहाँ गायब हो गए थे सर आप? बेटा अभी अभी तो हमने ज्वाइन किया है, इससे पहले मैं आकाश में पढ़ा रहा था। हाँ गला खराब है, गला खराब है ऋषभ, गला खराब है बेटा। <clears throat> ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं।
जैसे मैंने कैल्शियम के बारे में लिखा, ध्यान समझना कि 40 लिख दूं, 40 एमयू लिख दूं, 40 ग्राम लिख दूं, तो ध्यान से समझना, इधर देखो मेरे भाई, क्या ये आर ए एम है कि नहीं है? क्या ये एटॉमिक मास है कि नहीं है? क्या ये ग्राम एटॉमिक मास है कि नहीं है, जिसे आप मोलर मास भी बोलोगे? इसी प्रकार अगर मैं 18 और 18 एमयू और 18 ग्राम लिख दूं, ध्यान समझना, तो 18 जो है वो रिलेटिव वाला है, रिलेटिव एटॉमिक मास। हालांकि ये मॉलिक्यूल है, फिर भी मैं एटॉमिक मास बोल रहा हूं क्योंकि रिलेटिव एटॉमिक मास डिफाइंड ही हुआ है इसी के लिए। तो 18 एमयू का मतलब हो गया मोलिकुलर मास, 18 ग्राम का मतलब हो गया ग्राम मोलिकुलर मास, मतलब एक मोल मॉलिक्यूल का मास, जिसे हम क्या कहेंगे, मोलर मास। क्या इतनी बात समझ में आई? संख्या कम हो रही है दोस्त, डिमांड बढ़ेगी तो पूरी केमिस्ट्री पढ़ाएंगे, परेशान मत होइए। अनिल कुमार यादव जी, शैलजा दीक्षित, शैलजा दीक्षित पूछ रही हैं सर पर्पल में किसको देखा था पहली बार? अभी तो वो यहाँ है नहीं, लॉस एंजलिस में है, तो क्या बताने का कोई फायदा नहीं है। दुनिया है, चलती रहती है, लोग आएंगे लोग जाएंगे, लोग तब भी जिंदा रहते हैं जब माँ बाप छोड़ के जाते हैं, तो दूसरे लोगों का क्या मतलब, आएंगे जाएंगे, आप परेशान मत होइए। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए खूबसूरत सवाल करते हैं। आपने कहा सवाल, सवाल मतलब प्रश्न, क्वेश्चन, नहीं तो छोड़िए, आइए मोल पढ़ते हैं। <clears throat> जैसे मैंने बोला मोल, इसको पढ़ लेते हैं, क्वेश्चन करते रहे। जैसे हम मार्केट में जाते हैं तो हम अक्सर केला खरीदने जब जाते हैं तो मैं तो हमेशा केला दर्जन में खरीदता हूं, इसलिए मैं केले का एग्जाम्पल देता हूं। ऐसा ना सोचिएगा कि मेरा कुछ और इरादा है या फिर मैं ऐसी बात ही बोलता हूं कि केला बोलूंगा तो अच्छा लगेगा, मैं तो केला खाता भी नहीं हूं। लेकिन जब हम केला खरीदते हैं तो हम बोलते हैं दर्जन में कि दो दर्जन। अच्छा, दुकानदार देखो कितना दिमागदार होता है, उसको पता होता है कि एक दर्जन में, एक दर्जन में बारह होते हैं। तो आपने कहा भैया दो दर्जन केला दे दो, देखो ध्यान से समझो, दो दर्जन केला दे दो।
तो वो तुरंत क्या करता, दो गुणे बारह करके चौबीस केला थमा देता आपको। थमाने का मतलब है दे देता है। साउथ अफ्रीका से तो नहीं आए होंगे। उसी प्रकार मोल एक बहुत बड़ी संख्या है, कुछ नहीं है, केमिस्ट्री से उसका कोई लेना देना ही नहीं है भाई। ध्यान से समझिए, फील आएगा। अब सारा खेल समझाने का है और समझने का है। एक मोल, <clears throat> ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया तारीफों के लिए। <clears throat> एक मोल 6.022 into ten to the power 23 होता है। आप सोचो कि ये इतनी बड़ी संख्या है कि अगर आपके पास रुपया हो जाए इतना, तो पूरे अरबपति एक तरफ और एक मोल रुपया एक तरफ। भाई साहब मिलियन टेन टू द पावर सिक्स होता है, बिलियन टेन टू द पावर नाइन होता है। मैंने कहा या वन थाउजेंड बिलियन, तो कितना, दस के पावर बारह। मैंने कहा चलो दस के पावर पंद्रह रुपया होगा, लेकिन दस के पावर तेईस किसी के पास नहीं होगा। बहुत बड़ी संख्या है, बहुत भयानक। और मैं आपको आशीर्वाद भी देता हूं कि आपके पास पैसा हो तो एक मोल से ज्यादा हो, रुपया पैसा कुछ भी। अब केमिस्ट्री में कैसे यूज करेंगे जरा ध्यान से समझिएगा कि मैंने बोला कि एक मोल सोडियम एटम, ध्यान से समझना मेरे भाई, अगर मोल के पीछे सोडियम एटम लगा दिया है इसका मतलब कि 6.022 into ten to the power three sodium atom होगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? अगर मैंने बोला कि एक मोल H2O molecule है, इधर ध्यान से समझिएगा, नजरें स्क्रीन पे रखिएगा, घटना घट सकती है। तो क्या 6.022 into ten to the power 23 H2O molecules होगा कि नहीं होगा मेरे भाई? क्योंकि के मोल एक वर्ड है, एक नंबर, एक संख्या है। अगर आप किसी के आगे या पीछे लगा रहे हो तो सेम थिंग्स को रिप्रेजेंट करेगा। 6.022 into ten to the power 23। जैसे मैंने कहा कि एक दर्जन एटम है तो 12 एटम है। मैंने कहा कि 5 दर्जन एटम है तो 60 एटम है। क्या इतनी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही है? ठीक है। अगर मैंने बोला कि एक मोल सोडियम प्लस आयन है तो इसका मतलब 6.022 into ten to the power 23 sodium plus ions है। मतलब mole is nothing but everything. ध्यान से समझिएगा, खेल सारा मोल का है इस चैप्टर में। और अगर आप समझ गए तो फिर आप खेलोगे, ठीक है।
बहुत बहुत शुक्रिया मिनी भार्गव जी, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल सिलेबस कंप्लीट होगा। बहुत बहुत शुक्रिया तारीफों के लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। मैंने कहा यार ये एक मोल है क्या, ध्यान से समझिएगा। इसका मतलब कि एक मोल या तो एटम को रिप्रेजेंट करेगा केमिस्ट्री में, बाकी तो ऐसे एक मोल रुपया ले लो, एक मोल केला ले लो, कुछ भी ले लो, और एक मोल मॉलिक्यूल को भी रिप्रेजेंट करेगा और एक मोल आयन को भी रिप्रेजेंट करेगा। और यहां पे एक नया वर्ड पैदा होगा, ध्यान से समझिएगा। अगर एक मोल एटम है तो उसे हम बोलेंगे एक ग्राम एटम। एक मोल एटम को हम बोलेंगे एक ग्राम एटम, और एक मोल मॉलिक्यूल को बोलेंगे एक ग्राम मॉलिक्यूल, और एक मोल आयन को बोलेंगे एक ग्राम आयन। ध्यान से समझिएगा, नजरें स्क्रीन पे होना चाहिए। ग्राम एटम ग्राम मॉलिक्यूल बराबर नहीं होते हैं, दोनों अलग-अलग टर्म हैं, दोनों अलग-अलग चीजों के लिए यूज होते हैं। फिर वो जो आप याद करते हो ना, बिल्कुल याद मत करना। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, आगे बढ़े। <clears throat> चलो, मैंने लिखा, आइए देखिए, मैंने लिखा कि दो ग्राम एटम सोडियम, दूसरा मैंने लिखा चार ग्राम एटम O2। <clears throat> ध्यान समझिएगा, आइए नजरें स्क्रीन पर रखिए। दो ग्राम एटम सोडियम का मतलब क्या हो गया कि दो मोल सोडियम एटम। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? दो ग्राम एटम सोडियम का मतलब हो गया दो मोल सोडियम एटम। अगर मैं इसमें बात करूं, लिखा है चार ग्राम एटम O2, इसका मतलब चार मोल एटम O2। तुमने कहा ये चार ग्राम एटम देख के आपने चार मोल एटम ऑक्सीजन लिखा, O2 नहीं लिख सकते, क्यों? O2 is molecule. इसका मतलब है कि हम बोल सकते हैं दो, <clears throat> दो मोल मॉलिक्यूल O2। अब अगर O2 molecule है, उसके सामने मॉलिक्यूल लगा है, तब हम बोलेंगे कि दो ग्राम मोलिक्यूल। क्या बात, कितना खूबसूरत चीज था ये। चार ग्राम एटम ऑक्सीजन का मतलब हो गया चार मोल एटम है, इसका मतलब दो मोल मॉलिक्यूल है O2 के, तो दो मोल मॉलिक्यूल है O2 के, इसका मतलब दो ग्राम मॉलिक्यूल O2 होगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <clears throat> नहीं समझ पाए? ठीक है, सब कुछ देंगे, नजरें स्क्रीन पर रखिएगा, चैटिंग मत कीजिए प्लीज। आइए आगे देखिए, फटाफट एक बार कमेंट करिए, समझ में आया कि नहीं आया? आया, ठीक, आगे बढ़ते। अगर मैंने लिखा दो मोल, दो मोल पी फोर, मैंने लिखा दो मोल एस एट, तो कितनी बातें लिख सकते हैं? आइए जरा ध्यान समझिए। हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं? लिख सकते हैं कि दो मोल मॉलिक्यूल, पी फोर तो मॉलिक्यूल है ना, ठीक है। तो तुमने कहा सर मैं दो ग्राम मॉलिक्यूल बोलूंगा इसे, तो ठीक है बोलो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। लेकिन किसी बच्चे ने कहा सर कि पी फोर में चार एटम है और दो पहले दे रखे हैं, इसका मतलब चार मोल एटम बोल दूं क्या? आठ एटम, सॉरी आठ मोल एटम बोल दूं क्या? बिल्कुल बोल दूं। और जैसे ही आठ मोल एटम लिखेंगे तो क्या आठ ग्राम एटम बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? बहुत खूबसूरत बात है। मतलब दो मोल पी फोर को हम दो ग्राम मॉलिक्यूल भी बोल सकते हैं, आठ ग्राम एटम भी बोल सकते हैं। ये भेजे में बात घुसी कि नहीं घुसी? ग्राम एटम का मतलब मोल एटम है, ग्राम मॉलिक्यूल का मतलब मोल मॉलिक्यूल है, बस। ठीक है, बिल्कुल ले लेंगे। ठीक है, सुरेश नंदिनी, आइए आगे बढ़ते हैं। क्या मैं बोलूं तो दो मोल मॉलिक्यूल दिया है कि नहीं दिया है? एसिड तो मॉलिक्यूल है ना भाई, तो क्या मैं बोल दूं कि दो मोल एसिड को दो ग्राम मॉलिक्यूल? ठीक है। अगर मैं टोटल एटम की बात करूं तो दो मोल इधर हैं, आठ इधर हैं, तो सोलह मोल एटम होंगे कि नहीं होंगे? तो मैं लिख सकता हूं सोलह मोल एटम है कि नहीं है? हैं। और एक मोल एटम को अगर एक ग्राम एटम बोलते हैं मेरे भाई, ठीक है, ठीक है, ठीक है, तो लिखेंगे सोलह ग्राम एटम। नहीं समझ पाए बेटा, संख्या कम हो रही है, बढ़ाइए।
बुसरा हसन ने पूछा है कि 1 मोल ऑफ ऑक्सीजन एटम इतना atom, 1 mole of O two mole इतना molecule, then 1 mole of oxygen. जब आपने 1 मोल ऑक्सीजन लिख दिया तो इसका मतलब ओ टू, ऑक्सीजन एटम बोल दिया तो ओ, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल बोल दिया तो ओ टू, ठीक है। वैष्णवी ने लिखा सर 2 मोल मॉलिक्यूल्स कैसे? अरे 2 मोल एसिड दे रखा है, एसिड तो मॉलिक्यूल होता है ना, तो 2 मोल मॉलिक्यूल नहीं बोलेंगे। ठीक है ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> समझ में आ गया। अगर मैं लिख दूं कि 1 मोल glucose C six H twelve O six, ध्यान समझिएगा, आइए नजरें स्क्रीन पर रखिए। इसका मतलब क्या 24 मोल, एक मॉलिक्यूल था तो 24 एटम था, एक मोल है तो 24 मोल एटम होगा कि नहीं होगा? क्या 6 मोल कार्बन एटम होगा कि नहीं होगा? क्या 12 मोल हाइड्रोजन एटम होगा कि नहीं होगा? क्या 6 मोल ऑक्सीजन एटम होगा कि नहीं होगा? जैसे ही 24 मोल लगाया, मतलब जैसे 24 दर्जन लिखते तो 24 गुणे 12 करते, उसी प्रकार 24 मोल का मतलब हो गया कि 24 गुणे एन एटम, यानी कि 24 गुणे 6.022 into ten to the power 23। N A का वैल्यू होता है नंबर ऑफ अवोगाड्रो, एन ए का मतलब होता है 6.022 into ten to the power 23। और उसी प्रकार हम लिखेंगे 6 into N A carbon atom, और इसको लिखेंगे 12 गुणे एन ए हाइड्रोजन एटम। समझ में आ रहा है सिंह साहब? ठीक है, हो सकता है कि मेरी बातें आपको समझ में ना आ रही हों, ठीक है, दुनिया का सबसे गंदा आदमी मैं हूं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
ठीक है, कम से कम इतना गंदा कमेंट तो मत कीजिए। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप दूसरी जगह समझ लीजिए। न जाने कितने लोग पढ़ा रहे हैं, न जाने कितनी जगह पे लोग पढ़ा रहे हैं। इसे, इसे मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, इसे आपके संस्कार के बारे में पता चलेगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सिक्स मोल ऑक्सीजन एटम का मतलब हो गया six into N A oxygen atom, यानी six into six point zero two two into ten to the power twenty three oxygen atom. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, <clears throat> ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन है find maximum number of atom. पहला सवाल है <clears throat> चालीस एटम कैल्शियम, ये सब neet में आएगा और ये सब एनसीईआरटी में भी दे रखा है, जाके देख लीजिएगा पीछे एक्सरसाइज। चालीस एमयू कैल्शियम, तीसरा चालीस मोल कैल्शियम, चौथा ऑल आर सेम। नेक्स्ट क्वेश्चन है find maximum number of molecule. पहला सवाल है एटीन मोलिक्यूल एच टू, दूसरा सवाल है एटीन एएमयू एच टू, तीसरा सवाल है एटीन मोल एच टू और चौथा सवाल है, ऑप्शन है ऑल आर सेम। बहुत बहुत शुक्रिया विशाल चौधरी जी, उरूज फातिमा। ठीक है, चलिए चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का प्यार बनाने के लिए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, सृष्टि, उरूज। चलिए आंसर बताइए। <clears throat> बहुत सारे बच्चों का आंसर आ चुका है, तीन तीन बोल रहे हैं दोनों का आंसर। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है उमंग, ठीक है रंजीत, इल्मा, ठीक है जीनत, सदफ बानो, ठीक है।
दस मिनट बाद हम लोग ब्रेक लेंगे, दस मिनट का, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं। चालीस एटम सिर्फ चालीस है, चालीस एमयू मतलब सिर्फ और सिर्फ एक एटम। चालीस मोल का मतलब हो गया चालीस गुणे एनए, और एनए की वैल्यू आपको पता है कितनी बड़ी संख्या, तो क्या बोलेंगे थर्ड। एटीन मॉलिक्यूल का मतलब सिर्फ एटीन मोल रखा है, और एटीन एमयू, ध्यान समझिएगा, एटीन एमयू का मतलब सिर्फ एक मॉलिक्यूल है। एटीन मोल का मतलब एटीन इंटू एनए है। तो बताओ क्या इसका भी थर्ड ऑप्शन होगा कि नहीं होगा? चलिए कोई बात नहीं, ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए शुरू करते हैं सिलसिला कैलकुलेशन ऑफ मोल का। कुछ ऐसे भी तत्व आएँगे जो आपको पढ़ने नहीं देंगे, कुछ ऐसे भी तत्व आएँगे जो सोचेंगे कि आपका सिलेक्शन बिल्कुल ना हो। ब्रेक लेंगे, कुछ मंगा दीजिए, केला और हाँ ठीक है।
चलिए आइए सिलसिला शुरू करते हैं। पहला है इफ मास इज गिवन। अगर आपको मास गिवन है तो ध्यान से समझना, तो कैसे निकालेंगे, 10 मिनट बाद हम लोग ब्रेक लेंगे 10 मिनट का, ठीक है। ठीक है, आओ मोल कैसे निकालेंगे। मोल होगा given mass upon molar mass. Given mass जो होगा वो ग्राम में होगा, ध्यान रखिएगा, किसमें होगा, ग्राम में होगा। और मोलर मास एटम होगा तो ग्राम एटॉमिक मास होगा, और अगर मॉलिक्यूल होगा तो ग्राम मोलिकुलर मास होगा। चलिए ठीक है, चलिए आप लोग पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, <clears throat> मुझे कोई घंटा फर्क नहीं पड़ता। आइए, मैंने लिखा 40 ग्राम कैल्शियम, दूसरा मैंने लिखा 46 ग्राम सोडियम, मैंने तीसरा सवाल लिखा 24 ग्राम कार्बन, मैंने चौथा सवाल लिखा 480 ग्राम ऑक्सीजन। <clears throat> अगर ध्यान से समझिएगा, अगर आपको मास दिया तो मोलर मास से भाग करना है, तो मोल कैसे निकालोगे, मोल हो जाएगा 40 बटे कैल्शियम का कितना होता है 40, तो क्या एक मोल आ जाएगा, ठीक है। अगर इसका मोल निकालना है तो सोडियम का मैंने याद करवाया था 23, तो क्या 46 बाई 23 कर देंगे, तो क्या 2 मोल आ जाएगा। अगर इसका मोल निकालना है मेरे भाई तो 24 बटे कार्बन का 12 होता है, तो क्या 2 मोल हो जाएगा। अगर मैंने इसका लिखा, ध्यान से समझना, इसका मोल निकालना है, given mass upon molar mass 16 होगा, तो क्या 30 हो जाएगा। कितनी बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूं समझ में आ रही होगी, ठीक है। बस 2-3 घंटे और चलेगी क्लास। आइए आगे बढ़ते हैं। मैंने लिखा, ध्यान समझिएगा, इधर देखिए, मैंने लिखा 1 ग्राम ऑक्सीजन, 1 मिलीग्राम ऑक्सीजन, मैंने लिखा 1 किलोग्राम ऑक्सीजन, ये एटम है बेटा, ऑक्सीजन एटम, ठीक ना लिखो तो भी तो पता चलना ही चाहिए, एटम एटम।
ठीक है, मैंने लिख दिया <clears throat> एक gram O two molecule. Given mass upon molar mass करना है, बस ध्यान समझिएगा, given mass upon molar mass करना है तो कैसे लिखोगे? मोल इक्वल टू लिखोगे, गिवन मास वन हो गया, ऑक्सीजन का कितना होता है सोलह। इसका मोल निकालना है मेरे भाई, तो सबसे पहले मास को ग्राम में चेंज कर दो, तो क्या one into ten to the power minus three gram हो जाएगा, डिवाइडेड बाई सिक्सटीन हो जाएगा, इतना होगा कि नहीं होगा? अगर इसका मोल निकालना है तो पहले ग्राम में चेंज करोगे तो एक किलोग्राम मतलब एक हजार, एक हजार बटे सोलह, क्या इतना मोल आएगा कि नहीं आएगा? अगर मुझे इसका मोल निकालना है तो लिखूंगा मैं एक बटे ओ टू है तो ओ टू क्या हो जाएगा सोलह गुणे दो कितना बत्तीस, क्या इतना मोल होगा कि नहीं होगा? क्या मैं कुछ सवाल दूं? क्या मैं कुछ सवाल दूं, आप लोग करेंगे? <clears throat> बताइए जरा, क्या मैं कुछ सवाल दूं, आप लोग करेंगे? जितेंद्र, बुसरा, जिद्दी, शिवा, सृष्टि, आकाश तिवारी, ठीक है, चलिए आइए सवाल करते हैं कुछ। पहला सवाल है वन ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट। दूसरा सवाल है वन हंड्रेड ग्राम कैल्शियम कार्बोनेट। तीसरा सवाल है वन किलोग्राम कैल्शियम कार्बोनेट। चौथा सवाल है वन मिलीग्राम कैल्शियम कार्बोनेट, सौ kilogram calcium carbonate, six gram urea, six milligram urea, six kilogram urea, sixty gram urea. कुछ नहीं, बस मन में याद करो, ग्लूकोज वन एट्टी होता है, यूरिया सिक्सटी होता है, कैल्शियम कार्बोनेट हंड्रेड होता है, और इनके मास दिए हुए हैं, सभी को ग्राम में चेंज कर लो और ग्राम में चेंज करने के बाद मोलर मास से भाग कर देना। जब भी आपको मोल निकालना हो तो गिवन मास में किसका भाग करेंगे? मोलर मास का भाग करेंगे मेरे भाई। किससे भाग करेंगे? मोलर मास से भाग करेंगे। चलिए करके दिखाइए जरा, बहुत खूबसूरत।
ठीक है उसरा। हाँ Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, फिर उसी में मैं भेज दूंगा। क्या बात, सृष्टि क्वीन, प्लेयर राजवर्धन, सृष्टि, नितिन नितेश, उमंग, आकाश तिवारी, कविंद्र पटेल। बिल्कुल बिल्कुल कविंद्र पटेल, क्या खूबसूरत बात कही। अभी तो मैं, अ, मोल मंत्र बताऊंगा, बहुत खूबसूरत बात की, केवल आंखें बंद करके जे स्टार का मोल मंत्र लगाना। बिल्कुल बिल्कुल, हंड्रेड मोल, ठीक है। श्रवण, अविनाश, सीवी झा, ठीक है, अरसीन खान, वसुंधरा उपाध्याय, ठीक है, आर्यन किंग, ठीक है। <clears throat> ठीक है, सब कर लिए, आइए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> अगर कैल्शियम कार्बोनेट की बात करें तो इसका मोलर मास हंड्रेड होता है, तो इसका मोल कैसे निकालोगे मेरे भाई? क्या वन बाई हंड्रेड करके मोल निकाल लोगे? ठीक है सर। अगला, अगर इसका मोल निकालना है तो हंड्रेड ग्राम दे रखा है, तो हंड्रेड बाई क्या कैल्शियम कार्बोनेट का मोलर मास हंड्रेड होता है, तो हंड्रेड कर देंगे तो वन आ जाएगा। कितनी खूबसूरत बात। अगर इसका मोल निकालना है मेरे भाई तो एक किलोग्राम का मतलब एक हजार ग्राम बटे सौ कर देंगे, बिल्कुल करेंगे सर। अगर इसका मोल निकालना है, मिलीग्राम में दे रखा है, तो इसको पहले ग्राम में बदलेंगे, अपॉन हंड्रेड करेंगे, तो क्या ten to the power minus five mole आएगा? बिल्कुल आएगा। ध्यान से, भागिए मत, भागिए मत, अभी तो अच्छा कॉन्सेप्ट शुरू होगा। इसका मोल निकालना है तो क्या लिखेंगे, सौ गुणे दस के पावर तीन अपॉन सौ से गुणा कर दिया तो क्या इतना मोल आएगा? यूरिया की बात करूं तो यूरिया का जो मोलर मास होता है वो सिक्सटी होता है। कितना होता है मेरे दोस्त? सिक्सटी। तो इसका मोल कैसे निकालिएगा? इसका मोल निकालिएगा सिक्स बाई सिक्सटी करके, ठीक है। ये सिक्स मिलीग्राम दे रखा है तो पहले उसको ग्राम में चेंज करेंगे, six into ten to the power minus three gram.
ठीक है, ग्राम लिखने की जरूरत नहीं है, अपॉन सिक्सटी कर दिया तो क्या इतना मोल आ जाएगा। अगर इसका मोल निकालना है तो सिक्स थाउजेंड अपॉन किलोग्राम है ना, अपॉन सिक्सटी कर दो, <coughs> और अगर इसका मोल निकालना है तो सिक्सटी बाई सिक्सटी कर दो, समझ में आ जाएगा। कितने लोगों के सारे सही थे? ठीक है, रश्मि जायसवाल लव फ्रॉम आजमगढ़, मैं भी आजमगढ़ से ही हूँ, आजमगढ़ से ही हूँ, परेशान मत होइए। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। संतोष, सृष्टि, वसुंधरा, राजवर्धन, मुस्कान, रंजीत, निशांत, पावनी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत खूबसूरत। आइए आइए उल्टा समझते हैं। जैसे मैंने लिखा कि एक मोल सोडियम, इसका मतलब इसका मास निकालना है। अगर आपको मोल गिवन हो, ध्यान से समझिएगा, मास निकालना है तो मोलर मास से मल्टीप्लाई करना है, तो आप लिखोगे एक गुणे तेईस ग्राम। अगर मैंने बोला कि मेरे पास दो मोल सोडियम है, सोडियम एटम, सोडियम एटम क्यों लिख रहा हूं, सोडियम तो एटम ही होता ना, तो उसके साथ एटम लगा दोगे तो क्या दिक्कत है भाई, कोई दिक्कत नहीं है सर। तो क्या इसका दो गुणे ट्वेंटी थ्री ग्राम करोगे तो क्या फोर्टी सिक्स ग्राम आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा सर। ध्यान समझिएगा, अगर मैंने दो मोल ग्लूकोज बोल दिया, ध्यान से समझिएगा मेरे भाई, तो क्या इसका मास दो गुणे एक सौ अस्सी ग्राम होगा कि नहीं होगा? अगर मैंने पांच मोल यूरिया बोल दिया है तो क्या इसका मास, ध्यान से समझना मेरे भाई, क्या पांच गुणे सिक्सटी ग्राम होगा कि नहीं होगा? क्या इतनी बात समझ में आई? क्या बात, बहुत खूबसूरत, बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा। चलिए बहुत खूबसूरत, आगे बढ़ता है। दूसरा है if number of particle is given, तो मोल कैसे निकालेंगे? मोल निकालेंगे नंबर ऑफ पार्टिकल जिसमें एटम होगा मॉलिक्यूल होगा, आयन होगा। डिवाइड करेंगे 6.022 into ten to the power twenty three से, या फिर लिखेंगे mole equal to number of particle N divided by N A. तो यहां से क्या निकल के आएगा? मोल निकल के आएगा। उम्मीद करता हूं कि इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी और हम लोग इस पे कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। चलिए, <clears throat> जैसे मोल निकालना है, क्या निकालना है? मोल। कैलकुलेट मोल। अभी मैं मोल मंत्र बताऊंगा, अभी परेशान मत होइएगा। फार्मूले में हमने एटम भी लिखा है, मॉलिक्यूल भी लिखा है, आयन भी लिखा है। दिमाग में सेट कर लेना कि अगर एटम है तो एटम में से भाग करेंगे, मॉलिक्यूल है तो ध्यान समझना, मॉलिक्यूल होना चाहिए, अगर आयन है तो आयन होना चाहिए। अगर मॉलिक्यूल है और एटम दे रखा है तो एटम को मॉलिक्यूल में चेंज करेंगे, देन भाग करेंगे एनए से। चलिए आइए आपको एक चीज समझाता हूं, इधर देखिए, जैसे मैंने लिखा हंड्रेड एटम ऑफ एच, ठीक है, मैंने लिखा हंड्रेड एटम ऑफ एच टू। बच्चे, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें कि सर कर एटम में से भाग करना का मोल, कुछ नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर रखो। मोल निकालना है ना, तो एटम दे रखा है, आगे भी तो एटम है मेरे भाई, तो क्या हंड्रेड बाई एन ए कर दोगे तो कोई दिक्कत हो जाएगी? नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर तुम्हें हंड्रेड एटम दे रखा है लेकिन बत्ती हमारी जलनी चाहिए कि H two is not atom, this is molecule, then क्या करेंगे हम लिखेंगे कि पचास मॉलिक्यूल ऑफ एच टू। क्या बात, कितना खूबसूरत बात है ये। सौ एटम अगर एच टू के दे रखे हैं, इसका मतलब पचास मॉलिक्यूल होगा कि नहीं होगा? तो मोल निकालने के लिए क्या करोगे, मोल इक्वल टू लिखोगे फिफ्टी बाई एन ए। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, <clears throat> आगे बढ़ते हैं। जैसे हमने लिखा सौ एटम ऑफ कैल्शियम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। हमने लिखा वन एटम ऑफ कैल्शियम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मैंने लिखा one ten thousand atom of calcium, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर कटता नहीं है तो काटने की जरूरत भी नहीं है, इनके टर्म में लिख दीजिए। इसका मोल कैसे निकालिएगा, हंड्रेड बाई एन ए करके, और इसका मोल कैसे निकालिएगा, वन बाई एन ए करके, और इसका मोल कैसे निकालिएगा, एक हजार बटे एन ए करके। तुमने कहा क्या बात, ठीक है, समझ में आ रहा है आप लोगों को? अगर समझ में नहीं आएगा तो पूछ लीजिएगा, मैं रिपीट कर दूंगा, अभी मैं पढ़ूंगा आप लोगों के कमेंट, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। मैंने लिखा six into ten to the power twenty atoms of calcium. दूसरे सवाल में मैंने लिखा six point zero two two into ten to the power twenty two atoms of carbon. तीसरे सवाल में मैंने लिखा three into ten to the power twenty five molecules of urea. और अगले सवाल में लिखा मैंने six into ten to the power twenty molecules of glucose. परेशान मत होना बिल्कुल भी ना। <clears throat> इधर आओ, आओ स्क्रीन पे। अगर ये एटम में एटम दे रखा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मोल की जगह क्या लिख दोगे आप, चाहे एनए रख दो, चाहे एनए की वैल्यू पता है, लेकिन आपको एक बात बताऊं, एनए की वैल्यू बदलती भी है उसके टेस्ट के हिसाब से। अगर काटने के लिए 6.022 नहीं दे रखा है तो आप ज्यादा स्मार्ट मत बनिएगा, आप भी उसी के हिसाब से रखिएगा। तो यहां पे हम एनए की वैल्यू क्या रखेंगे, अगर ये six into ten to the power twenty दे रखा है तो हम भी जिद्दी हैं, हम भी six into ten to the power twenty three लिखेंगे और कितना शानदार तरीके से कट के ये मोल आ जाएगा। अगर आपने कहा कि नहीं भैया हम तो पूरा दे रखा है, ध्यान से समझिएगा, कार्बन एटम दे रखा है into ten to the power twenty two divided by, अब एनए की वैल्यू आप six point zero two two into ten to the power twenty three रख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है मेरे भाई। और यहां से काटोगे तो ten to the power minus one आएगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <coughs> सर इस क्लास को क्या आप अपलोड कर सकते हैं? ये अपलोड ही रहेगा बेटा, परेशान मत हो। अगर इसके मोल निकालने की जरूरत पड़ी तो मॉलिक्यूल दे रखा है, आगे यूरिया भी मॉलिक्यूल है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मॉलिक्यूल दे रखा है और मॉलिक्यूल के लिए दे रखा है तो बहुत अच्छी बात है। तो डायरेक्ट हम भाग कर देंगे six three into ten to the power twenty five upon six into ten to the power twenty three. अगर मैं तेईस बनाना चाहूं तो तीन सौ लिख दूं, तीन सौ में से छह से भाग करूंगा तो पचास आएगा। मेरी कैलकुलेशन थोड़ी गंदी है, आप चेक कर लीजिएगा इसको, ठीक है। अगर इसका मोल निकालना है तो ध्यान समझिएगा, कह रहा इतना मॉलिक्यूल्स है और ग्लूकोज भी मॉलिक्यूल्स है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Six into ten to the power twenty divided by six into ten to the power twenty three, ठीक है। तो क्या काटोगे ten to the power minus three mole आएगा कि नहीं आएगा?
क्या बताओ सब कुछ क्लियर है कि नहीं क्लियर है? क्या सारी बातें समझ में आई कि नहीं आई? ठीक है <clears throat> ठीक है, आ गया राजवर्धन, वसुंधरा, आकाश, उरूज, इल्मा, सदफ, राजवर्धन, आकाश, रंजीत, सृष्टि। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का। <clears throat> आगे बढ़ता। फाइंड नंबर ऑफ एटम, पहला मैंने लिखा 40 ग्राम कैल्शियम, दूसरा हमने लिखा 120 ग्राम कार्बोनेट। ध्यान समझना, अब यहां पे एंट्री होती है मोल मंत्र की। आंख बंद करो, सोचना शुरू करो। कुछ भी दिया है, कुछ भी पूछे, सबसे पहले क्या निकालोगे? मोल। अगर आपने मोल निकाल लिया है तो मोल से आप कुछ भी निकाल सकते हो, मेरी बात मानो। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं, अगर कुछ भी दिया है, कुछ भी पूछेगा, सबसे पहले क्या निकालोगे आप? मोल निकालोगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। 40 ग्राम कैल्शियम का मैंने सोचा ही नहीं क्या पूछा मेरे भाई, मैंने लिखना शुरू किया मोल इक्वल टू चालीस बटे चालीस कर दिया, क्या एक आ गया? अगर कैल्शियम एटम है, एक मोल कैल्शियम एटम आ रहा है, तो एटम क्या एक गुणे Na हो जाएगा? क्या एक गुणे six point zero two two into ten to the power twenty three atom होगा कि नहीं होगा? नहीं समझ में आया, बताइए जरा। ठीक है, बस दो मिनट रुकिए, ब्रेक देता हूं। <clears throat> अगर कुछ भी दिया है, सबसे पहले हम निकालेंगे मोल, एक सौ बा-, एक सौ बीस बटे बारह कर देंगे तो कितना आएगा? 10 मोल आएगा। और ध्यान से समझिएगा, अगर आपको एटम निकालना है तो क्या 10 इंटू जितना मोल आएगा, जैसे दर्जन नहीं आता था 10 दर्जन, दस, 10 दर्जन, 20 दर्जन, तो आप 12 से गुणा करते थे, तो जितना मोल आएगा उसमें किससे मल्टीप्लाई करोगे? Na से मल्टीप्लाई करोगे, यानी कि ten into ten, ten into six point zero two two into ten to the power twenty three atoms. क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है। <clears throat> नितिन राजपूत, बिल्कुल बिल्कुल आप फार्मूला भी बराबर करके लगा सकते हैं, बट मैं हमेशा बेसिक जानकारी बच्चों को बताता हूं, जो आप लोग स्मार्ट हो जाओगे तो लास्ट में ऐसा ही करोगे।
ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। सवाल है, एम्स का सवाल है, करके दिखाना है आपको। क्वेश्चन है, which are the following is maximum number of atom. ध्यान समझिएगा, पहला है एक ग्राम ऑक्सीजन, दूसरा सवाल है एक ग्राम O2, तीसरा सवाल है एक ग्राम O3, और चौथा ऑप्शन है ऑल आर सेम। चलिए चलिए सारे लोगों का आंसर आना शुरू हो गया है, चार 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 चार, ऑल आर सेम। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें एटम निकालना है मेरे भाई, तो सबसे पहले हम क्या निकालेंगे, मास दे रखा तो मोल निकाल लें, तो क्या वन बाई सिक्सटीन मोल आ गया? बिल्कुल आ गया। अगर वन बाई सिक्सटीन मोल आया तो इंटू एन ए कर दें तो क्या इतना एटम आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा सर। अगर इसका मास एक दे रखा है, इसका मोलिकुलर मास सोलह गुणे दो हो जाएगा, तो क्या मोल आ गया? एन ए से मल्टीप्लाई कर दिया तो O2 molecule है, मॉलिक्यूल आ गया। ध्यान से समझो, O2 तो मॉलिक्यूल है ना, अब दो से गुणा करोगे तब आएगा एटम, क्योंकि एक मॉलिक्यूल O2 में दो ऑक्सीजन एटम है मेरे भाई। कितने? दो ऑक्सीजन एटम है, तो दो से मल्टीप्लाई किया तो ये भी एन ए बाई सिक्सटीन आ गया। क्या बात, एक ग्राम दे रखा तो one by sixteen into three कर दिया तो मोल आ गया, इंटू एन ए कर दिया तो मोलिक्यूल आ गया, इंटू थ्री कर दिया तो एटम आ गया। तीन से तीन कट गया, यहाँ दो से दो कट गया था, तो ये भी एन ए बाई सिक्सटीन आ गया। तो बताइए क्या ऑल आर सेम है कि नहीं है? समझ में आया कि नहीं आया? आ गया है। चलिए एक और सवाल करके दिखाइए। <clears throat> चलिए एक सवाल और करके दिखाइए। क्वेश्चन है, which are the following is maximum number of atom. पहला सवाल है एक ग्राम सल्फर है, दूसरा सवाल है एक ग्राम एस सिक्स है, तीसरा सवाल है एक ग्राम एस एट है, चौथा सवाल है ऑल आर सेम। इसको कर दीजिए। <clears throat> उसके बाद दस मिनट का ब्रेक लेंगे, हम भी कुछ खा लें, कुछ खाए नहीं हैं, ठीक है। और उसके बाद अपन स्टार्ट करेंगे दूसरा सेक्शन, और तीसरा मोल का फॉर्मूला पढ़ेंगे, फिर एवरेज एटॉमिक मास पढ़ेंगे, एम्पिरिकल फार्मूला पढ़ेंगे, परसेंटेज कंपोजिशन पढ़ेंगे, देन स्टोइकियोमेट्री पढ़ेंगे, देन मोलारिटी, मोलालिटी और मोल फ्रैक्शन, ये सब चीज पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो अभी तो मेजर पार्ट बचा हुआ है, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल, कविंद्र ने बहुत सही बात कही है कि टॉपर के लिए मोल मंत्र है, कार्बन के लिए नहीं। अभी मैं पूरा मोल पढ़ा दूंगा तीनों, आ, जिसमें आएगा जब वॉल्यूम दिया हो तब, उसके बाद जब मिक्स क्वेश्चन करूंगा तब आपको सोचना है, तब मोल लगाना है। यूं सोचिए, आंख बंद करिए और सोचिए कि अगर कुछ भी दिया है सबसे पहले हम निकालेंगे मोल। क्या निकालेंगे? मोल निकालेंगे। अगर मोल पता चल जाता है तो मास के लिए हम मोलर मास से गुणा कर देंगे। अगर एटम का मोल पता चल रहा है तो Na से गुणा करके एटम निकाल लेंगे। अगर मोल के लिए, मॉलिक्यूल के लिए मोल पता चल रहा है तो Na से मल्टीप्लाई करके मॉलिक्यूल निकाल लेंगे। इसी प्रकार जब वॉल्यूम के लिए मैं बताऊंगा तो जब गैस का वॉल्यूम दिया होगा तो मोल कैसे निकालेंगे, और अगर गैस का मोल दिया है तो वॉल्यूम कैसे निकालेंगे, ये मिलते हैं ब्रेक के बाद, ठीक है। तो मैं यहाँ पे टेन मिनट का ब्रेक लूंगा, ठीक है। कहीं जाऊंगा नहीं, मैं यहीं बैठा रहूंगा, आप परेशान बिल्कुल मत होइएगा। तो <clears throat> टाइम हो रहा है बारह इक्कीस, तो बारह बाईस से बारह बत्तीस तक आप रहेंगे तो ठीक है, नहीं रहेंगे तो कोई दिक्कत बात नहीं है, मैं यहाँ पे अवेलेबल रहूंगा, ठीक है। तब तक आप लोग खाइए पीजिए, मस्त रहिए। मैं भी कुछ खाने का सामान मंगवाया हूँ, खा लेता हूँ और फिर शुरू करेंगे अपन। चलिए <coughs> मैं थोड़ा सा तब तक इसको म्यूट कर देता हूँ। कहाँ से म्यूट होगा?
वसुंधरा जी भोजन नहीं खा रहे थे, बस बिस्किट और रेडबुल लिए हैं, भोजन खा के पढ़ा पाएंगे। <clears throat> और एक लड़का कह रहा था सर बड़े खुश थे फ़ोन पे, तो मिस्टर लायन किंग एक फिजिक्स फैकल्टी हैं मिस्टर राहुल सर, उनका फ़ोन आया था, तो वो बड़ी तारीफ़ कर रहे थे हमारी, तो मैं खुश हो रहा था। <laughs> पर कोई बात नहीं। अनुष्का शर्मा जी आप पढ़िए, कोई दिक्कत होगी तो हम हैं, आप परेशान बिल्कुल मत होइए, क्योंकि हर जगह तो हम नहीं पढ़ा पाएंगे ना। ठीक है, सुप्रभात मित्रों। कविंद्र ने कहा है कि एक शायरी सुनाइए सर, फिर स्टार्ट कीजिएगा। तो चलिए 32 की जगह 33 हो गया, तो मैं वापस आता हूँ। 35 स्लाइड हम लोगों ने पढ़ लिया है और ये स्लाइड मैं pdf बना के डाल दूंगा, परेशान मत होइए। ये 45 स्लाइड है, 46 अलग था। ठीक है, तो चलिए तो चलिए स्वागत है, और जो लोग चले गए हैं बुलाइए उनको वापस। चलिए चलिए मैं आ चुका हूं, बुला लीजिए अपने दोस्तों को, और जो चले गए हैं चले गए हैं, कोई बात नहीं, लेकिन जो हैं वो शुरू करेंगे। अगर मैं खड़ा होके पढ़ा सकता हूं तो आप घर में बैठ के, लेट के, खा के, खाते वक्त पढ़ सकते हो, ठीक है ना। बिल्कुल एक मोटिवेशनल शायरी ही सुनाऊंगा, और ऐसे तो बहुत सारी शायरियां सुनाता रहता हूं मैं, लेकिन अभी तो बस एक मोटिवेशनल शायरी सुनाऊंगा, बिल्कुल परेशान मत होइए। <clears throat> जी जी ठीक है, बिल्कुल हिमांशु पटेल जी, ऐसा मोल पढ़ाएंगे कि आप टीचरों को भी मोल पढ़ा सकते हो, बच्चों की बात छोड़ो, बस बुद्धि क्लास में रखना, ऐसा नहीं कि पढ़ रहे हो कहीं और सोच रहे हो। बिल्कुल ठीक है, ठीक है। <clears throat> चलिए चलिए, पहले लोग आ तो जाएं। चलिए आइए क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं, लोग आते रहेंगे, छोड़िए, नहीं भी आएंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जो बीच रास्ते में छोड़ के जाएगा वो ना वा-, ना आगे जा पाएगा ना पीछे आ पाएगा, वो वहीं फंस के मर जाएगा। ठीक है, चलिए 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 आगे बढ़ते हैं। अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, और नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। <clears throat> सवाल क्या था अपना, जरा ध्यान से समझेंगे। सवाल था find maximum number of atom. चलिए सवाल है find maximum number of atom. और ये सवाल मामूली सवाल नहीं है, ये सवाल है neet 2020 का, और ये सवाल लिया गया है एनसीईआरटी के पीछे से, और ऑप्शन है 1 ग्राम ईजी। दूसरा सवाल है 1 ग्राम O2, तीसरा ऑप्शन है 1 ग्राम लिथियम, चौथा ऑप्शन है 1 ग्राम मैग्नीशियम। सवाल हमारे, जवाब आपके, और आप बताएंगे कि इसका आंसर क्या होगा। <clears throat> चलिए फटाफट बताइए इसका आंसर क्या होगा। C C C third third C C C third, Shivam Satyendra, Priya Nishant, queen Abhishek, Mohammad, Ilma, आइको पॉकेट, नाम सही से रखोगे तब बोल पाएंगे। शिवम, निशांत, मोहम्मद, उमंग, अविनाश, रंजीत, मुस्कान, शिवम, ठीक है, तनिष्का, चाहत, आकाश, ठीक है, अब्दुल, राजवर्धन, कविंद्र पटेल, ठीक है, आकाश तिवारी, अभिजीत सिंह, queen, Saurabh Verma, Tanishka Yadav, mister lion, Asmit Raj, Shreya Ranjan, Srishti, Garima, Akash, <clears throat> ठीक है, सभी लोगों का थर्ड आ चुका है। चलिए आइए देखते हैं ऐसी क्या खास बात है। मैंने आपको एक मंत्र दिया था कि कुछ भी दिया हो, कुछ भी पूछे, सबसे पहले क्या निकालना है, मोल। मोल निकालेंगे, देन आपको जो पूछेगा वो निकालेंगे। ध्यान से समझिएगा। इसमें मास दे रखा है तो सबसे पहले इसका क्या निकालेंगे मेरे भाई, सबसे पहले मोल निकालेंगे। क्या one by one zero eight mole आ जाएगा इसका? Given mass upon molar mass AG one zero eight होता, अभी मैंने रट्टा मरवाया था, और कोई परेशानी वाली बात नहीं है क्योंकि neet में दे रखा था एजी का 108। तो सबसे पहले मोल निकाला, मोल से हमने एटम निकालना चाहा तो क्या एनए से मल्टीप्लाई करेंगे? बिल्कुल करेंगे। दूसरे सवाल में एक बटे थर्टी टू करेंगे और गुणे एनए करेंगे तो मॉलिक्यूल आएगा, क्योंकि एक O2 molecule है और इसमें हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एटम आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूं तो वन बाई सेवन लिखेंगे, लिथियम का मोलर मास सेवन होगा तो वन बाई सेवन मोल हो गया, इंटू एनए लिखेंगे तो एटम हो जाएगा। और इसी प्रकार एक बटे ट्वेंटी फोर इंटू एनए करेंगे तो इसका भी एटम हो जाएगा। वन बाई ट्वेंटी फोर मोल हो गया, मोल में हमने एनए से मल्टीप्लाई कर दिया तो एटम आ गया।
क्या इतनी बात मेरी समझ में आई? अब सोचो, अगर कोई संख्या बड़ी होगी तो नीचे वाला पार्ट छोटा होना चाहिए और इस हिसाब से थर्ड वाला ऑप्शन हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? थर्ड वाला ऑप्शन हो जाएगा। अरसीन, पावनी, कोपल, <coughs> सौम्या, आयुष तिवारी, ठीक है, बहुत सारे बच्चों का सही है। तो आइए फिर आगे बढ़ते हैं, आइए आगे बढ़ते हैं। ऐसे सवाल आप लोग कर लेंगे <clears throat> उम्मीद है। संख्या बढ़ाइए बेटा, संख्या बढ़ाइए। संख्या कैसे बढ़ाएंगे आप लोगों को पता है। If mass is given, sorry, if volume of, ये तो पढ़ चुके थे ना, if volume of gas is given at STP और एनटीपी कंडीशन, ध्यान समझिएगा। तो मोल कैसे निकालेंगे? मोल लिखेंगे, mole is equal to volume of gas. क्या लिखेंगे? Volume of gas at STP मतलब स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, या फिर NTP normal temperature pressure divided by क्या हो जाएगा? 22.4। याद रहे, मोल निकालने के लिए हम वॉल्यूम लीटर में रखेंगे और भाग करेंगे 22.4 से। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? अगर मैं बात करूं एसटीपी कंडीशन की, तो एसटीपी न्यू कंडीशन क्या है और एसटीपी ओल्ड कंडीशन क्या है और एनसीईआरटी क्या मानता है। अगर न्यू एनसीईआरटी होगी तो पेज नंबर 140 पे देखिएगा, लेफ्ट हैंड साइड पे लिखा होगा कि टेम्परेचर हम 0 डिग्री सेंटीग्रेड लेंगे, प्रेशर 1 बार लेंगे, तो जो वॉल्यूम आएगा वो 22.7 लीटर आएगा। ऐसा एनसीईआरटी में मेंशन है और ये सही डेटा है। लेकिन पहले क्या होता था, पहले टेम्परेचर हम 0 डिग्री सेंटीग्रेड मानते थे, प्रेशर 1 एटीएम मानते थे और वॉल्यूम तब 22.4 आता था। लेकिन अभी भी सारे एग्जामों में जो क्वेश्चन पूछा जाता है जेई एडवांस को छोड़ के हर जगह हम 22.4 से ही भाग करते हैं, क्योंकि सारा का सारा डेटा किसके बेस पे सेट किया गया है, 22.4 के। कविंद्र पटेल जी कह रहे हैं कि शायरी सुना दीजिए, सुना देता हूं।
एक बहुत अच्छी लाइन मुझे हमेशा याद आती है। बच्चे जब घर से तैयारी करने आते हैं तो एक बार जोश उमंग पूरा रहता है, फिर यहाँ आने के बाद गलत लोगों के संगत में पड़ते हैं, गलत मोटिवेशन ले लेते हैं या डीमोटिवेट होते हो जाते हैं। तो उनके लिए दो लाइन है कि जब हौसला बना लिया ऊंची उड़ान का, जब हौसला बना लिया है ऊंची उड़ान का, तो कद देखना फिजूल है आसमान का। और इसी उम्मीद के साथ आप आगे बढ़ते रहिए, एक ना एक दिन मंजिल जरूर मिलेगी। कभी भी मत सोचिए कितनी कठिनाई आएगी, कितनी टफनेस है, क्योंकि जब आपने सपने देखे थे तब आपने रास्तों के बारे में नहीं सोचा था, तो अब फिर क्यों रास्तों के बारे में आप सोच रहे हो। चलिए फिर आगे आगे बढ़ेंगे। सर काका देव में बारिश हो रही है, पता नहीं, मैं तो स्टूडियो में हूं, क्या पता मुझे। <clears throat> अभी मोटिवेट करेंगे, पढ़ते रहिए। तब लास्ट में मैंने बोला ना बात भी करेंगे। जो लोग चले गए उनकी किस्मत अच्छी नहीं थी। आइए, ये जो व्यूज है अभी लगभग सैंतालीस सौ व्यूज हुए हैं, आप इसको दस हजार बढ़ाइए और लोगों को बुलाइए। चलिए, तो ये डेटा आपको समझ में आ गया कि अगर कभी भी एनटीए ने पूछा कि वॉल्यूम ऑफ, ध्यान समझिएगा, volume of one mole gas at STP और ऑप्शन में बाईस दशमलव सात देगा तो उसको मारना है, बाईस दशमलव चार नहीं मारोगे क्योंकि एनसीईआरटी में मेंशन है और सही भी तो बाईस दशमलव सात ही है ना, तो कहां से रेफरेंस लाओगे? वो जो तुम किताबें पढ़ रहे हो वो रेफरेंस नहीं मानेगा एनटीए, एनटीए एनसीईआरटी मानेगा और एनसीईआरटी में डेटा दे रखा है। न्यू एनसीईआरटी होगी तो एक सौ चालीस पे लेफ्ट हैंड साइड पे खोलिएगा तो बाकायदा से ब्लैक ब्लैक में करके लिखा हुआ है। पेज अगर मिस्टेक हो जाए तो देख लीजिएगा दोस्त, क्योंकि बहुत दिन हो गया मुझे भी पढ़े, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। <clears throat> आइए ध्यान समझते हैं। मैंने लिखा five point six litre CO2 gas. दूसरा सवाल हमने लिखा five point six decimetre cube CO2 gas at STP. इनका हमें मोल निकालना है। आपने देखा five point six litre CO2 gas दे रखा है, बिना सोचे समझे आपने five point six by twenty two point four कर दिया। ये भी नहीं सोचा एक बार कि यार कंडीशन क्या है। अगर कंडीशन एसटीपी एनटीपी नहीं है तो कोई भी अधिकार नहीं है आपको कि आप बाईस दशमलव चार से भाग करोगे, क्योंकि ये कंडीशन, ये भाग, ये फॉर्मूला हम तभी लगा सकते हैं जब कंडीशन एसटीपी या एनटीपी होगी। एसटीपी का मतलब है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर, एनटीपी का मतलब है नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर। तो ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे, गलत है ये। अब मुद्दा है कि एसटीपी दे रखा तो लगा दो फार्मूला, तो आप लिखोगे mole equal to five point six decimetre cube का मतलब हो गया फाइव पॉइंट सिक्स लीटर, क्योंकि एक डेसीमीटर क्यूब का मतलब एक लीटर होता है, तो फाइव पॉइंट सिक्स अपॉन बाईस दशमलव चार कर दिया, तो क्या वन बाई फोर मोल आएगा कि नहीं आएगा?
इसी प्रकार मैंने लिखा 2.24 metre cube O3 gas at STP. ध्यान समझिएगा, 2.24 मीटर क्यूब का मतलब एक मीटर क्यूब में 1000 लीटर होता है। इसका मतलब कि अगर आपको फॉर्मूला लगाना है तो आप इसको लीटर में लिखोगे। कैसे लिखोगे? 2.24 into ten to the power 3 litre divided by 22.4, और इसको भाग करिएगा, जो भी आंसर आएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। क्या मेरी बात आप लोगों को समझ में आ रही है? जो मैं समझाना चाह रहा हूं क्या वो आप लोग समझ पा रहे हो? एक बार कमेंट बॉक्स में यस सर, नो सर कुछ भी लिख दीजिएगा, मैं समझ जाऊंगा। चलिए, अगर मैंने लिखा कि 2.24 CC of O2 gas at STP, ध्यान से समझिएगा, इसका मतलब कि सीसी का मतलब एमएल होता है, एमएल का मतलब 10 to the power minus 3 litre होता है। तो मोल निकालने के लिए क्या करेंगे मेरे भाई, 2.24 into ten to the power minus 3 divided by 22.4 करेंगे और इसको जब गुणा भाग करोगे तो बहुत ही ज्यादा आसानी से आपको मोल निकल के आ जाएगा। क्या किया मैंने? मैंने देखा कि पहली बात ये फॉर्मूला अप्लाई किसके लिए कर रहे हो सर? ये फॉर्मूला अप्लाई होगा ओनली फॉर गैस, ऐसा नहीं कि किसी के लिए भी ये फॉर्मूला आप लगा दोगे। तुमने कहा जैसे एक एग्जाम्पल के माध्यम से हमें समझाइए क्योंकि तभी हम समझ पाएंगे। तो आइए दोस्त, एक एग्जाम्पल के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि अगर मैंने लिखा, ध्यान से समझिएगा, मैंने लिखा 5.6 ml H2O at STP। दूसरा सवाल लिखा मैंने 5.6 ml H2O vapours at STP। दोनों सवाल दिख एक जैसे रहे हैं, लेकिन दोनों ही सवाल एकदम एक दूसरे से जुदा हैं। एक लिक्विड है और एक गैस है, वेपर गैस ही होता है। तो नीचे वाले सवाल में ध्यान से समझिएगा, फॉर्मूला आप अप्लाई कर सकते हो, लेकिन ऊपर वाले में <clears throat> बहुत बहुत शुक्रिया आकाश तिवारी जी, लेकिन ऊपर वाले में आप फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकते हो। Into ten to the power minus three divided by twenty two point four.
<coughs> ये वाला फॉर्मूला आप नहीं लगा सकते हो। तो सवाल आता है तो फिर कैसे निकालेंगे? 5.6 ml, ध्यान समझिएगा, 5.6 ml H2O का मतलब 5.6 ग्राम H2O है। और अगर किसी भी लिक्विड या सॉलिड का मास दिया है तो मोल निकालने के लिए मेरे भाई क्या 5.6 में H2O का मोलर मास 18 होता है, इससे भाग कर देंगे तो मोल आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? तुमने कहा ठीक है सर, तो यहां से इसका मोल निकाल लेंगे। अगर ये वेपर है, ठीक है, अगर ये वेपर है तो फॉर्मूला आप लगाओगे mole equal to 5.6 into ten to the power minus three, millilitre को हमने लीटर में चेंज किया, डिवाइडेड बाई 22.4 किया, तो क्या इसका मोल निकाल लेंगे? बिल्कुल निकालेंगे भाई, और इसी फॉर्मूले से निकालेंगे, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है। मतलब अपना कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होना चाहिए कि ये वाला फॉर्मूला सिर्फ हम गैस के लिए लगाएंगे, हम सॉलिड और लिक्विड के लिए बिल्कुल नहीं लगा सकते, भले ही वॉल्यूम हमको गिवन हो, एसटीपी या एनटीपी पे दिमाग में बैठा लीजिए बात। तुमने कहा ठीक है, तो फिर क्या करेंगे? अगर लिक्विड है तो डेंसिटी लगा के, ध्यान समझना, डेंसिटी ऑफ वाटर, अगर आप कहोगे डेंसिटी ऑफ वाटर तो वो 1 ग्राम पर एमएल होता है। इसी प्रकार हर एक लिक्विड सॉलिड का डेंसिटी आपको दिया होगा, तो आप उसी हिसाब से डेंसिटी का फॉर्मूला लगा के अगर वॉल्यूम दे रखा है तो ग्राम निकाल लो, अगर मास आ गया है तो मोलर मास से भाग करके मोल निकाल लेना। Are you getting my point और नॉट? ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर कैफी सर। लिखा है इन्होंने, वो दिन दूर नहीं जब हर जगह एक ही नाम होगा। तो एक बार कैफी सर के लिए ओपी लिख दीजिए भाई साहब, बहुत अच्छे कमेंट किए हमारे लिए। देखिए क्या लिख के गए हैं सर, लिखे हैं कि वो दिन दूर नहीं, आप लोगों ने देखा नहीं शायद, मिस्टर कैफी, मोहम्मद कैफी लिखा हुआ। क्या बात, बहुत बहुत शुक्रिया सर, मैं जो कुछ भी हूँ आपकी बदौलत हूँ, और मुझे, मुझे मौका मिलता तो मैं आपसे फिजिक्स ज़रूर पढ़ता। ये लाइन मैंने आप ही से सीखी है, इसलिए आप ही को चेप दिया। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, <clears throat> आगे बढ़ते हैं, आइए इधर देखिए। <clears throat> अब क्या है मोल मंत्र, ध्यान से समझो, ये मेरा मूल मंत्र है, बच्चा जो पढ़ता है कभी भूलता नहीं है। आपने कहा सर ऐसा क्या है मोल मंत्र में, ऐसा क्या जादू चलाओगे? मंत्र तो वही है जो बंगाली बाबा फूक देते हैं, क्या काली कलकत्ते वाली, जय निकल जाए ऐसे करके, वैसे ही निकालेंगे। आइए ध्यान समझिएगा, <clears throat> ध्यान समझिएगा क्या करने वाले हैं।
आइए, अगर मैंने कहा कि एक मोल CO2, ध्यान से समझना कितनी बातें इससे हम एक्सप्लेन करेंगे। मैंने लिखा कि एक मोल CO2 है, इसका मतलब मेरे भाई एक गुणे चौवालीस ग्राम CO2 है कि नहीं है? तो उन्होंने कहा बिल्कुल सर, एक गुणे चौवालीस ग्राम CO2 है कि नहीं है? बिल्कुल है सर। तो दूसरी बात करते हैं, क्या एक गुणे Na मॉलिक्यूल CO2 है कि नहीं है? तुमने कहा बिल्कुल है सर, कोई दो राय वाली बात नहीं है। अगर मैंने कहा कि नहीं ये गैस है, तुमने कहा हाँ CO2 गैस होता है, तो हमने कहा वॉल्यूम बता पाओगे क्या इसका? तुमने कहा सर एक गुणे बाईस दशमलव चार लीटर CO2 गैस होगा एट एसटीपी पे। तो कितनी गजब की बात ध्यान से समझना कि अगर आपको मोल दिया हुआ है, मास, मॉलिक्यूल और वॉल्यूम तीनों चीज निकाल सकते हो, बस दिमाग में ध्यान रखना, मास निकालने के लिए मोलर मास से गुणा करना, मॉलिक्यूल निकालने के लिए Na से गुणा रखना। एक चीज खटकना चाहिए कि मॉलिक्यूल का मोल दिया होना चाहिए। अगर आपको वॉल्यूम निकालना है तो मोल पता है तो 22.4 से गुणा गुणा करके हम वॉल्यूम निकाल सकते हैं। कुणाल सिंह ने कहा सर आप निर्मल सर को जानते हैं क्या? नहीं जानता तो नहीं हूं, मिलवाइए, आप जरूर मिलना चाहेंगे। ठीक है, सारे टीचर अच्छे होते हैं। <clears throat> ठीक है, ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> सारे टीचर अच्छे हैं, सभी अच्छे हैं, सब अपना अपना काम कर रहे हैं और बाकी आपकी प्रतिभा स्पर्धा है, आपका जिससे दिल लगे। तो मोल मंत्र क्या था यहां पे मैंने छोड़ा, ध्यान से समझिएगा। मोल मंत्र क्या है, एकदम कान में, आंख में, दिमाग में बैठा लो कि अगर आपको कुछ भी दिया है, कुछ भी पूछ रहा है, तो सबसे पहले हर एक चीज निकालने का रास्ता मोल है, मोल से होकर गुजरेंगे। कुछ भी दिया है सबसे पहले मोल निकालेंगे। अगर मोल आ गया है मेरे भाई तो इसी कॉन्सेप्ट से आप कुछ भी निकाल सकते हो। मेरी बात मानो, यकीन करो, आंख बंद करके सवाल आएगा, कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है, बस एक चीज रटना पड़ेगा आपको, एटॉमिक मास। आइए फिर शुरू करते हैं सिलसिला। ठीक है। <laughs> चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर रेविल, सब समझ में आएगा। आइए इधर देखिए, क्वेश्चन है फाइंड मास। क्या लिखा मैंने? फाइंड मास। पहला सवाल है 5.6 लीटर CO2 गैस एट एसटीपी। दूसरा सवाल मैंने लिखा 11.2 लीटर 2 लीटर O2 गैस एट एसटीपी।
दिया वॉल्यूम है मेरे भाई, पूछ आपसे मास रहा है, क्या मोल मंत्र लगेगा कि नहीं लगेगा? लगेगा सर, और जबरदस्त लगेगा, ध्यान से समझिएगा। कुछ भी दिया है, कुछ भी पूछे तो सबसे पहले लगाना है मोल मंत्र। तो क्या निकालोगे सबसे पहले? सबसे पहले क्या निकालोगे? मोल निकालोगे। और आपका मोल निकलेगा कैसे मेरे भाई? 5.6 डिवाइडेड बाई, कोई फर्क नहीं पड़ता है कि गैस O2 है कि CO2 है, बस आना क्या चाहिए, वॉल्यूम पता होना चाहिए गैस का, अपने आप मोल निकाल लेंगे, डिवाइडेड बाई 22.4। अगर मोल इतना आ चुका है जिसे हम वन बाई फोर लिखेंगे, तो आपको मास निकालना है, तो मास के लिए क्या मोल में मोलर मास का मल्टीप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे? तो मास के लिए क्या लिखेंगे? मोल इंटू मोलर मास। क्या लिखेंगे? मोल इंटू मोलर मास लिखेंगे, वन बाई फोर इंटू और फोर्टी फोर ग्राम लिखेंगे तो ग्यारह ग्राम आएगा। क्या ये मेरी बात समझ में आई? बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत सारे लोगों को समझ में आ रहा है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और उम्मीद करता हूं कि ये आपको जरूर समझ में आएगा। लिखा है कि एक गैस है, उसका वॉल्यूम दे रखा है, मास निकालना है। तो सबसे पहले क्या निकालोगे? सबसे पहले आप निकालोगे मोल। 11.2 डिवाइडेड बाई 22.4 करके आप निकालोगे 0.5 मोल। और अगर आपको मास निकालना है तो मोल में किसका गुणा करोगे मेरे भाई? 32 का गुणा करोगे, क्योंकि O2 का मोलर मास 32 ग्राम होता है। तो क्या 32 से गुणा करोगे तो क्या ये 16 ग्राम आएगा कि नहीं आएगा? नहीं समझ में आया? बिल्कुल समझ में आया। कितने लोगों को समझ में आया? एक बार दिल और फूल पत्ती सब कुछ भेज दीजिए। चैट एकदम चकाचक रंगीन होना चाहिए और मुझे उसी से एनर्जी मिलेगी। तो मैं आपकी चैट पढ़ रहा हूं, बताइए कितने लोगों को समझ में आया? क्या बात, बहुत खूबसूरत, <clears throat> बहुत खूबसूरत। आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एक जबरदस्त क्वेश्चन करते हैं। Find molecule in 1 ml of drop of water.
कह रहा है कि एक बूंद है जिसका वॉल्यूम एक एम एल है और वो बूंद किसका है? पानी का। वो जो आप समझ रहे हो उसका बूंद बिल्कुल भी नहीं है, ये बूंद किसका है? पानी का बूंद है। तो क्या एक एम एल की जगह हम एक ग्राम भी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं? बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया, <clears throat> बहुत बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का अप्रिसिएशन, प्यार दिखाने के लिए। बस यूँ ही आप बने रहिए, पूरा चैप्टर खत्म कर देंगे और प्रॉपर एनर्जी के साथ, ऐसा नहीं बिना मन से। तबीयत खराब है मेरी, फिर भी आप लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं, इस वजह से मेरे अंदर एनर्जी दुगनी हो जा रही है। आइए और आगे बढ़ते हैं। कह रहा कि एक बूंद है एक एम एल का, उसमें बताना है कि कितने मॉलिक्यूल होंगे। अगर वो पानी का बूंद है उसका मास पता चल जाएगा। तुमने कहा सर पानी का खेल अलग ही है, अगर 100 ग्राम है तो 100 एम एल है, 50 एम एल है तो 50 ग्राम, यानी ग्राम और एम एल दोनों सेम होते हैं। तो अगर आपको मो-, अ, मास दिया तो मोल निकालने के लिए क्या वन बाई एटीन करेंगे कि नहीं करेंगे? क्या मोल आ जाएगा? बिल्कुल। अगर आपको मॉलिक्यूल निकालना है, मोल मंत्र से यूज कर रहा हूँ, कुछ भी दिया था मैंने, कुछ भी की जगह मोल निकाल लिया। मोल निकालने के बाद डायरेक्शन अपना फिक्स है भाई, किधर चलना है। अब अपने को मॉलिक्यूल चाहिए तो Na से मल्टीप्लाई करेंगे कि नहीं करेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया मिस्टर, अ, डॉक्टर एबिल, बहुत बहुत शुक्रिया। तो one by eighteen into N A, N A की वैल्यू रख लो, निकाल लो, ठीक ठीक है। आइए इसके एप्लीकेशन पे एक दो सवाल और करते हैं। मोल मंत्र हमेशा याद रखना, बस सारे सवाल हो जाएँगे। एक सवाल और करते हैं। <coughs> Six into ten to the power twenty molecules are removed from 640 gram of SO2 sample. Then find remaining mole. Then find remaining mole. कह रहा है कि 640 ग्राम का एक सैंपल है, उसमें से कुछ मॉलिक्यूल निकाल ले रहे हैं। तो सुनना मेरे भाई, आपने पढ़ा होगा हमेशा घटाएँगे जोड़ेंगे सेम यूनिट में। अब ग्राम में मॉलिक्यूल कैसे जोड़ घटा सकते हो? नहीं कर सकते ना, तो मोल मंत्र लगाना। क्या लगाना है? मोल मंत्र लगाना है। मोल पूछा है तो ध्यान से समझिएगा, तो रिमेनिंग मोल पूछा है तो निकाल लो टोटल मोल कितने हैं।
टोटल मोल में से जितना रिमूव्ड मोल है उतना घटा देंगे मेरे भाई, तो क्या आंसर आएगा कि नहीं आएगा? अगर ये कह रहा 640 मिलीग्राम, सॉरी मिलीग्राम है, ये मिलीग्राम होगा दोस्त, मिलीग्राम कर लीजिए। 640 मिलीग्राम है, इनका मतलब ten to power minus three upon SO two का मोलर मास चौसठ होता है। 640 मिलीग्राम को मैंने ग्राम में बदलने के लिए 640 गुणे दस के पावर माइनस तीन किया। अब इसमें 64 का भाग किया मैंने, तो अपने पास क्या जाएगा, मोल आ जाएगा। ये तो टोटल मोल सैंपल का है, माइनस इसने मॉलिक्यूल निकाल दिए हैं six into ten to the power twenty molecule निकाल दिए हैं, तो मोल निकालने के लिए क्या करोगे, six into ten to power twenty three करोगे। अगर आप इसको उड़ाओगे तो आएगा दस गुणे दस के पावर माइनस तीन माइनस इसको उड़ाओगे तो आएगा ten to the power minus तीन। अगर आप इसमें घटाओगे दस में से एक घट जाएगा तो आएगा nine into ten to the power minus three mole. मैंने क्लास में आप लोगों को कैल्शियम, अ, का, कार्बन डाइऑक्साइड वाला क्वेश्चन कराया होगा, अगर आप मेरे बच्चे हैं, आप मुझसे पढ़े तो, इसलिए मैंने क्वेश्चन को चेंज कर दिया। कुछ भी नहीं पता था मुझे क्या करना है, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा था क्या पूछ रहा है, लेकिन <clears throat> लेकिन मैंने सोचा कि सब कुछ कैलकुलेशन मोल में करेंगे, तो मैंने ग्राम को भी मोल में बदल लिया, सॉरी मिलीग्राम को भी मोल में बदल लिया, मैंने मॉलिक्यूल को भी मोल में बदल लिया, मोल में से मोल घटा दिया तो मोल आ गया। अगर सवाल में पूछता कि रिमेनिंग मॉलिक्यूल कितना होता, अगर सवाल में पूछता, मैं उसको अलग पेन से लिख दे रहा हूं, remaining molecule, remaining molecule, remaining molecule कितना होगा, nine into ten to power minus three into N A. Mole पता है तो मोल में एन ए का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो क्या रिमेनिंग मॉलिक्यूल आएगा कि नहीं आएगा? नहीं समझ मारी बात। उरूज फातिमा जल्दी आएंगे। <clears throat> आर्यन किंग समझ में नहीं आया? जी जी कुणाल सिंह जी बिल्कुल, नाम तो मैं देखो कानपुर का नहीं हूं बेटा, इसलिए जानता नहीं हूं, हाँ लेकिन मौका मिला तो जरूर मिलूंगा सर से, ठीक है, बहुत रिस्पेक्ट करता हूं सारे टीचरों की, तो उनसे भी मिलूंगा तो बात होगी। <clears throat> चलिए, हाँ लेकिन उनकी नहीं करता हूं जो बच्चों के फ्यूचर के साथ खिलवाड़ करते हैं, उनसे मेरा 36 का आंकड़ा चलता, जो बेवकूफ बनाते हैं लोगों को, ठीक है, मैं उनकी नहीं करता। मैं उस हर एक शख्स की करता हूं, चाहे उसके पास नॉलेज हो चाहे ना हो, जो अपना 100% बच्चों को देता, बेवकूफ बनाने का काम नहीं करता, ठीक है। और यहाँ पे बिल्कुल नहीं हो रही है, यहाँ पे सब टीचर अपना अपना बेस्ट दे रहे हैं, ठीक है, किसी के पास कम है किसी के पास ज्यादा, कोई बेवकूफ नहीं बना रहा, ठीक है ना। चलिए, ये जो बार बार पूछ रहे हैं सर क्लास कितने बजे खत्म होगी, दोस्तों अगर आप पढ़ सकते हो तो पढ़ो, नहीं तो जाओ बाद में देख लेना, कोई इशू नहीं। मैं तो चैप्टर कंप्लीट ही करके जाऊंगा <clears throat> क्योंकि हो सकता है कि एक साल बाद आपको जरूरत पड़े तो आप आके वापस देखोगे, फिर आपको समझ में आएगी चीजें। चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> चलिए एक और सवाल करते हैं। If mass of 2 mole AB2 is बीस साठ अस्सी is 160 ग्राम, ठीक है, and mass of 0.5 mole A two B three, हाँ, ए थ्री बी टू लिख दे रहा हूं, A three B two is B three साठ is 60 gram, then find, question मैंने अपने मन से बनाया है, डेटा भी चेक कर लेंगे, then find molecular mass A and B. कुछ भी नहीं है, ए को एक्स मान लो, क्या मान ले मेरे भाई, ए को एक्स मान लो, इसका मोलिकुलर मास एक्स है, बी को वाई मान लो, मानने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सोचो 2 मोल दे रखा है तो इसका मास 160 ग्राम है, मोल बराबर given mass upon molar mass, इसका मोलर मास क्या लिखोगे, एक्स प्लस टू वाई। जी विशाल प्रजापति, केमिस्ट्री में मजा नहीं आएगा मुझे पता है, तो आप उसको देख सकते हो, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया कुणाल सिंह जी, ठीक है, जानकारी देने के लिए। क्या 0.5 मोल 60 डिवाइडेड बाई इसका मैं लिखूं तो क्या three x plus two Y लिखूंगा। Mole is equal to given mass upon molar mass, molar mass नहीं पता तो एक्स वाई के टर्म में निकाल सकते हैं, नहीं निकाल सकते?
बिल्कुल निकाल सकते हैं दोस्त। तो क्या यहां से x प्लस टू आई की वैल्यू 160 बटे दो करोगे तो 80 आएगा कि नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। और यहां पे आप three x plus two i करोगे मेरे भाई तो क्या sixty by zero point five क्या 120 आएगा कि नहीं आएगा? <clears throat> और अगर मैं इसी इक्वेशन को उठा के यहां पे रख दूं, x प्लस टू आई बराबर 80 है और <clears throat> three x plus two i बराबर 120 है। ध्यान समझिएगा, इसको घटा दीजिए, बड़े वाले में से छोटे को घटा दीजिए तो क्या आएगा? ये तो कट जाएगा, ये टू एक्स आएगा और ये क्या आएगा? 40। तो x बराबर क्या हो जाएगा? 20 हो जाएगा। और इसको जब आप इसमें रखिएगा तो तीन गुणे बीस प्लस टू आई बराबर एक सौ बीस हो जाएगा, तो तीन दूनी छह, तो टू आई बराबर साठ हो जाएगा, तो वाई बराबर तीस आ जाएगा। कितने लोगों को समझ में आया? अभिषेक बंसल, क्या डाउट है बताइए, मैं फिर से बता दूंगा। हर्षित यादव कह रहे हैं प्लीज एक्सप्लेन अगेन, बिल्कुल अगेन एक्सप्लेन कर देता हूं। <clears throat> एक कंपाउंड है ए बी टू, इसका मोलर मास हमको नहीं पता, ध्यान समझना, इसका मोलर मास हमको नहीं पता है, तो ए का मोलर मास मैंने एक्स मान लिया, बी का मोलर मास मैंने वाई मान लिया। तो अगर ए बी टू का मोलर मास निकालना होगा तो क्या एक्स प्लस टू आई करेंगे कि नहीं करेंगे? और कह रहा है कि दो मोल का मास 160 ग्राम है, तो क्या mole equal to given mass upon molar mass होता है? तो दो बराबर 160 बटे एक्स प्लस टू आई कर सकते हैं, ठीक है। कह रहा है 0.5 मोल ए थ्री बी टू का 60 ग्राम है, तो इसका आप three x plus two i निकाल के हमने यहां रख दिया, और इसका 0.5 मोल है, 60 बटे mole equal to given mass upon molar mass कर दिया, तो three x plus two i आ गया। फिर क्लास एट्थ में हमने पढ़ा था कि कैसे हम इक्वेशन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। दोस्तों को बुलाइए, जाने मत दीजिए। ठीक है, कोई बात नहीं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा मैं फास्ट पढ़ाऊंगा। मोल कैलकुलेशन क्लियर हो गया है, मोल मंत्र आ गया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभिषेक बंसल जी कह रहे हैं सर हमारा डाउट ये है कि आपकी शादी हो गई है क्या? दोस्त मेरा टेस्ट खराब नहीं है, इसलिए आप तो बिल्कुल मत पूछो, क्योंकि अगर नहीं भी हुई होगी तो तुमसे थोड़ी ना करेंगे। <laughs> चलो पहला मजाक किया मैंने, वैसे भी मजाक करता नहीं हूं मैं, करता हूं तो गंदी बात हो जाती है फिर। आओ इधर आओ। <clears throat> एक नया टॉपिक लेते हैं, एवरेज एटॉमिक मास। कोई फॉर्मूला नहीं, कोई, कोई रट्टाफिकेशन नहीं, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझेंगे। ये किसके लिए वै-, वैलिड है, एप्लीकेबल है? आइसोटोप्स के लिए। मैंने माना एक क्लोरीन एटम है, क्लोरीन के दो आइसोटोप्स हैं, C L thirty seven, C L thirty five. इसके परसेंटेज 25% हैं और इसके परसेंटेज 75% है। मैंने कहा कि क्लास में कुछ बच्चे 75 नंबर पाए हैं, कुछ बच्चे 25 नंबर पाए हैं, उनका एवरेज निकाल दो। तो आप पता करते हो कि 75 नंबर पाने वाले बच्चे कितने हैं, उनको आपस में गुणा कर देते हो, प्लस आप पता करते हो कि 25% वाले लोग कितने हैं, फिर उनमें आपस में गुणा करके जोड़ के डिवाइडेड बाई 100 कर दोगे, ठीक है। तो इसी प्रकार इसका एवरेज एटॉमिक मास निकालना है तो हम लिखेंगे 37 into 25 plus 35 into 75 divided by 75 और 25 को जोड़ोगे तो क्या 100 आएगा? इसका मल्टीप्लीकेशन करोगे तो आई थिंक 925 आएगा और इसका मल्टीप्लीकेशन करोगे तो आई थिंक 2625 आएगा। और इनको जब जोड़ दोगे मेरे दोस्त तो 3550 हो जाएगा, डिवाइडेड बाई 100 कर दोगे तो 35.50 हो जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? करते रहो बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, मैं इतना बुरा नहीं मानता। चलो आगे बढ़ते हैं। टाइप नंबर 2, क्या बोला मैंने? टाइप नंबर 2। आइए सवाल को करते हैं। कह रहा कि बोरान के दो आइसोटोप्स हैं, एक बी इलेवन है, एक बी टेन है, और इनका एवरेज एटॉमिक मास 10.80 है। Then find, then find percentage abundance in nature, then find percentage abundance in nature. मैंने कहा अगर बोरान के दो आइसोटोप्स हैं तो एक तो एक्स परसेंट मान लेता हूं, दूसरा क्या 100 माइनस एक्स परसेंट हो जाएगा? बिल्कुल। अगर मैंने एक को एक्स माना तो दूसरा 100 में से एक्स होगा, तो आपने कहा किसको मान लें, इसको मैं एक्स परसेंट मान लेता हूं, तो क्या दूसरा 100 माइनस एक्स परसेंट हो जाएगा? बिल्कुल।
क्या समझ में नहीं आ रहा है? आ रहा कि नहीं आ रहा है? आ रहा कि नहीं आ रहा बताइए तो जरा मेरे भाई। आ रहा है तो आगे बढ़ते हैं। तो इसका एवरेज एटॉमिक मास अगर मैं लिखना चाहूंगा मेरे भाई तो क्या 11 into x plus ten into hundred minus x divided by hundred करेंगे? बिल्कुल। और एवरेज एटॉमिक मास इत्तेफाक से, ध्यान से मैं अप्रोच सिखा रहा हूं, थ्योरी नहीं पढ़ा रहा हूं, अप्रोच। neet में सवाल कैसे सेकंड में करेंगे, क्या 10.80 करेंगे? दे रखा है, मैं नहीं बोल रहा हूं अपने मन से। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो ये 1080 हो जाएगा और ये 11x प्लस 1000 माइनस टेन एक्स हो जाएगा। अगर आप इसको जोड़ोगे तो 1080 बराबर, ध्यान समझिएगा, 11x माइनस टेन एक्स और 1000 को उधर ले जाएं तो इसको घटा देते हैं, क्या x प्लस 1000 हो जाएगा? तो क्या x की वैल्यू 80 आ जाएगी? कहने का मतलब था कि ये तो 80% होगा और ये कितना हो जाएगा? 20%। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? एक गजब सवाल पावनी गुप्ता जी ने पूछा, सर अगर 3 आइसोटोप्स दिए हैं और एबंडेंस परसेंट पूछे तो कैसे निकालेंगे? तो उसके लिए आपको दो जानकारी देगा, ध्यान से समझिएगा। या तो बोलेगा कि कम वाला इतना है, ज्यादा वाला इतना है, बाकी के बारे में नहीं बोलेगा। लेकिन ऐसा कभी नहीं हो सकता कि दो इक्वेशन, अ, दो इक्वेशन से तीन अननोन निकलवाएगा। आप परेशान मत होइए, ठीक है योगी द्विवेदी जी, ठीक है। <clears throat> आइए आगे बढ़ते, पसीना होने लगा, एसी बंद हो गई थी, अभी चालू हो गया, परेशान मत होइए। एक सवाल करिए, एक्स के तीन आइसोटोप्स हैं, आइए शुरू करते हैं सिलसिला। एक तो एक्स हंड्रेड है, एक तो एक्स एक सौ दो है, एक तो एक्स नाइन्टी एट है। इसका 90% एबंडेंस है, इसका 5% एबंडेंस है, इसका फाइव, अ, फाइव परसेंट एबंडेंस है। तो बताओ एवरेज एटॉमिक मास क्या होगा? <clears throat> तो बताओ दोस्तों एवरेज एटॉमिक मास क्या होगा? अभी जैसे मैंने दो के लिए अप्लाई किया था वैसे तीन के लिए अप्लाई करेंगे। क्या मेरी बात समझ पा रहे हो आप लोग? चलिए, बहुत खूबसूरत सैफान आर्यन, पावनी, सैफान, गरिमा, सचान, तनिष्का यादव, सभी ने आंसर सही जवाब दिया है, 100। क्या बात, बहुत खूबसूरत।
अगर इसका एवरेज एटॉमिक मास निकालना है तो मैं लिखूंगा 98 into five plus hundred into ninety plus एक सौ दो गुणे पांच अपॉन सौ, नब्बे पंचानवे सौ। तो एवरेज एटॉमिक मास निकालने के लिए गुणा मत करना, ध्यान समझना, इसको इसको एक साथ ले लो, पांच कॉमन है तो पांच गुणे एक सौ दो प्लस अट्ठानवे प्लस सौ गुणे नब्बे बटे क्या कर दोगे सौ। क्या ये कैलकुलेशन समझ में आया? कॉमन था इसलिए एक साथ ले लिया, ठीक है। हम्म। तो क्या हो जाएगा 102 प्लस अट्ठानवे। मैंने एक बात बोली थी कि अगर मेरे 10 ना चाहने वाले हैं तो 90 मेरे ऐसे चाहने वाले होंगे जिनके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूं और वो भी मेरे लिए कुछ भी कर सकते हैं। और मैं ऐसे लिए, ऐसे बच्चों के लिए 24 इंटू सेवन अवेलेबल हूं, जरूरत पड़ी तो जान लगा देंगे, लेकिन आपका सिलेक्शन करवा के रहेंगे। उन बच्चों के लिए है जो पढ़ना चाहते हैं और जो टीचर्स की रिस्पेक्ट करते हैं। बाकियों को दुनिया पड़ी है, कुछ भी करो, ठेला भी तो लगाना है ना, देसी दारू के सामने मूंगफली भी तो भूजना ना ऐसे ऐसे करके, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? ठीक है, आओ। <clears throat> तो लिखोगे five into two hundred plus ninety into hundred upon hundred, तो zero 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 zero, hundred से भाग कर दिया तो पांच गुणे दस हो गया प्लस नब्बे, तो क्या सौ आ गया? ठीक है सर। वैसे भी मैंने आपको डायरेक्ट अप्रोच सिखाया था मेरे दोस्त कि अगर आपको ध्यान से समझो, दो ज्यादा है दो कम है आइसोटोप, सो परसेंटेज भी सेम सेम कम ज्यादा है, तो एवरेज बीस वाला आएगा। यूं समझ लो एक क्लास में तीन बच्चों के नंबर आए हैं चालीस साठ पचास, एवरेज लोगे तो चालीस प्लस पचास प्लस साठ बटे तीन करोगे तो डेढ़ सौ बटे तीन करोगे तो पचास ही आएगा। बाकी आप समझदार हो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। एवरेज एटॉमिक मास खत्म हो गया। दूसरा टॉपिक है परसेंटेज कंपोजिशन। बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है, कई सालों से नहीं पूछ रहा है और मेरा मानना है कि पूछेगा जरूर, मेरा मानना है कि पूछेगा जरूर, क्योंकि बाकी टॉपिक से सवाल पूछ चुका है। एक बार अपने दोस्तों को शेयर करके बुलाइए, बुलाइए जरा, शेयर करिए उन लोगों को जो भाग गए हैं, जो घूम रहे हैं कहीं इधर उधर, जो इधर उधर जाने की तैयारी कर रहे हैं। अभी तो असली गेम बचा हुआ है, ठीक है ना।
बिल्कुल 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 ठीक है, आपस में चैट मत कीजिए, आइए, ठीक है ठीक है ठीक है, आइए देखिए, आइए इधर देखिए, लिखिए। अगर कैल्शियम कार्बोनेट है और आपसे कोई कहता है कि इस कंपाउंड में कैल्शियम का कितना परसेंटेज है, तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कैल्शियम का मास कितना है और कैल्शियम कितना है। तो कैल्शियम तो एक है, ध्यान समझना, कैल्शियम कार्बोनेट में कैल्शियम एक है तो एक गुणे चालीस लिख लें क्योंकि एटॉमिक मास चालीस है, डिवाइडेड बाई कैल्शियम कार्बोनेट का मोलिकुलर मास सौ होता है, तो कैल्शियम का total mass upon total molecule का मास, और परसेंट निकाल रहे हैं तो क्या सौ कर देंगे तो कोई दिक्कत वाली बात है? नहीं। तो क्या सौ से सौ कट जाएगा, चालीस परसेंट आएगा, बिल्कुल। अगर आपको परसेंटेज ऑफ कार्बन निकालना है तो एक कार्बन एटम है तो एक गुणे बारह लिखोगे अपॉन कैल्शियम कार्बोनेट सौ होता है, और परसेंट निकालने के लिए सौ से मल्टीप्लाई करोगे तो सौ से सौ कट जाएगा, क्या बारह परसेंट आएगा? क्या इतनी बात समझ में आ रही है दोस्त? ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अगर परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन निकालना है तो तीन गुणे सोलह बटे सौ कर दो। तीन ऑक्सीजन एटम है और एक ऑक्सीजन एटम का सोलह होता है, तो तीन गुणे सोलह बटे सौ गुणे सौ करोगे तो क्या अड़तालीस परसेंट आएगा कि नहीं आएगा? अड़तालीस परसेंट आएगा। इसी प्रकार ध्यान से समझिएगा कि मैंने लिखा सी एच फोर और मैंने पूछा परसेंटेज ऑफ कार्बन कितना होगा, तो आपने कहा सर एक कार्बन है, कार्बन का बारह होता है और सी एच फोर का टोटल सोलह होगा, मैंने निकाल लिया था सोलह गुणे सौ, और आप इसको कैलकुलेट करोगे तो पचहत्तर परसेंट आएगा, क्योंकि चार से उड़ाओगे तो तीन आएगा और चार से उड़ाओगे चार आएगा, चार से उड़ाओगे पच्चीस आएगा, पच्चीस गुणे तीन पचहत्तर परसेंट। इसी प्रकार अगर मैं हाइड्रोजन का परसेंटेज निकालना चाहूं मेरे भाई तो एक गुणे चार लिखूंगा, चार इसलिए कि चार हाइड्रोजन है और हाइड्रोजन का एक होता, या यूं लिख लो नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि चार गुणे एक अपान सोलह गुणे सौ, तो क्या पच्चीस परसेंट होगा कि नहीं होगा? <clears throat> क्या इतनी बात समझ में आई? अब मैं आपसे एक सवाल का जवाब चाहता हूं, ध्यान से समझिएगा, मैं आपसे एक सवाल का जवाब चाहता हूं, क्या आप बता पाएंगे?
क्या निकाल पाएंगे? अगर निकाल पाएंगे, बता पाएंगे तो कमेंट बॉक्स में आप यस सर बोलिएगा, फिर मैं आपको सवाल देता हूं। बहुत खूबसूरत सवाल है, यकीन मानिए कि आने वाले दिनों में neet में ऐसे ही सवाल पूछे जाएंगे कि in which of the following compound percentage of nitrogen is maximum और मिनिमम, इस टाइप का सवाल पूछा जाएगा। तो सवाल का सिलसिला शुरू करते हैं, आइए बताइए। क्वेश्चन है find percentage of nitrogen in urea. Urea बोले तो नाच दो सीओ नाच दो, ऐसे ही याद रखिएगा। हमारे गुरुजी ने बचपन में मुझे ऐसे ही याद करवाया था, और मैं आपको बता दूं बचपन में मैंने कोटा से पढ़ाई की है, तो मैंने बहुत सारी चीजें अपने गुरुजी से सीखी है। मैं उनका हमेशा सम्मान करता हूं और टीचरों का सम्मान नहीं करूंगा तो आगे कैसे बढ़ूंगा। तो सारा से मेरे टीचरों को जाता है, ना ही किसी बुक को जाता है, ना ही किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी को जाता है, ठीक है। <clears throat> तो चलिए आगे करके दिखाइए। <clears throat> क्या बात है, <clears throat> क्या बात है। मोहम्मद हुजैफा, मोहम्मद हुजैफा आंसर सबसे पहले दिया। सूर्यन सुएश नंदनी सिंह, बहुत सारे लोगों का आ रहा है। अगर मैं लिखूं परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन तो ध्यान समझना, दो नाइट्रोजन हैं और दो गुणे चौदह लिखूंगा, अपॉन साठ करूंगा, गुणे सौ करूंगा। क्या ये अट्ठाईस सौ बटे साठ हो जाएगा? उड़ा दूंगा। तो क्या यहां से छियालीस दशमलव छह छह परसेंट यानी forty six point six six percent आएगा कि नहीं आएगा? <clears throat> NCERT में एक सवाल दे रखा है, उसको भी आप कर लीजिएगा। पूछा है N A two S O four में, ध्यान से समझ लीजिएगा, इलेवंथ वाले बिल्कुल कर लेंगे, टेस्ट में आ सकता है, एनसीईआरटी से बाहर नहीं आएगा टेस्ट में, और आएगा तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप मुझे बताएं, टेस्ट में बाहर से बिल्कुल नहीं आएगा। तो इसका निकाल लेना, दूसरा H two S O four का निकाल लेना, तीसरा ग्लूकोज का निकाल लेना, चौथा एसओ टू का निकाल लेना। एसओ टू का निकालना बहुत जरूरी है क्योंकि आप जब निकालोगे तो 50-50% पता चलेगा, ठीक है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? चलिए, ये टाइप वन था, टाइप टू की तरफ बढ़ते हैं। एकदम तैयार रहिए, नजरें स्क्रीन पे रखिए, थक गए हो तो लेट जाइए, बट देखते रहिए। कहीं भी जाइए मोबाइल ऑन करके लेके जाइए, छोड़िएगा मत, सिर्फ आपकी नजरें स्क्रीन को देखते रहें, गारंटी देता हूं कि समझ में आएगा। कोई भी पेन पेपर की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मैं ऐसी चीज लिख ही नहीं रहा हूं कि जो आपको समझ में ना आए या आपको खुद करने की जरूरत पड़े।
बहुत बहुत शुक्रिया प्रणय वंसल, आपके आशीर्वाद से I cleared JEE Main with 89 percentile in 2021-22। चलिए बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपका भविष्य उज्जवल हो और प्यार दुलार बनाए रखिएगा, लोगों को मेरे बारे में अच्छी बातें बताइएगा बस। चलिए <clears throat> गंदी बातें तो सब बताते हैं। दूसरा टाइप है, कोई भी जैन टाइप का बड़ा सा मॉलिक्यूल के बारे में बोलेगा कि इसमें इतना परसेंट ये एलिमेंट है, तो बताओ इसका मोलिकुलर मास कैसा होगा। बहुत डरावना सा, चुटकी में करेंगे, ध्यान से देखिएगा। जैसे लिखेगा in haemoglobin, in haemoglobin 0.33% iron atom is present. If 4 atoms of iron is present in, in hemoglobin, then find molecular mass hemoglobin. आपने कहा सर समझ में कुछ भी नहीं आ रहा, कुछ भी समझने की जरूरत नहीं है। जैसे हमने परसेंटेज निकलवाया था वैसे परसेंट दे रखा है मेरे भाई। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, क्या सवाल था आपका दोस्त कि if in the definition of 1 mu 1 by 12 is replaced by 1 by 6 the mass of carbon 12 atom, then is the there be any change in atomic weight of carbon? अगर आपने एमयू रिप्लेस कर दिया तो यूनिट चेंज हो जाएगी। अभी मैंने सवाल करवाया था बेटा, तू लेट कर दिया सर, बट एक प्रॉब्लम है, आपका सिर्फ आशीर्वाद इन, इन्वॉल्व था, बाकी कुछ नहीं, बाकी तो मैंने खुद ही पढ़ा है, फिर आपके बारे में अच्छा कहाँ बताएं। <laughs> चलिए बहुत बहुत शुक्रिया, शुभकामनाएं। लग नहीं रहा कि आपने क्लियर किया है, क्योंकि कभी भी सेलेक्टर बच्चा किसी भी टीचर के बारे में ऐसी बातें नहीं कर सकता। चलिए आशीर्वाद है मेरा, आप लोग राज करिए, कुछ भी करिए। आइए इधर देखिए, क्या 0.33% दे रखा है, क्या नंबर ऑफ एटम 4 है, ठीक है, क्या एफ ई 56 होता है, ठीक है, क्या मोलिकुलर मास निकालना है, ठीक है, गुणे 100 कर दें। क्या इतनी बात समझ में आई?
क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई आप लोगों को, जरा बताइए एक बार मुझे। ओके, तो मोलिकुलर मास क्या हो जाएगा, चार गुणे छप्पन लिख लो अपॉन 0.33 लिख लो इंटू हंड्रेड कर दो और ये सॉल्व कर लो और यहां से मोलिकुलर मास आ जाएगा। फोर में 0.33 का भाग करोगे तो यूं मान लो कि 12 लिख लो, तो बारह गुणे छप्पन सौ, दिस इज आंसर हो जाएगा। ठीक है, सड़सठ हजार दो सौ, वेरी गुड, बहुत अच्छे आर्यन किंग, बहुत खूबसूरत जवाब। ठीक है, दोस्तों को बुलाइए, भागेगा नहीं कोई। दूसरा सवाल पूछेगा कि इन हीमोग्लोबिन, ध्यान से समझना मेरे भाई, in haemoglobin 0.2% iron is present, then find, then find minimum molecular mass of hemoglobin. कह रहा है अब की बार एटम के बारे में नहीं बोला, टाइप बदल दिया, कह रहा है कि मिनिमम मोलिकुलर मास बताओ। ध्यान से समझना, अगर कभी भी मिनिमम की बात करेगा मेरे भाई, इसका मतलब सिर्फ एक एटम होगा, क्योंकि जीरो नहीं हो सकता। अगर जीरो हो जाएगा तो जीरो परसेंट आना चाहिए था, लेकिन जीरो पॉइंट टू परसेंट दे रखा है, इसका मतलब कुछ ना कुछ तो है। तो क्या लिखोगे आप, 0.2 इक्वल टू मिनिमम का मतलब हो गया, यहां से एक चीज पता चल रही है, एन की वैल्यू एक है, मतलब हीमोग्लोबिन में आयरन के सिर्फ और सिर्फ एक एटम है। कितने? एक एटम है। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। तो क्या एक गुणे छप्पन लिख दूं, डिवाइडेड बाई एम लिख दूं, गुणे सौ कर दूं? क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो अगर मुझे एम निकालना है तो छप्पन सौ बटे जीरो पॉइंट टू कर दूं, तो ध्यान से समझना, क्या अट्ठाईस हजार होगा कि नहीं होगा? क्या बात, क्या बात, ट्वेंटी थ्री, अट्ठाईस हजार ही होगा भाई, छप्पन का आधा करोगे तो, अ, अट्ठाईस आएगा और पॉइंट में है तो हजार से गुणा, अ, दस से गुणा कर दो, ठीक है, ठीक है। चलिए बहुत खूबसूरत, आइए आगे बढ़ते हैं। जो लोग लाइक नहीं किए हैं सेशन को लाइक करके जाएंगे। आइए एक सवाल और करते हैं। नरेंद्र अवस्थी एक बुक है, उसका सवाल है, बहुत खूबसूरत सवाल लगता था मुझे। मैं कोटा में था तो सर से पढ़ने का मुझे सौभाग्य मिला, तो मैंने उन, उनके बुक के कुछ अच्छे क्वेश्चन चुराए हैं, तो मैं नाम दे देता हूं। देखिएगा, लिखा है इन कैफीन, नॉट कैफी सर, लिखा है in caffeine, in caffeine twenty eight point, uh, twenty eight point six seven percent, ठीक एग्जैक्ट तो डेटा मुझे याद नहीं, लेकिन twenty eight point six seven percent nitrogen is present. If molecular mass of caffeine is 194, then find number of nitrogen atom in caffeine. सवाल का टाइप बदल गया दोस्त, सवाल वही है। सवाल क्या बात है, विनायक कसौधन जी, बहुत खूबसूरत, 47 नंबर क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत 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 खूब। आइए <laughs> ठीक लिखा आयुष तिवारी ने, कैफी सर बराबर caffeine of physics, Kaifi sir is LSD not caffeine. Caffeine तो हर कोई लेता है, एलएसडी सबके बस की बात नहीं है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। कह रहा 28.6% है तो लिख दो ना भाई, कितने एटम में पूछा है तो एन मान लो ना, नाइट्रोजन का 14 होता है तो लिख दो, कोई दिक्कत है क्या? नहीं। डिवाइडेड बाई 194 इंटू 100 कर दो। उसी परसेंटेज कंपोजिशन वाले फॉर्मूले में इसको सेट कर रहा हूं, अलग से कुछ भी मत लिखो भाई, नहीं तो कटेगा। अब कुछ बच्चों का आंसर 3.97 आ रहा है, तो 3.97 नहीं हो सकता क्योंकि एक एटम हमेशा इंटीजर में होगा, 1 2 3 4 5, तो समझदार हो ना, वैसे भी ऑप्शन में पॉइंट होगा नहीं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो एन की वैल्यू निकालोगे 28.67 इंटू 194 अपॉन 1400, तो ये लगभग 3.97 के आसपास आएगा, जिसे हम 4 बोलेंगे, क्योंकि कोई भी एटम 1 2 आधा अढ़ाई ढाई नहीं हो सकता। क्या इतनी बात समझ में आ रही है?
क्या सारी बातें क्लियर हैं? बहुत सारे बच्चों का जवाब आया है। वसुंधरा, पावनी, असहब, मोहम्मद, ठीक है, ठीक है, अमृता, आयुष, अंशिका, आर्यन किंग, निधि, विशाल चंद्रा, सौम्या कटियार, ठीक है, प्रदीप, अनुज, अक्षरा, सुयस, निवेदिता, ठीक है, ऋषि, मोहम्मद, अ, हुजैफा, ठीक है, बहुत सारे लोगों का जवाब आया। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिन लोगों ने सेशन लाइक नहीं किया, लाइक जरूर करके जाएंगे, और नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट कर देंगे तो अप्रिसिएशन मिलेगा मुझे। मुझे लगेगा कि मैंने जो चार घंटे का वक्त, लगभग साढ़े तीन घंटे का वक्त आपके साथ बिताया है, वो बहुत अच्छा रहा है। उम्मीद करता हूं कि आगे भी पूरी साल दो हज़ार तेईस तक मैं आपके साथ रहूंगा, बस आपका प्यार बना रहेगा तो। <clears throat> ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक उठाते हैं, बहुत खूबसूरत टॉपिक है, एम्पिरिकल फॉर्मूला। खेलना सिखाएंगे इसके साथ, आइए ध्यान समझिएगा। वो डब्बा डब्बा करके सब करते हैं, वो नहीं करूंगा मैं आपको। आओ जे स्टार का कॉन्सेप्ट समझाता हूं। एक सवाल उठाता हूं, ध्यान से समझिएगा। क्वेश्चन है neet 2021 में क्या सवाल आया था, उसको भी करेंगे, वेट कीजिए, बस समझिए। लिखा है in hydrocarbon, in hydrocarbon 80% carbon is present, 80% carbon is present, then find empirical formula. अगर हाइड्रोकार्बन है तो हाइड्रोकार्बन में सिर्फ हाइड्रोजन और कार्बन होंगे, मतलब 80% कार्बन है तो 20% हाइड्रोजन होगा। क्या इतनी बात क्लियर है कि नहीं है? अगर इतनी बात क्लियर है मेरे दोस्त तो आइए लिखते हैं। ऐसे सी लिखूंगा बड़ा सा, ऐसे बड़ा सा एच लिखूंगा। 80% है तो इसके नीचे 80 लिखूंगा, ये 20% है तो इसके नीचे 20 लिखूंगा। इसका एटॉमिक मास 12 होता है तो 12 लिखूंगा और इसका 1 होता है तो 1 लिखूंगा। <coughs> क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <coughs> सॉरी। अब कॉमन आ रहा है तो उड़ा दो, कॉमन आ रहा है 4, तो लिखेंगे सी फोर ट्वेल्व एच वन।
अब नीचे वाले से भाग कर दो, चाहे बारह से गुणा कर दो। तो हमने कहा यार इसको उधर ले जाते हैं, बारह से गुणा करोगे तो ये कट जाएगा, वहां बारह हो जाएगा, ये हो जाएगा सी फोर एच बारह। अपन सेटिंग कर रहे हैं कि यहां एक सिंपलेस्ट रेशियो आना चाहिए। अच्छा, इंपेरिकल फॉर्मूला के बारे में ज्यादा नहीं बताया, बता देता हूं, परेशान मत होइए। तो चार कॉमन ले लोगे तो क्या हो जाएगा, सी एस थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे भाई, सी एस थ्री हो जाएगा। नहीं समझे? एक्चुअली में एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या होता है, simplest ratio of molecular formula. इसको छाप लियो तो आगे बढ़ते हैं। सुनो, अगर कोई मोलिकुलर फॉर्मूला दे रखा है तो उसका एम्पिरिकल फॉर्मूला कैसे निकालते हैं वो भी समझ लो, और क्या कॉमन लेते हैं वो भी समझ लो। पहला मैंने समझाया, अभी आगे और बताता हूं। अगर मैंने सी सिक्स एच सिक्स लिया तो कितने कॉमन आ सकते हैं, छह, तो इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला सी एच हो जाएगा। अगर मैंने H two S O four लिया तो इसमें कोई कॉमन नहीं होगा तो एक लिख देंगे, तो मतलब इसका एम्पिरिकल फॉर्मूला सेम हो जाएगा। ठीक है, अगर मैंने सी टू एच सिक्स लिया तो दो कॉमन आएगा, तो यहां दो लिख देंगे, क्या सी एच थ्री हो जाएगा। अगर मैंने सी टू एच फोर लिया मेरे भाई, तो ध्यान से समझना, सी टू एच फोर का मतलब क्या होता है, क्या दो कॉमन आएगा और क्या यहां पे सी एच टू हो जाएगा एम्पिरिकल फॉर्मूला। तो आपने एक बात नोटिस की कि अगर मोलिकुलर फॉर्मूला लिखना है तो एम्पिरिकल फॉर्मूला इंटू एन करेंगे कि नहीं करेंगे। तुमने कहा चलो एन ना पता हो तो कैसे निकालेंगे, एन निकालेंगे मेरे भाई, ध्यान से समझना कैसे निकालेंगे। देखो इधर लिखेंगे molecular mass of molecular formula upon molecular mass of empirical formula. अगर समझ में ही ना आए तो बड़े में छोटे का भाग कर दो, बड़े में छोटे का भाग कर दो, अपने आप समझ में आ जाएगा। <clears throat> तुमने कहा समझ नहीं पाया, देखो इसका मोलिकुलर मास निकालोगे अठहत्तर आएगा, इसका मोलिकुलर मास निकालोगे तेरह आएगा। अगर एन की वैल्यू निकालना है तो क्या अठहत्तर बटे तेरह कर दें, क्या छह आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? सौम्या कटियार विद इन सेकंड में आंसर है because sir because of star, thank you thank you thank you thank you. Molecular mass molecular mass molecular, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। ठीक है संतोष राजा, ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों को शेयर जरूर कीजिएगा, भूलिएगा मत। <clears throat> ठीक है, चलिए अब एक और सवाल करते हैं। इन हाइड्रोकार्बन, बोर्ड भी हैंग करने लगा, in hydrocarbon 70% carbon is present. बताओ इंपेरिकल फार्मूला बताओ, इंपेरिकल फार्मूला बताओ मेरे भाई, फटाफट बताओ इंपेरिकल फार्मूला क्या होगा। ठीक है, संतोष श्रेया का सी एच थ्री आया है, हर्षित यादव और मोहम्मद हुजैफा सी एच फोर, विकास का सी एच थ्री, तान्या का C H four, Garima Sachan C H four, Shanku C H four, Muskan C H four, Tanya C H four, Saifan C H four, Saumya C H four, Huzaifa C H four, Tanya Sadaf, Pradeep signature, Chandrashekhar, Sunidhi, Mahavir, Anshika, Pradeep, Siddhika, Ayush, Santosh, Tanya, Mahavir, Aryan, सभी का सी एच फोर आ रहा है। <clears throat> बहुत खूबसूरत। रंजीत उपाध्याय सी एच थ्री बोल रहे हैं, देखते हैं। कार्बन लिख दो, हाइड्रोजन लिख दो, कार्बन 75% लिख दो, हाइड्रोजन 25 लिख दो, बटे 12 लिख दो, बटे 1 लिख दो। कार्बन का एटॉमिक मास 12 है तो 12 नीचे लिख दिया, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 है तो 1 लिख दिया। अब 25 कॉमन आ रहा है तो उड़ा दो, यहाँ 3 लिख दो, तो क्या हो जाएगा सी थ्री बारह एच वन। अब नीचे वाली संख्या को हटाना है तो क्या 12 से गुणा कर दें? आपने कहा सर काट सकते हैं, काट दो, जैसा करना वैसा करो, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। तुमने कहा सर काट देता हूं, काट दो, काटने में तो तेज हो ही, फिर भी 4 से गुणा करना पड़ेगा नीचे, तो क्या सी एच फोर हो गया? क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? आ गई? चलिए शेयर करिए गाइस, आप शेयर नहीं करोगे तो मेरा मोटिवेशन कहां से मिलेगा। ठीक है, सवाल उठाया मैंने neet 2021 का, सवाल उठाया मैंने neet 2021 का, और देखते हैं क्या इससे होगा। लिखा था in hydrocarbon, in hydrocarbon 78% carbon is present, Present, then find empirical formula. और ऑप्शन क्या दे रखा था? ऑप्शन लिखना बहुत जरूरी है, नहीं तो दिक्कत होगा। C H, C H two, C H three, C H. ध्यान से समझिएगा, जैसे मैंने पिछला सवाल बताया है टू ऑक्साइड, बेटा ये जो टू ऑक्साइड वाला है बेटा, इसमें परसेंटेज लगा के निकाल लो। पहले मेटल का, मेटल का पहले एटॉमिक मास निकाल लो, अपने आप आ जाएगा। ठीक है, ऑफलाइन आओ पूछो बता देंगे, नहीं तो फिर संपर्क करो और कहीं भी सोशल साइट पे मुझे भेजो तो मैं तुमको बता दिया करूंगा। ठीक है, ठीक है, चलिए, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कार्बन लिखेंगे 78 तो हाइड्रोजन 22 हो जाएगा। अगर कोई ध्यान समझिए, यहां 12 लिखेंगे, यहां 1 लिखेंगे। अगर 22 से 78 डायरेक्ट नहीं कट रहा तो मत काटो ना, क्या दिक्कत है। 12 को 78 से भाग दे दिया तो 6.5 आ गया, एच 22 आ गया। अब तुमको ये और ये सिंपलेस्ट रेशियो निकालना है तो कैसे निकालोगे? अभी तक सिंपलेस्ट रेशियो आ जा रहा था, इसमें नहीं आ रहा है। तो जो छोटा है ना उससे दोनों में भाग कर दो, जो छोटा है उससे दोनों में भाग कर दो। तो कैसे लिखोगे? लिखोगे C six point five, six point five H बाईस डिवाइडेड बाई सिक्स पॉइंट फाइव, और इसको इधर लिख रहा हूं, ध्यान समझना। जैसे ही सेम में सेम का भाग लगाओगे तो सी वन हो जाएगा, एच थ्री पॉइंट थ्री एट हो जाएगा, और इसको जब मैं लिखना चाहूं तो सी एच थ्री लिख सकता हूं क्योंकि ये पॉइंट फाइव से कम, तो थर्ड ऑप्शन होगा। ठीक है, ठीक है Santosh, Ayush, Vasundhara, Priya, mister lion gaming, Ilma, ठीक है। सच में बताओ क्या समझ में आ रहा है? आगे बढ़ते हैं, <clears throat> आइए खूबसूरत सवाल करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन क्या है? In a compound sulphur and phosphorus is present.
having 2.20 ग्राम। एक कंपाउंड है जिसमें फास्फोरस और सल्फर है, उसका मास कितना है? 2.20 ग्राम है। कह रहा है इन कंपाउंड, इन कंपाउंड 1.24 ग्राम। <clears throat> क्या बोला मैंने? 1.24 gram phosphorus is present, then find empirical formula. अब बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर परसेंटेज दे रखा था, भाई मेरे परसेंटेज दे रखा हो या फिर मास दे रखा हो, एटलीस्ट हमें मोल का ही तो रेशियो निकालना है ना। तो अगर मास दे रखा है तो अच्छी बात है, सीधे एटॉमिक मास से हम डिवाइड करके मोल निकाल लेंगे। नहीं समझ में आया? आओ, अगर सल्फर का मास निकालना चाहोगे तो 2.20 क्या 0.96 ग्राम होगा? ठीक है सर। फास्फोरस पता है 1.24 ग्राम है, सल्फर पता चल गया 0.96 ग्राम है। फास्फोरस 31 होता है, सल्फर 32 होता है। जब मैंने इसमें इसका भाग किया तो मुझे पहले से पता चल गया 0.03 आएगा। तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, <clears throat> 0.04 आएगा। और इसमें जब भाग किया तो ये 0.03 आएगा। और जब इसमें मैंने 100 से मल्टीप्लाई किया मेरे भाई तो ये P4S3 आ गया। This is empirical formula. AC गर्मी बहुत तकलीफ है भाई। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और सवाल करते हैं। 4 ग्राम कैल्शियम है, six into ten to the power twenty two atoms आप कार्बन है, प्लस 4.8 ग्राम ऑक्सीजन एटम है। तो इंपेरिकल फॉर्मूला निकालना है आपको, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले लिखूंगा मैं कैल्शियम, फिर कार्बन, फिर ऑक्सीजन। अगर आपको मास दे रखा है तो मोलर मास से भाग कर दो। अगर आपको six into ten to the power twenty two atom दे रखा है, एक्चुअल में हम मोल का ही तो रेशियो ले रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया राजवर्धन शशांक। तो अगर एटम दे रखा है तो नंबर दे रखा है तो नंबर से भाग करेंगे ना, तो six into ten to the power twenty three, और ये फोर पॉइंट एट ग्राम दे रखा है तो सिक्सटीन से भाग कर दिया। तो जब मैंने इसमें भाग किया तो ये जीरो पॉइंट वन आया, कार्बन भी जीरो पॉइंट वन आया, ऑक्सीजन जीरो पॉइंट थ्री आया, और जब मैंने इसमें दस का गुणा कर दिया सब में तो सी ए सी ओ थ्री हो गया। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? वाह क्या सीन है। नहीं नहीं क्लास चलेगी, आप परेशान मत हो। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर मैं बात करूं, ध्यान से समझिएगा, अगर मैं बात करूं तो मैंने स्टार्टिंग में, अ, लगभग सारे सारे बेसिक पढ़ा दिए हैं। अब मैं स्टाइकियोमेट्री की तरफ बढ़ूंगा, क्योंकि वन शॉट है तो बढ़ूंगा स्टाइकियोमेट्री। स्टीसियोमेट्री भी बोलते हैं कुछ लोग, प्रोनाउंसिएशन अपने अपने हिसाब से कर लीजिएगा। अगर मैंने कोई रिएक्शन ए लिखा और इसको बी लिखा तो लेफ्ट हैंड साइड वाले को मैं रिएक्टेंट बोलूंगा। एकदम जीरो से, जिसने दुनिया में कभी स्टाइकियोमेट्री सीखी ही नहीं है, वादा है अगर आप बीस मिनट मेरे साथ जुड़ते हो तो सीख के जाओगे। नजरें सिर्फ स्क्रीन पर रखिएगा। इसे हम प्रोडक्ट कहेंगे। अगर मैंने कोई रिएक्शन लिखा two A plus three B gives four C plus five D, और मैं कह रहा हूं कि ये बैलेंस रिएक्शन है। कैसी रिएक्शन है? बैलेंस रिएक्शन है मेरे भाई, तो ध्यान से समझना। किसी भी बैलेंस रिएक्शन में रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के सामने के जो कोएफिशिएंट नंबर लिखे होते हैं उसे हम एक नया नाम देते हैं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, जिसे हम रस समीकरण मिति गुणांक कहते हैं। क्या कहते हैं? रस समीकरण मिति गुणांक कहते हैं हिंदी में। इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट। अगर मैं आपसे कहूं कि स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऑफ ए, तो क्या जवाब दोगे? दो। आएगा अहसब हसन आएगा, आकाश तिवारी, हाँ हाँ बिल्कुल आकाश तिवारी होगा, अवेलेबल होगा। अगर मैं कहूं स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट ऑफ बी, तो तीन बोलोगे, दो तीन चार पांच। समझ में आया? आया कि नहीं आया? थोड़ा बहुत आया। सारा खेल स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का है, बाद में ना पूछिएगा कि सर ये कैसे लिख रहे हो, सर ये कैसे हो रहा है।
मैं आपको स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का डायरेक्ट फॉर्मूला बता सकता हूं, लेकिन वो फिर रटने वाली जैसी बात होगी, फिर वो फील नहीं आएगा जो मेरे साथ आता है। अच्छी वाली फीलिंग की बात कर रहा हूं। आइए शुरू करते हैं। <clears throat> अगर मैंने लिखा ए गिव्स बी, मैंने लिखा ए गिव्स टू बी, सारे बैलेंस रिएक्शन हैं, ए गिव्स थ्री बी और मैंने लिखा टू ए गिव्स बी। ध्यान समझिएगा, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक है, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक है। अगर कोई रिएक्टेंट प्रोडक्ट रिएक्ट करके बन रहे हैं या मिल रहे हैं तो हमेशा उनका जो मोल का रेशियो होता है वो उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट पे डिपेंड करता है। मतलब जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का रेशियो होगा वही उनका मोल का रेशियो होगा रिएक्टेंट करने के लिए, रिएक्ट करने के लिए। तो एक मोल ए मैंने कहां से लिखा, यहां से लिखा। एक मोल ए प्रोड्यूस करेगा एक मोल बी, कहां से लिखा, यहां से लिखा। यहां पे एक है, यहां पे दो है, बैलेंस रिएक्शन है। मैं लिखूंगा कि एक मोल ए प्रोड्यूस करेगा, दो दिया है तो दो mole B. Are you getting my point? क्या बात, कितना खूबसूरत। एक बच्चे ने बोला कि सर एक मोल की जगह अगर पांच मोल ए हो जाए तो एक मोल से दो मोल बन रहा है तो पांच मोल से दस मोल बनेगा कि नहीं बनेगा मेरे भाई? ठीक है, इसका एक है तो मैं लिखूंगा कि एक मोल ए प्रोड्यूस करेगा तीन मोल बी को, तो पांच मोल ए प्रोड्यूस करेगा पंद्रह मोल बी को। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? ठीक है, अगर किसी ने कहा नहीं भैया मैं तो दस मोल ए का लूंगा तो ये तीस मोल बी बनाएगा। Are you getting my point और नॉट? क्या बात, क्या बात। <clears throat> ठीक है, ठीक है, ऐसा हसन, बहुत अच्छा लगा कि आपको समझ में आया, ध्यान समझना। इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट दो है तो मैं लिखूंगा कि दो मोल ए प्रोड्यूस करेगा एक मोल बी को। नहीं समझे? हम्म, नहीं समझ में आया? हाँ, तो एक मोल ए क्या आधा मोल बी प्रोड्यूस करेगा कि नहीं करेगा? क्या बात, क्या बात, क्या बात, बहुत खूबसूरत। तो पांच मोल ए क्या पांच बटे दो मोल बी प्रोड्यूस करेगा कि नहीं करेगा? करेगा।
ठीक है, दोस्तों को शेयर करिए, <clears throat> आगे पहुंचाइए। ठीक है, अगर हमने लिखा भाई मेरे समझना A gives two B plus three C, और मैंने लिखा A gives to B, sorry इधर लिखना था, A plus two B gives three C plus four D, और मैंने लिखा two A gives, two A gives, two A gives B plus three C. ध्यान समझ रहा कैसे आपस में रिएक्ट करते हैं, इसको फील करो, रटना मना है। आइए, इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक है तो मैं लिखूंगा कि एक मोल ए प्रोड्यूस करता है दो मोल बी को। आपने कहा बिल्कुल सही बात है सर। तो इसी हिसाब से क्या तीन मोल सी बनाएगा कि नहीं बनाएगा? बिल्कुल बनाएगा सर। अगर मैं दो मोल ए ले लूं तो क्या चार मोल बी और छह मोल सी बनेगा कि नहीं बनेगा? यस सर, नो सर तो बोलिए। आपने कहा सर अगर मैं दस मोल ए ले लूं तो क्या बीस मोल बी बनेगा, तीस मोल सी बनेगा कि नहीं बनेगा? मैंने कहा हाँ यार बनना तो चाहिए, रेशियो तो यही है, बनेगा कि नहीं बनेगा? अगर वीडियो पसंद आएगा, जितने लोग देख रहे हैं शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर कहीं भी शेयर करते हैं तो आप मुझे टैग जरूर कीजिएगा, पता चल जाएगा ढूंढोगे तो। ठीक है, केमिस्ट्री विद जे स्टार। आइए, अगर मैंने इसका लिखा कि एक मोल इसके दो मोल से रिएक्ट करेगा तो इसका तीन मोल बनेगा और इसका चार मोल बनेगा। इसका मतलब ये रिएक्ट किसके हिसाब से कर रहे हैं? अपने स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के हिसाब से। तो अगर मैं इसका दो मोल ले लूं तो इसका चार मोल रिएक्ट करेगा इसके छह मोल से और इसके आठ मोल बनेंगे। ए और बी आपस में रिएक्ट करेंगे, सी और डी बनेगा। रिएक्टेंट रिएक्ट करेंगे, सी और डी बनेंगे। नहीं समझ पा रहे हैं। इनका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट वन था, ये टू था, ये थ्री था, ये फोर था। तो इसी के हिसाब से मैंने पहली लाइन लिखी है कि इसका एक मोल इसके दो मोल से रिएक्ट करेगा, इसका तीन मोल बनेगा, इसका चार मोल बनेगा। Are you getting my point? ठीक है, <clears throat> आइए, <coughs> सॉरी, तो पहली लाइन लिखूंगा कि इसका दो मोल, इसका एक मोल, इसका तीन मोल, यानी कि अगर ए का एक मोल निकाल लेंगे तो इसका आधा मोल, इसका तीन बटा दो मोल, और अगर इसका पांच मोल ले लूं मैं तो पांच बटे दो मोल, पंद्रह बटे दो मोल। क्या इतना समझ में आया कि नहीं आया? कोई दिक्कत तो नहीं इसमें? हेलो हेलो, वॉइस क्लियर है? हेलो हेलो, वॉइस क्लियर है कि नहीं? ठीक है, ओके, आइए फिर शुरू करते हैं। ध्यान समझिएगा। अगर मैंने एक रिएक्शन लिखी कैल्शियम कार्बोनेट, सिलसिला शुरू करते हैं सवालों का। अगर मैंने कहा कि इसका एक मोल है तो ये कितने बनेंगे, ये कितने बनेंगे, तो आपका जवाब होना चाहिए बिना सोचे समझे कि भैया ये बैलेंस रिएक्शन है, मैं बोल रहा हूं है। तो <clears throat> अगर ये बैलेंस रिएक्शन है तो इसका मतलब <clears throat> इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक है, इसका भी एक है, तो क्या ये भी एक मोल बनेगा, ये भी एक मोल बनेगा? ठीक है सर। अगर मैंने कैल्शियम कार्बोनेट का मैंने लिया कैल्शियम ऑक्साइड प्लस CO2 और मैंने बोला कि इसका मैंने दो मोल लिया है, तो ये कितने मोल बनेंगे? तो एक मोल से एक मोल बन रहा था, तो दो मोल से दो मोल बनेंगे कि नहीं बनेंगे? चलिए एक सवाल आपसे, calcium carbonate calcium oxide plus CO2 बना रहा है, ठीक है, मैंने इसका 50 ग्राम लिया, तो आपको बताना है कि ये दोनों कितने बनेंगे। चलिए एक सवाल करके दिखाइए, फिर मैं लेबल दूंगा सवाल का। ठीक है, ओहो, बताइए, करके दिखाइए।
आप लोगों को तो पता ही है जुकाम से ग्रसित हूँ, गले में प्रॉब्लम है, तो <clears throat> अन्यथा मत लीजिएगा, सभी को होता है। <clears throat> फिर भी मैं चार घंटे से पढ़ा रहा हूँ। <clears throat> एक लड़का मिल गया, अक्षरा राजवंशी, बस आप ही के लिए सवाल था। अक्षरा राजवंशी ने लिखा पचास ग्राम पचास ग्राम, तुम भूल गए कि मेरे स्टूडेंट हो। कुछ भी दिया हो, कुछ भी पूछे, सबसे पहले क्या निकालोगे? मोल, और फिर बात करोगे मोल से मोल। पचास बटे सौ करोगे तो क्या पॉइंट फाइव मोल आएगा ना मेरे भाई? अगर ये पॉइंट फाइव मोल आया है तो ये भी तो पॉइंट फाइव मोल बनेगा ना, और ये भी तो पॉइंट फाइव मोल बनेगा ना। नहीं समझे? नहीं समझ में आया? पहले मोल निकालना है, फिर मोल से मोल का रेशियो निकालना है। भाई साहब एक से एक बन रहा है, मतलब जो भी लोगे उतना ही बनेगा। अगर एक रुपए में एक केला मिल रहा है तो सौ रुपए ले जाओगे सौ केला मिलेगा, पचास ले जाओगे पचास मिलेगा, आधा रुपया ले जाओगे तो आधा केला मिलेगा। अब वो अलग बात है कि वो ना दे, उसकी मर्जी नहीं है तो। तान्या ने बहुत खूबसूरत जवाब दिया कि सर पॉइंट फाइव मोल आया है तो पॉइंट फाइव इंटू फिफ्टी सिक्स ग्राम कर दो, क्योंकि कैल्शियम ऑक्साइड का मोलर मास फिफ्टी सिक्स होता है, तो ये अट्ठाईस ग्राम बन जाएगा। <clears throat> इसी प्रकार ध्यान समझिएगा, इसी प्रकार अगर इसका भी जीरो पॉइंट फाइव मोल है, सीओ टू का मोलर मास चौवालीस ग्राम होता है, तो क्या ये भी बाईस ग्राम बनेगा कि नहीं बनेगा? नहीं समझ में आया? नहीं समझ में आया? आया कि नहीं आया समझ में? क्या बात। एक सवाल है आप लोगों के लिए, कैल्शियम कार्बोनेट है, कैल्शियम ऑक्साइड है, CO2 है, मोलर मास इसका सौ है, इसका फिफ्टी सिक्स है, इसका फोर्टी फोर मैं बता दे रहा हूं। मैंने इसका चार सौ ग्राम लिया है, इन दोनों का मास बताओ।
पहला स्टेप क्या करना है मेरे भाई? मोल निकालना है, मोल से मोल निकालना है। अगर मोल आ गया है, अब पूछो क्या चाहिए तुम्हें। मास पूछे तो मोल में मोलर मास का गुणा कर देना। वॉल्यूम पूछे, ध्यान रहे कि गैस होना चाहिए तो क्या कर देना, 22.4 से गुणा कर देना। अगर मॉलिक्यूल पूछे तो ध्यान रहे मॉलिक्यूल के लिए मॉलिक्यूल निकालना बहुत आसान है, बस मोल पता हो उसमें एन ए से मल्टीप्लाई कर देंगे। बहुत कूल माइंड से, ठीक है। चल <clears throat> आ चुका है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सिग्नेचर लव। मेरी एनर्जी लेवल ऐसे ही रहेगी मरते दम तक, बस आप लोगों का प्यार और आशीर्वाद बना रहे। चलिए चलिए बस दोस्तों को शेयर करके जाइएगा, और जिन्होंने सेशन नहीं लाइक किया है लाइक कर दीजिएगा। चलिए आइए दिखाते हैं, आइए इधर देखिए। सबसे पहले 400 में 100 का भाग करेंगे तो 4 मोल आएगा। एक मोल से एक मोल बनता है मेरे भाई, तो 4 मोल से 4 मोल बनाने में कोई तकलीफ तो नहीं होनी चाहिए? नहीं सर। अगर 4 मोल आ गया है, आपको मास निकालना है तो 4 गुणे छप्पन ग्राम कर देंगे, 4 गुणे छप्पन ग्राम कर देंगे तो क्या 224 ग्राम आ जाएगा? बहुत खूबसूरत सर। अगर इसका 4 मोल आ गया है तो 4 गुणे चौवालीस ग्राम कर देंगे तो मेरे भाई क्या <clears throat> 176 ग्राम आ जाएगा? गुणा भाग कर लेना, चार चौक सोलह, चार चौक सोलह, एक सौ साठ सोलह, एक सौ छिहत्तर ग्राम। किसी बच्चे ने कहा नहीं ये गैस है, ये सॉलिड है, ये सॉलिड है, मेरा मन है आज, मेरा मन है आज गैस में वॉल्यूम बताने का। तो हमने कहा ठीक है बताओ। तो अगर किसी का मोल पता है वॉल्यूम बताने के लिए मेरे भाई, क्या 22.4 से गुणा कर दे तो काम हो जाएगा? तुमने कहा क्या खूबसूरत बात बताई आपने, 4 में 22.4 का गुणा कर दें और लिख दें एट एस टी पी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और ये 89.6 लीटर हो जाएगा एट एस टी पी। अगर आपको ये लेवल समझ में आया हो तो मैं लेवल बढ़ाऊं, इजाजत है मेरे साथ? क्या लेवल को बढ़ाया जाए आगे? अब की बार तो दो क्वेश्चन आए थे, आदि शनि neet 2022 में mole concept से दो क्वेश्चन आए थे और दोनों हो जाते। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं।
ध्यान से समझिएगा, अगर ए से बी दे रखा है 50%, तो इसका मतलब क्या है? 50% देने का मतलब हो सकता है कि रिएक्शन 50% हो रही हो, या फिर 50% प्योर हो ए। बात समझ में आ रही है? दोनों मतलब होता है। अगर ए गिव्स बी है और ये 25% है तो क्या मतलब है इसका? अगर ए गिव्स टू बी है और ये 50% है तो क्या है मतलब इसका? अगर ए गिव्स टू बी है और ये 25% है तो क्या मतलब है इसका? अगर ए गिव्स थ्री बी है, ये 50% है तो क्या मतलब इसका? अगर टू ए गिव्स बी है और ये 50% है तो क्या मतलब है इसका? आइए नजरें स्क्रीन पे रखिएगा। चलिए, बहुत अच्छा लग रहा है कि आप लोग प्यार सपोर्ट बनाए हुए हैं, लोगों को शेयर करिएगा <clears throat> ताकि सारे बच्चे आ जाएं यहाँ पे। चलो, आप कहेंगे बार बार सर आप डिस्टर्ब करते हो, शेयर के लिए बोल रहे हो ऐसा वैसा। हम पैसा नहीं मांग रहे ना आपसे, हमें सिर्फ चाहिए तो आपसे आपका सिलेक्शन, दूसरा कुछ चाहिए तो अप्रिशिएशन। अगर मैं कितना भी अच्छा दे लूं, इतना भी अच्छा मेहनत कर लूं, अगर लोगों तक नहीं पहुंचेगा तो अप्रिशिएशन नहीं मिलेगा। तो इसलिए मैक्सिमम लोगों तक पहुंचना बहुत जरूरी है। बाकी तो आप मेरी भावनाओं को समझ रहे होंगे। काम ऐसा करिए कि लोग याद रखें, और मैं उसी को कोश-, करने की कोशिश कर रहा हूं। आइए, अगर मैं इसका एक मोल लूंगा तो इसका एक मोल बनना चाहिए था जब ये 100% होता, 50% है तो क्या 0.5 मोल आधा बनेगा? अरे 50% मतलब आधा बनेगा ना भाई। नहीं समझ आया? हम्म, जुकाम में तो और नाक में एक अजीब सी खुजली होने लगती है, लगता है बस छींक आने वाली है। मैं छींकूंगा नहीं, परेशान मत होइए। अगर मैं इसका एक मोल ले लूं तो क्या इसका एक मोल बनना चाहिए था, लेकिन 25% बनेगा और एक मोल का 25% 0.25 मोल होगा। तो हमने कहा ठीक है, ठीक है। अगर इसका एक मोल दिया है तो इसका दो मोल बनना चाहिए था, लेकिन 50% बनेगा तो 50% दो मोल का एक मोल होता है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <coughs> अगर मैं इसका एक मोल दे दूं तो इसका दो मोल बनना चाहिए था, लेकिन दो मोल का 25 परसेंट आप निकालोगे मेरे भाई, दो मोल का 25 परसेंट निकालोगे तो पॉइंट फाइव मोल बनेगा। चलिए बताइए, इसका एक मोल है तो कितना बनेगा और इसका एक मोल है तो कितना बनेगा? <clears throat> बताइए, फटाक से बताइए। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, बहुत खूबसूरत। असब, बीरेन, सौरभ, सृष्टि, राजवर्धन, <clears throat> क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, क्या बात, बहुत शानदार। ठीक है, आर्यन, सुयश, मोहम्मद, सैफान, अंजुल, ठीक है, ठीक है, बीपी सिंह, रंजीत उपाध्याय, ठीक है, मिस्टर लायन गेमिंग। बेटा आप लोग तो घर पे हो ना, बहुत सारी चीज़ें खा पी सकते हो। मैं अगर खा लूँगा तो मैं पढ़ा नहीं पाऊँगा। मैं सुबह से सिर्फ ब्रश किया हूँ और मैंने दो तीन बिस्किट खाई है, केला रखा हुआ है लेकिन केला खाऊँगा नहीं, गलती से मंगा लिया था, जुकाम है, और बस पानी पानी पिया है, और वो भी पिया है जो आप सोच रहे हैं। <laughs> कोई गंदी बात नहीं होगी। आइए <clears throat> कर लेना। एक मोल है तो तीन मोल बनना चाहिए था, डेढ़ मोल बनेगा। मैच किया? कमेंट बॉक्स में हाथ उठा दीजिएगा। ब्रेक ना ना, अभी ब्रेक नहीं देंगे, अभी ब्रेक नहीं देंगे, <clears throat> परेशान मत होइए। दो मोल है तो एक मोल बनना चाहिए था, एक मोल से आधा मोल बनना चाहिए था, आधा का मतलब 0.25 मोल बनेगा। 50% हटा दोगे तो भी एक मोल से आधा बनना चाहिए था, आधे का आधा point five, point two five mole बनेगा। ठीक है, लगातार चार घंटे से बोल रहा हूं तो थोड़ा सा दिक्कत हो ही जाता है, लेकिन एनर्जी मेंटेन रहेगी। गम मिटा रहे हो? हाँ गम ही मिटा रहा हूं। आओ देखो, अगर मैं कैल्शियम कार्बोनेट ले लूं मेरे भाई तो कैल्शियम ऑक्साइड प्लस CO2 बनेगा। ठीक है, मैं इसको 100 ग्राम ले लेता हूं, 50%। आंसर बताओ जरा क्या होगा।
दूसरा सवाल लिख लेता हूं, calcium carbonate, calcium oxide plus CO2, इसका भी मैं 100 ग्राम ले ले रहा हूं, 25%। मास बताओ कितना बना। Calcium carbonate, calcium oxide plus CO2, इसका मैं 50 ग्राम ले ले रहा हूं और रिएक्शन 50% है, तो कितना बनेगा? Calcium carbonate, calcium oxide plus CO2, यहां समझिएगा, इसको मैं 25% ले ले रहा हूं और इसको 50 ग्राम ले ले रहा हूं, तो बताइए कितना बनेगा। प्रदीप, सौम्या, इल्मा, सदा, future doctor, Vasundhara, mister lion, Munita, Mohammad Huzaifa, ठीक है, सुए, आयुष प्रजापति, श्रेया सिंह, बहुत सारे लोगों का सही जवाब आया। पावनी गुप्ता, अहसब खान, ठीक है, मिथिलेश, बहुत बहुत शुक्रिया मिथिलेश, अंशिका, सौरभ, अमृता, सौम्या कटियार, ठीक है। <clears throat> लोग कम हैं लेकिन जज्बा वही है। आइए, 100 ग्राम का मतलब एक मोल हो गया है। तुमने कहा सर कैसे पता आपको? वो टाइम चला गया जब फार्मूला लगा के निकालेंगे। अब तो हम स्मार्ट हो गए हैं ना, इतने देर से पढ़ रहे हैं तो स्मार्ट हो गए कि नहीं हो गए हैं? मेरा हक भी है कहने का दोस्त, हक है कि नहीं है कि आप डायरेक्ट निकाल लो, इतनी देर से मैं पढ़ा रहा हूं बिल्कुल। तो एक मोल से एक मोल बनेगा, ये भी एक मोल बनेगा। एक मोल मतलब वन इंटू फिफ्टी सिक्स ग्राम बनेगा, वन इंटू फोर्टी फोर ग्राम बनेगा, ठीक है, ठीक है। तब जब ये 100% होता, ओहो ये तो 50% दिया है ना भाई, तो तुमने कहा अरे सर क्या करेंगे, तुम मत लिखो, मैं तो समझाने के लिए लिख रहा हूं। मैंने कहा ये जो सोच रहे हो ये तो नहीं बनेगा, तो क्या बनेगा? क्या ये 0.5 मोल बनेगा? क्या ये 0.5 मोल बनेगा? वेरी गुड। अगर ये 0.5 मोल बन रहा है तो क्या 0.5 इंटू फिफ्टी सिक्स ग्राम बनेगा? क्या 0.5 इंटू फोर्टी फोर ग्राम बनेगा? क्या 28 ग्राम बनेगा मेरे भाई? क्या 22 ग्राम बनेगा मेरे भाई? <laughs> नहीं समझ में आ रहा है। आप घर पे बैठ के नहीं पढ़ पा रहे हो, सोचो मैं पढ़ा रहा हूं, वो भी खड़ा होके फर्श पे, गद्दा नहीं लगवाया हूं नीचे।
समझ रहे हैं मेरी बात? मेहनत करिए, तपाइए। इसीलिए मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ कहता हूं कि मेरा फ्यूचर बहुत ब्राइट होने वाला है, क्योंकि मैं अपने काम को बहुत लगन से करता हूं। आप भी जिस दिन करोगे एम्स जाओगे, याद रखना मेरी बात। 100 ग्राम का मतलब एक मोल है और एक मोल का 25% क्या 0.25 मोल बनेगा? 0.25 मोल बनेगा मेरे भाई। अगर आपको मास निकालना है तो 0.25 इंटू 56 ग्राम होता है इसका मोलर मास, और इसका 0.25 में CO2 का 44 ग्राम होता है। गुणा करोगे तो क्या ये 14 ग्राम आएगा, और इसमें गुणा करोगे तो क्या ये 11 ग्राम आएगा? <clears throat> क्या इतनी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, बताइए। अगर सब लोग चले जाओगे बेटा तो क्लास फिर दोबारा नहीं होगी, ये बात समझ लेना। <clears throat> 50 ग्राम है तो 0.5 मोल होगा। कुछ लोग दूसरा भी पढ़ने चले गए होंगे इधर उधर। <clears throat> आओ, 0.5 मोल का 50% क्या 0.25 मोल हो जाएगा, उसका भी आधा। तुमने कहा बिल्कुल सही, 0.25 मोल हो जाएगा। और 0.25 मोल का मतलब क्या 56 ग्राम मल्टीप्लाई कर दें तो 28 की जगह क्या ये 14 ग्राम हो जाएगा? बिल्कुल। क्या ये भी 0.25 इंटू 44 ग्राम लिख दें तो क्या ये भी 11 ग्राम हो जाएगा? अगर सब लोग चले जाएंगे तो अगली क्लास नहीं होगी, मैं पहले बता दे रहा हूं। <coughs> फिर आप बाद में ना कहिएगा सर आप पढ़ाते नहीं हो। मैं पढ़ाऊंगा तभी जब व्यूअर्स रहेंगे, जब मुझे पसंद करेंगे। अगर आप मुझे पसंद नहीं करोगे तो मैं फिर आके टाइम पास क्यों करूंगा, ऑफलाइन में खुद ही इतना व्यस्त रहता हूं। 50 ग्राम क्या 0.5 मोल हो जाएगा? तुमने कहा हाँ सर, 50 बटे 100 करोगे सर 0.5 आएगा। 0.5 का 25% यानी कि 1/4, तो क्या 0.5 बाई 4 इतना मोल हो जाएगा? अरे 25% का मतलब 1/4 से गुणा कर दो, ठीक है, 4 से भाग करो, बात एक ही है। क्या ये भी 0.5 बाई 4 मोल हो जाएगा? और जब इनमें गुणा करोगे 56 ग्राम से तो ग्राम आ जाएगा, 44 ग्राम से करोगे तो CO2 आ जाएगा। <clears throat> क्या मेरी बात समझ में आई?
ठीक है अंजलि मिश्रा जी, जाने दीजिए, <laughs> आइएगा तो मेरे पास ही 180 के लिए। चलिए फिलहाल कोई बात नहीं, छोड़िए, ठीक है आइए। एक खूबसूरत कॉन्सेप्ट है लिमिटिंग रिएजेंट। जो बच्चे ऑफलाइन पढ़े होंगे मैं उनको बाराती वाला कॉन्सेप्ट देके समझाता हूं। हाँ, थोड़ी मजाक में कर, कम करता हूं, मैं बहुत सीरियसली पढ़ा रहा हूं, इसलिए <clears throat> कि लोग जो मनोरंजन होता है उसको गलत लेते हैं। देखो, अगर मैं बीच-बीच में मजाक नहीं करूंगा तो दिक्कत होती है, लेकिन फिर भी मैंने बिल्कुल मजाक नहीं की, कोई गंदी बात नहीं की, सिर्फ पढ़ाई पे फोकस किया। अब आगे भी करके देख लेंगे दोनों तरीके से। ठीक है, शर्ट जीन्स, ठीक है। आइए लिमिटिंग रिएजेंट पढ़ने से पहले हम एक कहानी सुनते हैं। आप बारात तो गए ही होंगे, बारात में ढेर सारे बाराती होते हैं, तो देखा होगा अक्सर बारातियों को एक ही टाइप का कपड़ा पहना देते हैं, जैसे बेटर हो गए, या फिर ऐसा मान लो कि दूल्हे वाले परिवार का सब एक हो गए, दुल्हन वाले का अलग हो गए, भैया फूफा वाले अलग हो गए, ऐसा कुछ करके। तो मान लो मुझे बाराती तैयार करने हैं, पैंट है मेरे पास 50, शर्ट है मेरे पास 150। अगर मुझे बाराती तैयार करने हैं तो 50 तैयार होंगे, चाहे 150 तैयार होंगे, बीच वाला तो कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर आप 150 तैयार करोगे तो रिस्क है, कुत्ते भी दौड़ा सकते हैं, क्योंकि अगर किसी बारात में आप सिर्फ शर्ट पहन के चले जाओगे तो फिर खतरा बना रहेगा, कुत्ते कहीं और भी अटैक कर सकते हैं। तो इसीलिए अच्छी बात यह होगी कि बाराती हम 50 तैयार करें, ताकि पैंट भी पहन के जाए, शर्ट भी पहन के जाए। तो कहने का तात्पर्य क्या था मेरे भाई, कि जो लिमिटिंग अमाउंट में होगा, जो कम अमाउंट में होगा, वही डिसाइड करेगा कि प्रोडक्ट कितना बनेगा। प्रोडक्ट इन द सेंस बाराती। अगर हम 50 पैंट ले रहे हैं तो 50 शर्ट अपने पास आराम से हो जाएगा, यानी कि 50 बाराती तैयार होंगे अपने पास। ध्यान से समझिएगा, 50 बाराती तैयार होंगे तो डिसाइड कौन कर रहा है, पैंट या शर्ट? सर दोनों गए तेल लेने, डिसाइड वो कर रहा है जिसका अमाउंट कम है।
जिसका अमाउंट कम है वही डिसाइड करेगा कि प्रोडक्ट कितना बनेगा। और कंट्रोल किसका होगा? जिसका अमाउंट कम होगा। क्या इसमें पैंट का कंट्रोल है कि नहीं है शर्ट पे? पैंट ही कह रहा है कि 50 शर्ट लाओ। मतलब लिमिटिंग रिएजेंट के कई फायदे हैं, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपको लिमिटिंग रिएजेंट पता चल गया है तो जो लिमिटिंग रिएजेंट होगा वो खत्म हो जाएगा। देखो शर्ट खत्म, पैंट खत्म हो गया। हाँ, जो लिमिटिंग रिएजेंट है वही डिसाइड करेगा कि प्रोडक्ट कितना बनेगा, और जो लिमिटिंग रिएजेंट है वही डिसाइड करेगा कि दूसरा वाला रिएजेंट जो है उससे कितना रिएक्ट करेगा। भेजे में घुसी बात? नहीं घुसी? Are you getting my point और नॉट? कोई बात नहीं मिस्टर लाइन गेमिंग, ठीक है, अपना अपना व्यवहार है, करने दीजिए। अब मैं इस कहानी को एंड करता हूं। बच्चे पूछते हैं कि सर आपने स्टोइकियोमेट्री पढ़ाया, फिर लिमिटिंग रिएजेंट क्यों पढ़ा रहे हो, क्या जरूरत है इसकी, क्यों पढ़ा रहे हो? तो सुनना जरा, जब दो रिएजेंट के बारे में देगा, जब दो रिएजेंट के बारे में देगा तब लगाएंगे। अगर अभी तक आपने ध्यान दिया हो मेरे दोस्त, तो मैंने, मैंने अभी तक सिर्फ एक ही रिएजेंट के बारे में दिया था। क्या लिखा है सीएम ने, क्या लिख दिया ऐसा? ब्लॉग मारते हैं, क्या लिख दिया इसने ऐसा? शिवम <laughs> बेटा सोच तो लेता क्या बोल रहा है। आर्मी है हमारे पास, वो तेरा हिसाब किताब उसी चैट बॉक्स में कर देंगे, फिलहाल छोड़िए आइए। अगर मेरे पास, ध्यान से समझना, A plus two B गिव्स कोई भी प्रोडक्ट हो, प्रोडक्ट्स के बारे में कोई लेना देना नहीं है। मैंने बोला कि इसका दो मोल है, इसका भी दो मोल है, तो प्रोडक्ट कितना बनेगा? अगर एक से ज्यादा रिएजेंट के बारे में जानकारी दूंगा, ध्यान समझना, अगर एक से ज्यादा रिएजेंट के बारे में जानकारी दूंगा तो सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट चेक करना पड़ेगा। सबसे पहले लिमिटिंग रिएजेंट चेक करना पड़ेगा। उसके लिए हम क्या लिखेंगे? रेशियो। ध्यान सुनना, उसके लिए क्या लिखेंगे मेरे दोस्त? रेशियो लिखेंगे। और रेशियो कैसे निकालते हैं मेरे भाई, जरा ध्यान से समझना। Given mole upon stoichiometric coefficient, क्या बोला मैंने? Given mole upon stoichiometric coefficient. तो टू बाई वन करके, टू बाई टू करके, अब जो रेशियो लोवेस्ट होगा, this is two, this is one, क्या ये रेशियो लोवेस्ट रेशियो है? हाँ सर, बिल्कुल है सर। अगर ये रेशियो लोवेस्ट रेशियो है तो यही एलआर है। एलआर बोले तो यही लिमिटिंग रिएजेंट है। क्या है? लिमिटिंग रिएजेंट है। तुमने कहा इससे क्या फायदा होगा? इसका मतलब इस रिएक्शन में बी हंड्रेड परसेंट कंज्यूम हो जाएगा, ए बचेगा। ए क्या होगा? बचेगा। तो ए को हम बोलेंगे एक्सेस ऑफ रिएजेंट, और बी ही डिसाइड करेगा कि ए कितना रिएक्ट करेगा, और बी ही डिसाइड करेगा कि प्रोडक्ट कितना बनेगा। क्या ये बातें समझ में आई आपको? कमेंट करके बताइए। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> चले, मैंने लिखा A plus two B gives product, मैंने लिखा two A plus three B gives product. <clears throat> अभी हम एल आर निकाल रहे हैं, ठीक? क्या निकालेंगे? एल आर। ठीक है, ठीक है सुयस, ठीक है सृष्टि, ठीक है, ठीक है, ठीक है चंद्रशेखर, रंजीत, कविंद्र, ठीक है। आइए ध्यान से, अगर <clears throat> ध्यान से देखिएगा, अगर मैं बोल दूं कि इसका दो मोल है, इसका मोल है चार, और मैं बोल दूं इसका चार मोल है, इसका मोल है आठ, तो सबसे पहले हम निकालेंगे रेशियो, दो बटे एक करेंगे, चार बटे दो करेंगे। इत्तेफाकन दो इसका भी आ रहा है, इत्तेफाकन दो इसका भी आ रहा है। अगर रेशियो सेम हो गया मेरे भाई, इसका मतलब पचास पैंट है, पचास शर्ट है। नहीं समझे? पचास पैंट है, पचास शर्ट है, <clears throat> मतलब कोई एलआर <clears throat> नहीं होगा, मतलब कोई भी एलआर नहीं होगा। लिखेंगे चार बटे दो, आठ बटे तीन, ये दो आएगा, ये टू पॉइंट समथिंग आएगा, टू पॉइंट सिक्स सिक्स आएगा, I think, I don't know कितना आएगा, हाँ टू पॉइंट सिक्स सिक्स आएगा। क्या ये लोवेस्ट रेशियो है? तो क्या ए एल आर का काम करेगा कि नहीं करेगा? क्या इतनी बात समझ में आ रही है दोस्तों? क्या स्टाइकियोमेट्री, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया कविंद्र, कोशिश यही है, लेकिन बादशाह मैं कब होऊँगा, ध्यान से समझिएगा, बादशाह कब होऊँगा? जब आप इक्के होंगे। बात समझ गए? मैं हमेशा नीचे रहूँगा, आप जब ऊपर जाओगे तभी मैं ऊपर जा पाऊँगा, ध्यान रखिएगा। आप इक्के बनिए ताश के, समझ गए कि नहीं समझ गए? इक्का सबसे ऊपर होता है, मैं बादशाह अपने आप बन जाऊँगा अगर आप इक्के बनोगे तो। बाकी आप समझ गए होगे क्या करना है। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैंने two A plus B NCERT में क्वेश्चन देखिएगा लिमिटिंग रिएजेंट के बारे में, तो ऐसे खूबसूरत खूबसूरत सवाल दे रखा है, मैं उसी को थोड़ा सा निपटाता हूँ। A two plus two B two gives product. जैसे मोल है वैसे वॉल्यूम ले सकते हैं, जैसे मोल है वैसे मॉलिक्यूल ले सकते हैं, वैसे एटम ले सकते हैं। बस ध्यान रहे मॉलिक्यूल के लिए मॉलिक्यूल लेंगे, एटम के लिए एटम लेंगे। चलिए, मैंने लिखा इसके सौ एटम, एनसीईआरटी के सवाल में से मैंने मॉडिफाई किया है। इसका भी लिखा मैंने सौ एटम, ठीक है। मैंने इसका लिखा पचास मॉलिक्यूल, इसका मैंने लिखा दो सौ मॉलिक्यूल। ध्यान से समझिए, एटम में डायरेक्ट भाग कर दो, जैसे मोल में भाग करते थे वैसे इसमें भाग कर दो, सौ बटे दो, क्या पचास रेशियो आ गया? ठीक है। रेशियो का काम सिर्फ इतना है कि वो लिमिटिंग रीजन के बारे में बताएगा। रेशियो का काम सिर्फ इतना है कि वो लिमिटिंग रीजन के बारे में बताएगा। <clears throat> फूल हो तो कमल, सर जी रेशियो सेम होगा तो दोनों में होगा।
अजगर। <laughs> बकवास ही तो चल रहा बेटा चार घंटे अट्ठाईस मिनट से, और पैंसठ सौ लोग देख चुके हैं। बकवास ही तो कर रहे हैं और करेंगे, अभी तो गंदी गंदी बात करेंगे। तुम्हें पढ़ना है नहीं ना? दू-, तुम दूसरों के फ्यूचर, ऐसे लोगों को, ऐसे लोगों को बीच चौराहे पे आग लगा के जला देना चाहिए जो भड़काने का काम करते हैं, जो बच्चों के फ्यूचर के साथ खिलवाड़ करते हैं। ये कोई बच्चा नहीं है, ये वही है जिसके बारे में मैंने बताया था आप लोगों को। <laughs> बाकी तो आप समझदार हैं। Hundred by one, hundred by one का मतलब हंड्रेड, तो इसका रेशियो क्या लोवेस्ट है, तो इसका मतलब एल आर कौन हो जाएगा, ए हो जाएगा। अगर ये पचास मॉलिक्यूल दे रखा है, ए टू भी तो मॉलिक्यूल है ना, बी टू भी तो मॉलिक्यूल है ना, तो पचास बटे एक कर कर दो और दो सौ, इसका दो सौ दे रखा, दो सौ बटे दो कर दो, ये एल आर हो जाएगा, लोवेस्ट रेशियो आ रहा है। ये क्या हो जाएगा, <clears throat> एक्सेस ऑफ रिएजेंट हो जाएगा, मतलब बचेगा। हाँ हाँ सही कह रहे हो सौम्या कटियार, ये लोग कार्बन है। <laughs> कितने लोग तो जल रहे होंगे, साला ये पढ़ा कैसे रहा साढ़े चार घंटा से, अभी साढ़े चार घंटा और पढ़ाऊंगा, अभी देखे कहाँ हो, अभी तो मैंने पढ़ाया ही नहीं है, अभी तो शुरुआत किया है, है टक, है क्षमता तो आओ बराबरी में। क्यों सही बोल रहा हूं नहीं बोल रहा हूं? आओ, अभी दूसरे कोचिंग वाले और जलेंगे, परेशान मत हो। कौन लोग हैं आपको भी पता है, मैंने बता रखा है सब कुछ। <clears throat> आइए, A plus B two gives A B two, NCERT का सवाल उठाया मैंने। इसका मैंने सौ एटम लिया, इसका मैंने दो सौ मॉलिक्यूल लिया। एटम है, एटम दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल दिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, <clears throat> सब अच्छा लगेगा। तो सौ बटे एक कर दो, यहां भी एक है, तो दो सौ बटे एक कर दो, क्या ये एल आर हो जाएगा? Are you getting my point और नॉट? क्या क्लियर है? <laughs> क्या बात शंकु, आपने बहुत सही की है, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, ये कमेंट देख के अच्छा लगता है। <clears throat> ठीक है, कोशिश है, मैं अपनी कोशिश कर रहा हूं, आप अपनी करिए, और दोनों मिलके फोड़ेंगे। आइए, अगर, अगर ध्यान समझो, अगर मैंने एक रिएक्शन लिखा बाबू इधर देखो, N2 plus three H two gives two N H three, मैंने एक इक्वेशन लिया गैस गैस गैस। अगर मैं इसको 10 लीटर बोल दूं, इसको 10 लीटर बोल दूं, इसको 20 लीटर बोल दूं, <coughs> अरे यार <laughs> भावना बढ़ गया, मैं तो आंसर बता दिया ना। इधर देखो, तो एलआर पता करना है तो क्या 10 बटे एक कर दो, 10 बटे तीन कर दो। तुम कहोगे सर लीटर में भी वही कॉन्सेप्ट लगा रहे हो क्या? हाँ दोस्त, लीटर में भी वही कॉन्सेप्ट लगाना है कि अगर मोल दिया है तो मोल बटे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, मॉलिक्यूल और एटम दिया तो उसका बटे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट, और अगर गैस है तो गैस के लिए वॉल्यूम, वॉल्यूम देगा, एंटी वाले इतने बेवकूफ नहीं है, सॉलिड के लिए वॉल्यूम देंगे, तो गैस का वॉल्यूम देगा, तो उसमें भी मोल वोल मत निकालिएगा, सीधे स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का भाग कर दीजिए, ठीक। तो एलआर कौन होगा? एलआर ये हो जाएगा, तो क्या एच टू एल आर हो जाएगा? क्या इतनी बात समझ में आ रही है? <clears throat> ठीक है, are you getting my point? ठीक है, अगर मैंने लिखा N two plus three H two gives two N H three, और मैंने इसका लिखा 28 ग्राम और इसका मैंने लिखा 12 ग्राम, तो एल आर कौन सा होगा? हमने लिखा N two plus three H two gives two N H three, हमने इसका लिया 56 ग्राम और हमने इसका लिया 12 ग्राम, तो एल आर कौन सा होगा? ध्यान समझो। रंजीत उपाध्याय, आपने कहा three H two L R है, थ्री मत बोलो बेटा, three stoichiometric coefficient, H two बोलो, ठीक ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आयुष तिवारी जी, जो भी लाइन आपने बोली है माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, वो बायोलॉजी वाला मुझे आता भी नहीं तो मैं उतना बोल नहीं पाऊंगा। हाँ माइटोकॉन्ड्रिया बोला आपने, ठीक है। तो आइए आइए सबसे पहले मोल निकालते हैं। तो N2 होता है 28, याद कर लो भाई। H2 होता है 2, याद कर लो भाई। NH3 होता है 17, याद कर लो भाई, काम आएगा। तो क्या इसका एक मोल दिया है, क्या इसका 6 मोल दिया है? तो एक मोल और 6 मोल में ध्यान से समझना, रेशियो कैसे निकालोगे? 1 बाई 1 करके निकालोगे, 6 बाई 3 करके निकालोगे, ये 2 आएगा, ये 1 आएगा, तो क्या इसमें ये लिमिटिंग रीजेंट होगा कि नहीं होगा?
क्या N2 लिमिटिंग रीजेंट होगा कि नहीं होगा? <clears throat> ये इसको ब्लॉक मारो जरा, तो ये न जाने कौन कौन से लोग हैं, कैसी कैसी गाली देते हैं। ये अजगर करके है साला, आज तो मैं कोई गंदी बात भी नहीं कर रहा हूं, फिर भी उसके दिमाग में सेट है। ब्लॉक मार दो ना उसको पूरा, उसके दिमाग में पता नहीं क्या सेट हो गया है। <laughs> कोई बात नहीं। नहीं नहीं राहुल सर नहीं है, ये शुभम जी हैं। शुभम स्टूडियो देखते हैं और जो हमारी कभी कभी वीडियो भी बनाते थे वही हैं ये। <laughs> अभी मिलवाएंगे, परेशान मत हो। लो बिस्किट खाओ यार, तुम आए नहीं यार, ये केला तुम्हारे लिए मंगवाए थे, हम सोचे खाएंगे, तुम आए नहीं यार। कोई बात नहीं, आओ। <clears throat> चलो स्टार्ट करते हैं। अभी चलेगा, डेढ़ दो घंटा चलेगा। तो पता चल गया, चलो ठीक आगे बढ़ते हैं। छप्पन बटे अट्ठाईस कर दिया तो आ गया दो मोल, बारह बटे दो कर दिया तो आ गया छह मोल, टू बाई वन कर दिया, सिक्स बाई थ्री कर दिया, ये भी दो, ये भी दो, तो क्या <clears throat> दोनों एल आर हो गए कि नहीं हो गए? तुमने कहा ना कोई एल आर नहीं होगा। क्या खूबसूरत जवाब, कोई एल आर नहीं होगा। ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, क्या बात क्या बात। बच्चे कहने एक बार मिला दीजिए उसको। <laughs> जाने दो ऐसे लोग, ध्यान मत दो, मैं भी नहीं देता हूँ। <laughs> मैं तो कहता दुनिया का सबसे गंदा आदमी है कोई तो मैं हूँ। <laughs> तो मेरे बारे में कुछ भी बोलोगे तो अच्छा ही बोलोगे गंदे आदमी से तो। Hello, I am PhD researcher but I want to become MBBS, this class is very, अरे यतेंद्र सिंह जी <laughs> भैया पीएचडी कहाँ मैं कहाँ, लेकिन फिर भी मैं neet में तो अच्छा दे सकता हूँ आपको कंटेंट, आप परेशान मत होइए, आप देखते रहिए, फिर मिलिएगा, ठीक है, मिलिएगा ज़रूर, मज़ा आएगा neet के लिए। <clears throat> neet के तो माराथी हैं, हाँ पीएचडी वीएचडी नहीं आती मुझे, वो अलग बात है, लेकिन neet में आपकी मदद कर सकते हैं दोस्त, बिल्कुल करेंगे। आप तो हमारे हम उम्र होंगे, शायद सीनियर भी, I don't know. अब सवाल कहता है, सुनो जरा, अब खेल शुरू होगा। एक बहुत खूबसूरत सवाल एनसीईआरटी का 1.4 एक्सरसाइज का सवाल है। क्या है कि अगर कार्बन और O2 रिएक्ट कर रहे हैं, कार्बन को हम जला रहे हैं, जलाएंगे कैसे? चाहे ऑक्सीजन से चाहे कामयाबी से। लोग ऑक्सीजन से कम जलेंगे, कामयाबी से ज्यादा जलेंगे। तो जलाना कैसे है? C plus O two gives C O two. अगर मैं इसका एक मोल ले लूं और इसका मैं 32 ग्राम ले लूं, ध्यान समझ रहा हूं, ठीक है। एक सवाल तो ये है। दूसरा सवाल है कि अगर मैं CO2 बताना कितना बनेगा, O2 ले लूं और ये CO2, इसका मैं 2 मोल ले लूं और इसका मैं 16 ग्राम ले लूं, ठीक है। एनसीईआरटी का 1.4 वाला सवाल है, ध्यान समझिएगा। राधे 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 राधे। क्या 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 बोला शंकु? आ, सर अगर दोनों कंप्लीटली यूज हो जाएंगे तो दोनों ही एलआर हो गए ना? ना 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 ना, कोई एलआर नहीं, बचा ही नहीं ना। जब बचा ही नहीं तो काहे का एलआर, कोई एलआर नहीं बाबू, ठीक है। <clears throat> एक मोल है तो वन बाई वन कर दिया, ये 32 ग्राम है, इसका मतलब भैया 32 ग्राम का मतलब एक मोल हो गया कि नहीं हो गया मेरे भाई? O2 32 होता है, 32 में से 32 भाग कीजिएगा एक हो जाएगा, और एक बटा एक, तो कोई एलआर नहीं। अगर कोई एलआर नहीं है तो किसी के हिसाब से बता दो, एक मोल से एक मोल बनेगा, तो एक मोल से एक मोल बनेगा मेरे भाई, तो क्या एक गुणे चौवालीस ग्राम बनेगा कि नहीं बनेगा? <clears throat> क्या इतनी बात समझ में आई? ठीक है। अगर 16 ग्राम दे रखा तो 16 बटे बत्तीस कर दूं मैं, तो क्या पॉइंट फाइव मोल आएगा? अगर ये पॉइंट फाइव मोल है तो टू बाई वन करके रेशियो निकालेंगे और पॉइंट फाइव बाई वन करके रेशियो निकालेंगे। तो ध्यान से समझना मेरे दोस्त, this is LR, this is LR, ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ये डिसाइड करेगा कि CO2 कितना बनेगा। मतलब कार्बन का तो कोई रोल ही नहीं है इसमें, जो कम है, सर्ट कम था, याद करो, तो क्या वही डिसाइड कर रहा था? तो अब इसका पॉइंट फाइव मोल है, एक मोल से एक मोल, तो पॉइंट फाइव मोल से क्या पॉइंट फाइव मोल बनेगा कि नहीं बनेगा? और पॉइंट फाइव मोल का मतलब हो गया 44 ग्राम से गुणा कर दें तो क्या 22 ग्राम बनेगा कि नहीं बनेगा? नहीं समझ में आया? समझ में आया कि नहीं आया? बिल्कुल रेड लवर बिल्कुल मिलेगा, आप पढ़ते रहिए, एम्स दिल्ली ही मिलेगा। <clears throat> ठीक है अंजलि, राजू, सौम्या, एक बार और दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा, ठीक है।
क्या बात, बहुत खूबसूरत, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, धन्यवाद कि आप इतने देर से बने हुए हैं, लगभग पाँच घंटे होने वाले हैं और बहुत बहुत शुक्रिया। आइए अब एक सवाल करते हैं दोस्त, आओ बहुत खूबसूरत सवाल करते हैं, मजा ही आ जाएगा तुमको। देखो तो एक बार, देखो तो इधर मैंने लिखा टू एच टू और ओ टू, तो मिलके बनाएंगे टू एच टू ओ। क्या मिलके बनाएंगे? टू एच टू ओ। मैंने लिया ये फोर ग्राम है भैया बाबू, इधर देखो ये सोलह ग्राम है। ओ हो हो हो, इसका मतलब कि ये कितना बनेगा और कितना कौन बचेगा। क्या गजब का सवाल है सर। इसका मोल निकालोगे तो ये दो मोल आएगा, ये पॉइंट फाइव मोल आएगा। तुमने कहा दो बटा दो किया सर तो एल आर, अ, रेशियो एक आएगा, पॉइंट फाइव बाई वन किया तो रेशियो पॉइंट फाइव आएगा। सर दिस इज एल आर। अब वो समय आ गया है जिसके लिए हमें एल आर निकालने के लिए लिखना नहीं पड़ेगा, एल आर तो आपको डायरेक्ट बताना पड़ेगा। तुमने कहा सर इस पे तो फोकस ही नहीं करेंगे, मैंने कहा नहीं करेंगे तो पहली लाइन क्या लिखेंगे मेरे भाई? लिखेंगे वन मोल ओ टू प्रोड्यूस करेगा टू मोल एच टू ओ। तो पॉइंट फाइव मोल ओ टू क्या two into point five mole H two O produce करेगा कि नहीं करेगा? यानी वन मोल एच टू ओ प्रोड्यूस करेगा कि नहीं करेगा? यानी अट्ठारह ग्राम, एक गुड़े अट्ठारह ग्राम एच टू ओ प्रोड्यूस करेगा कि नहीं करेगा? यानी अट्ठारह ग्राम एच टू ओ बनेगा कि नहीं बनेगा? Are you getting my point और नॉट? समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा भाई मेरे? <clears throat> क्या बात, क्या बात, बहुत खूबसूरत, लाजवाब, लाजवाब। मैं तो फैन हो गया आप लोगों का भाई साहब। और भी क्लासेस चल रही लेकिन फिर भी आप देख रहे हो कितनी मोहब्बत केमिस्ट्री से मैंने पहले कभी नहीं देखी। क्या बात। आइए आइए आगे बढ़ते हैं। अब बताना है कि H2 कितना बनेगा, तो पहले पता कर लो कितना रिएक्ट करेगा। तो एक मोल O2, देखो देखो उधर देखो, एक मोल O2 क्या दो मोल H2 से रिएक्ट कर रहा है? क्या बात। तो पॉइंट फाइव मोल O2 दिया है, इसका मतलब two into point five mole H2 react करेगा, यानी कि एक मोल H2 रिएक्ट करेगा अगर एक मोल H2 react कर रहा है, यानी कि एक गुणे दो ग्राम रिएक्ट कर रहा है, तो कितना बचेगा? अरे कितना बचेगा मेरे भाई, बचेगा कितना? चार ग्राम दे रखा है, दो रिएक्ट कर रहा है तो दो ग्राम बच जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? अहसफ खान, बहुत बहुत शुक्रिया, मैं हमेशा आपके साथ रहूंगा, परेशान मत होइए। बहुत शानदार, बहुत बहुत शुक्रिया हर्षित यादव। चलिए <clears throat> दो ग्राम बचेगा, दो ग्राम बचेगा। आयुष, अस्मित, आइमा, इल्मा, सैफरॉन, उरुज, ठीक है, वसुंधरा, ठीक है, सौम्या, ठीक है, अंशिका, ठीक है, प्रदीप, ठीक है, एपी गेमर यूपी, ठीक है, सृष्टि, ठीक है, कविंद्र, ठीक है, क्या बात। बस यूबी गेमिंग ने कहा लीटर वाले बता दीजिए, आइए लीटर वाले चलता है। Two H two plus O two gives two H two. तीस एम एल ये है, पच्चीस एम एल ये है। तो आपको बताना है कि ये कितना एम एल बनेगा और बताना है कि कौन कितना एम एल बचेगा। सुनो, तुमने कहा सर वॉल्यूम दिए हैं क्या? हाँ वॉल्यूम दिए हैं। तो तुमने कहा सर डायरेक्ट भाग करके चेक कर लें क्या? तीस बटा दो किया तो पंद्रह आया, ठीक है। पच्चीस बटा एक किया तो पच्चीस आया। सर पंद्रह तो कम है, तो पंद्रह कम है, इसका मतलब लोवेस्ट रेशियो है भाई, इसका मतलब वो लिमिटिंग रिएजेंट होगा। क्या बात, क्या ये लिमिटिंग रिएजेंट हुआ कि नहीं हुआ मेरे भाई, जरा सोच के बताओ। H2 is limiting reagent और नॉट? अब पहली लाइन लिखेंगे, ध्यान से समझना, फोकस किस पे करूंगा? H2 पे। लिखूंगा कि दो मोल H2 एक सॉरी दो मोल H2O से रिएक्ट करता है। तो मैंने कहा था अवेगाड्रो भी कहता है, सॉरी गैलुसैक्स भी कहता है, क्या कहता है कि अगर मोल मोल है तो तुम ऐसे भी लिख सकते हो कि दो मोल, दो मिलीलीटर H2, दो मिलीलीटर H2O बनाएगा। वेपर है, वेपर, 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 सारे गैस है, सारे गैस है। तो समझना 30 मिलीलीटर, सुनो बाबू इधर देखो, 30 मिलीलीटर H2, क्या जितना मिलीलीटर H2 है उतना ही मिलीलीटर H2O बनेगा? तो क्या ये भी 30 मिलीलीटर बनेगा कि नहीं बनेगा? बनेगा कि नहीं बनेगा मेरे भाई?
क्या 30 लीटर H2O बनेगा कि नहीं बनेगा? <clears throat> चंद्रशेखर तुम्हारा 50 इसलिए आ रहा है बेटा क्योंकि तुमने इसको लिमिटिंग रिएजेंट मान लिया है, वो नहीं होगा, ये एलआर होगा, ये एलआर होगा। ध्यान समझिएगा। दूसरा सवाल, मैंने कहा कितना बचेगा, तो 2 एम एल H2 रिएक्ट करेगा। पहली लाइन लिख के देख, देखो 1 2 है और ये 1 है, तो 2 एम एल H2 रिएक्ट करेगा 1 एम एल O2 से। तो सोचो अगर 30 मिलीलीटर H2 है तो क्या 15 मिलीलीटर O2 से रिएक्ट करेगा? क्या खूबसूरत बात समझ में आ रही है। इसका मतलब सुनो चंद्रशेखर, सुनो इधर देखो बेटा, इसका मतलब कि कितना बचेगा, कितना बचेगा। एक्सरसाइज का थर्ड क्वेश्चन देखिएगा जाके मॉड्यूल में, कितना बचेगा। क्या 25 में से 15 घटा देंगे तो क्या 10 एम एल बचेगा कि नहीं बचेगा? बताइए जरा, क्या इतना बचेगा कि नहीं बचेगा? ठीक है वैभव, ठीक है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, मैं ले लूंगा, ब्रेक ले लूंगा, परेशान मत हो। <clears throat> ठीक है, आइए खूबसूरत सवाल करते हैं। एम्स में आया है, पहले जेई में आया था, फिर जेई मेंस ने, अ, कॉपी किया एम्स से। अब मेरा दिल कहता है कि कभी ना कभी neet भी कॉपी करेगा, कर ले तो मजा ही आ जाए। ध्यान समझना, N2 है, 3H2 है, गिव्स 2 NH3 है, 30 लीटर ये भी है, 30 लीटर ये भी है, 50% रिएक्शन हो रहा है, तो बताओ फाइनल कंपोजिशन क्या होगा? मतलब NH3 कितना बनेगा और H2 कितना बचेगा, N2 कितना बचेगा। तुमने कहा सर इसमें दोनों क्यों बचेंगे? अरे पगले, एक तो लिमिटिंग रिएजेंट होगा, ठीक है, एक्सेस ऑफ रिएजेंट होगा इसलिए बचेगा, और एक तो 50% रिएक्शन हो रही है ना, तो पूरा जाना चाहिए था, पूरा जा नहीं रहा है, इसका मतलब आधा बच रहा है। बताओ खटाखट आंसर बताओ, <coughs> कौन लिमिटिंग रिएजेंट है बताओ? गरिमा। <coughs> बहुत बहुत शुक्रिया अंशिका यादव। फूल हो तो कमल जैसा, महल हो तो ताजमहल जैसा, टीचर हो तो आप जैसा, और स्टूडेंट हो तो आप लोगों जैसा। मैंने भी एक लाइन जोड़ दी। <laughs> जो इतनी देर से मुझे झेल रहे हैं इस गंदी सी शकल, इस गंदे से कंटेंट को।
कितना बकवास बातें करता हूं मैं, कुछ लोग कमेंट में लिख रहे थे, एक बार वीडियो देखेंगे जरूर आप, एक समय आएगा कि आप वीडियो देखेंगे जरूर, दो गुना फास्ट करके, मुझे पता है, फिर आपको पता चलेगा कि क्या बंदे ने पढ़ाया, हमने ही बस टाइम नहीं दिया। <clears throat> चलिए ठीक है अंजलि, शुक्रिया। ठीक है ईशान सिंह, क्या बात है ईशांत, कल तू आया नहीं था बेटा। पावनी, क्या बात है, बहुत खूबसूरत। ठीक है, ये दस एम एल अभी क्यों चला है? एन थ्री वाले पाओ भाई, रिफ्रेश करूं क्या मैं? आंसर फास्ट प्लीज, फास्ट, जल्दी जल्दी बताइए तभी आगे बढ़ेंगे। मन में मैंने सोचा कि तीस बटा एक कर दो तीस आएगा, तीस बटा तीन कर दो दस आएगा, तुमने कहा बस एल आर हो गया भैया, पता चल गया कि नहीं चल गया? आएंगे उरूज, आएंगे बेटा, आएंगे, परेशान मत हो। अगर ये एल आर है तो इस पे तो फोकस ही नहीं करेंगे, तुमने कहा हाँ हाँ नहीं करेंगे। सोचो, एकदम स्थिर दिमाग से सोचो कि तीन लीटर से दो लीटर बनेगा तो तीस लीटर से बीस लीटर बनना चाहिए था। जब ये हंड्रेड परसेंट होता, सही जवाब गार्गी का आया है दस लीटर, पंद्रह लीटर, पच्चीस लीटर। देखते हैं बेटा, तो बीस लीटर बनना चाहिए था, लेकिन पचास परसेंट हो रहा है, तो क्या दस लीटर बनेगा कि नहीं बनेगा? तुमने कहा हाँ। ये पूरा का पूरा खत्म हो जाता, लिमिटिंग रिएजेंट था, लेकिन अगर पचास परसेंट रिएक्शन हो रही है तो क्या आधा तो बचेगा ना? तीस लीटर में आधा तो बचेगा ना मेरे भाई, तो पंद्रह लीटर। <clears throat> देख लीजिए। <clears throat> खुद ही को कर बुलंद इतना कि खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। क्या बात है सर, ऐसे मोटिवेट करते रहेंगे सर तो मैं न जाने कहाँ चला जाऊंगा। देखिए कैफी सर का कमेंट आया है, कितना मोटिवेटेड फील करवा रहे हैं मुझे, कह रहे हैं खुद ही को कर बुलंद इतना, कुछ और बुलंद हो जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी सर, इसीलिए अभी नहीं कर रहा हूं कि खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रजा क्या है। ठीक है, करेंगे सर, खुद को बुलंद करेंगे, परेशान मत होइए। <clears throat> आगे देखिए, अगर ये एक्सेस ऑफ रिएजेंट है तो 3 लीटर से 1 लीटर रिएक्ट करता, 30 लीटर से 10 लीटर रिएक्ट करता, 20 लीटर तो पहले से बचता ना। अगर ये 100% रिएक्शन होता तो 20 लीटर तो पहले से बचता। अब ये 10 लीटर जो इसका रिएक्ट कर रहा था 50% ही उधर जा पाया, तो 5 लीटर तो बच गया ना। क्या बात, कितना खूबसूरत सवाल था। जेई एडवांस, एम्स, जेई मेन, न जाने कहां कहां आया। क्या बात। <laughs> क्वीन ने लिखा मन हो रहा होगा आपके आसपास आने का। <laughs> हाँ, लेकिन वो बेचारे अभी तो <clears throat> लेटे पड़े होंगे, तबीयत जो खराब है। <clears throat> आइए आइए आगे बढ़ते हैं। कंबशन ऑफ हाइड्रोकार्बन, ध्यान समझिए। <clears throat> अगर किसी हाइड्रोकार्बन को, जाइएगा मत दोस्त, अगर आप लोग चले गए तो समझ जाना फिर। <clears throat> अगर किसी हाइड्रोकार्बन को जलाना है तो ध्यान से समझना, ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी। बाकी किसी इंसान को जलाना है तो कामयाब हो जाओ और अपने आप जल जाएगा। अगर यहां पे एक्स है तो यहां पे एक्स लगाएंगे, और यहां पे अगर वाई है तो वाई बाई टू लगाएंगे। हालांकि मैंने पहले लगा दिया था, कोई बात नहीं। <laughs> अरे क्वीन ने लिखा है कि, अ, कनेक्शन अच्छा है आप लोगों का, साथ में बीमार होते हैं। फिर नीचे लिखा है आर्यन ने कि कैफी ही जय है, जय ही कैफी है, जय ही बीरू है और जय ही बीरू है, बीरू ही जय है, पता नहीं क्या क्या लिख डाले। <laughs> न जाने क्यों इंडिया के टॉप टीचर्स के वीडियो ट्रेंडिंग में क्यों नहीं आ रहे हैं। आएंगे जब आप लोग रिजल्ट लाओगे तब आएंगे। मैं कुछ भी नहीं हूं तुम्हारे बिना, अगर तुमने कुछ नहीं किया तो मैं कुछ नहीं कर पाया। मैं आगे तभी जाऊंगा लाइफ में जब तुम जाओगे। तुम ही हो मेरी सीढ़ी। कोई अपनी सीढ़ियों को कमजोर नहीं करेगा, बात समझो। मुझे ऊपर जाना है चढ़ के, तो किस पे चढ़ के जाएंगे? तुम्हारे ऊपर। लेकिन तुमको मजबूत बनाएंगे तब ना। तुम एम्स में जाओगे तब ना, तुम सेलेक्ट होगे तब ना, तुम अच्छी रैंक लाओगे तब ना। पढ़ो बेटा, बस पढ़ो। आओ <clears throat> इधर ऑक्सीजन देखोगे तो टू एक्स हो गया प्लस इधर ऑक्सीजन देखोगे तो वाई बाई टू हो गया। अब इधर O2 है, इसका मतलब भाग करके लिखेंगे। अरे समझे कि नहीं समझे? ऑक्सीजन तो two x plus y by two था, O2 कितना होगा, दो से भाग कर दिया तो यहां लगा देंगे x प्लस वाई बाई। अब कुछ लोग कहेंगे सर समझ में नहीं आया, कुछ लोग कहेंगे बिल्कुल ही शांत मोटिवेटेड फील करो। मैं तो कहता हूं इतना खाओ कि मोटे हो जाओ, और मोटे हो जाओगे तो बढ़ेगा आपका वेट, तो फील होगा ना मोटिवेट। हाँ समझ गए होगे। बाकी तो आओ, मैंने लिखा C H four plus O two, पहले रिएक्शन को बैलेंस करते हैं, सी ओ टू बनेगा और एच टू ओ। मैंने लिखा C two H six plus O two gives C O two plus H two O. मैंने लिखा C three H eight plus O two gives C O two plus H two O. जाके पी वाई क्यू कर लीजिएगा, 2018 का एक सवाल है फॉर्मिक एसिड वाला और ऑक्जेलिक एसिड वाला, वो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा बता दे रहा हूं, क्योंकि उसकी रिएक्शन आपको पता नहीं। <laughs> चलिए चलिए <clears throat> सर नहीं आया, आएगा बेटा बाबू आएगा। सर बहुत मोटे हैं ऑलरेडी, तो मोटिवेट तो हो ना, अभी तो तुमने ही लिखा ही शांत कि आई एम फीलिंग मोटिवेटेड। <laughs> आओ, एक कार्बन है तो एक लगा दिया, चार ऑक्सीजन, चार हाइड्रोजन है तो दो लगा दिया। अब सुनो, रुको, ठहरो, दो ऑक्सीजन इधर, दो ऑक्सीजन इधर, चार ऑक्सीजन है तो दो लगा दो मेरे भाई, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं सर। दो कार्बन है तो दो लगा दिया, क्या बात। छह हाइड्रोजन है तो तीन लगा दिया, नहीं समझे? अगर दो दूनी चार करोगे, चार तीन सात करोगे, तो क्या सात बटा दो ऑक्सीजन लगा दें? दो से भाग क्यों करें, ऑलरेडी ओ टू है। अगर ये तीन है तो यहां पे तीन लगा दो, यहां पे आठ है तो आधा करके चार लगा दो। देखो देखो जरा, अब तीन गुणे दो करोगे छह आएगा, चार गुणे एक करोगे तो चार आएगा, छह चार कितना होता दस, दस मतलब पांच, दो ऑलरेडी है ना, नहीं समझे? <clears throat> समझे कि नहीं समझे? पाउनी, क्या बात, सौम्या, सुवस, सुनिधि, ऋषि जायसवाल, नीतीश कुमार, नीतीश कुमार नायक, हाँ बेटा वो कुछ प्रॉब्लम थी फैमिली, इस वजह से छोड़ के आ गया मैं। ठीक है, कुछ भी लगा लो वैभव, कुछ भी लगा लो, मजा आ जाएगा तुमको। मजा ना आए तो बताना, मिलना दे देंगे पूरा मजा। इधर देखो, C four H ten plus O two, जरा बैलेंस करके बता दो कितना ओ टू, कितना सी ओ टू, कितना एच टू ओ। मैं धन्य हो जाऊंगा, मैं खुश हो जाऊंगा, मैं सोच लूंगा कि मैंने गंगा नहा लिया, संगम। बताओ जरा, <clears throat> जाना नहीं कोई भी, और जो चले गए उनको बुलाओ, उनको जाके बोलो। ठीक है क्वीन, ठीक है। और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आपने पांच घंटे कंप्लीट कर लिया मेरे साथ। क्या बात, क्या बात, बहुत खूबसूरत, कहो सूरत। असासिन्स, अब पता असेसिन्स है, इतना खतरनाक अंग्रेजी लिखोगे यार मैं खुद ही नहीं पढ़ पाऊंगा। ने अच्छा मेरी तारीफ की थी, पता नहीं क्या नाम था, पढ़ नहीं पाया। ठीक है सुनिधि, ठीक है अंजलि, ठीक है, ठीक है, ठीक है गार्गी। आज अब जब आज की रात जब आप सोओगे तो मैं आपके सपने में जरूर आऊंगा, क्योंकि ऑलरेडी आप पांच घंटे से सिर्फ मुझे ही घूर रहे हो, तो आना भी तो बनता है ना। तो आएंगे तो सवाल जरूर पूछिएगा, लेकिन हम डरेंगे नहीं। <clears throat> चार है तो चार, दस है तो पांच, चार गुणे दो किया आठ, आठ पांच तेरह, तेरह बटे दो, क्या बात, बहुत खूबसूरत। सिद्धिका, सौम्या, शंकु, ओहो, वसुंधरा, <clears throat> क्या बात। ठीक है, <clears throat> आइए चलिए चलिए एक बार सभी लोग जोर से बोलिएगा भारत माता की जय। फिर अगला क्वेश्चन करेंगे। कमेंट बॉक्स में सिर्फ भारत माता की जय की आवाज आनी चाहिए, बस मोटिवेटेड फील करिए, वही आवाज वही बुलंदी के साथ जहां भी बैठे हो जोर से बोलेंगे भारत माता की जय। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> ठीक है, जय जय जय, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है, जय। क्या बात है, क्या चैट रेट है, वाह क्या शानदार, क्या सीन है, वाह क्या बात, भारत माता की जय, वाह वाह क्या बात है, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। आइए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> C two S six को जला रहे हैं। तो आपने कहा सर CO2 और H2O बनेगा, सर रिएक्शन मत बैलेंस करो, मैं कर लूंगा। हमने कहा ठीक है मैं करूंगा भी नहीं। 60 ग्राम जला रहे हैं, बताओ ये कितना ग्राम बनेगा, ये कितना ग्राम बनेगा? तुमने कहा क्या बात, ठीक है राजवर्धन, ठीक है श्रेया, <clears throat> चलो सभी लोग शेयर करके जाना, ठीक है ना। आपने इतना देखा है तो कम से कम कुछ तो यार अप्रिसिएशन मिले, बाकी तो समझ रहे हो ना। <clears throat> की जय, जय की भारत माता। स्टेटस में लगा रखा है वैभव, ठीक है, <clears throat> बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अभी देखूंगा, मैं तो भी क्लास ले रहा हूँ ना, कैसे देख पाऊंगा आप लोगों के स्टेटस, ठीक है। क्या बात, आर्यन ने गजब सवाल का आंसर दिया, तनिष्का ने दिया, चंद्रशेखर ने दिया। आइए साठ बटे तीस कर दिया मैंने, तो क्या दो मोल आ गया? हाँ। हमने कहा रुको, हॉर्न बज गया चो चो करके, रुको, क्यों? रिएक्शन तो बैलेंस ही नहीं किए तुम। दो कार्बन है तो दो लगा दो, छह है तो तीन लगा दो, दो दूनी चार तीन सात, तो सात बटे दो। मैंने कहा हाँ सर ये बात तो सही बोली आपने, दो मोल है तो चार मोल बनेगा कि नहीं बनेगा? दो मोल है तो एक मोल से तीन मोल है, दो मोल से छह मोल बनेगा, तो चार मोल का मतलब चार गुणे चौवालीस ग्राम, यानी कि एक सौ छिहत्तर ग्राम, यानी कि छह गुणे अठारह, यानी कि अठानवे छत्तीस अठासी चौवन, एक सौ आठ ग्राम। कितने लोगों का मैच किया था दोनों? <clears throat> हाथ उठाइए। क्या बात है, सात सौ समथिंग लाइक हो गया, सात सौ ग्यारह लाइक करके जाइएगा। <clears throat> अच्छा लगा मुझे, फिर मिलेंगे पक्का। आओ ठीक है, आओ चलो हो गया, ठीक है। <clears throat> हमने लिखा C three H eight plus O two gives C O two plus H two, सारे वेपर हैं, ठीक, सारे गैस हैं, सारे गैस हैं। तो इसका पांच लीटर लूंगा तो इसके कितने लीटर की आवश्यकता है, इसके कितने लीटर की आवश्यकता है, इसके कितने लीटर की आवश्यकता है। सवाल करने से पहले ध्यान दें, सवाल करने से पहले ध्यान दें, रिएक्शन बैलेंस होना बहुत जरूरी है, नहीं तो सब कुछ किए कराए पे पानी फिर जाएगा दोस्त। क्या बात, क्या बात है। ठीक है, ठीक है वाल्वी लक्ष्मण, ठीक है। Law of conservation of mass, फर्जी लॉ बेटा, पढ़ने की जरूरत नहीं, एनसीईआरटी में जो दिया पढ़ लो बस। अबे अबे गाड्रो लॉ लगाओगे पगले, लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन थोड़ी लगाओगे। जैसे मोल का रेशियो था वैसे लीटर का रेशियो, बात खत्म। इतना तो पढ़ाया मैंने। जब एसी ज्यादा ठंडा करने लगता है तो कान वान टाइट होने लगता है, ऐसा लगता है कि सब सूख रहा है। <clears throat> बंद कर देता हूं। चलिए चलिए आगे बढ़ता है। <clears throat> चलिए ध्यान समझिएगा, अगर रिएक्शन को बैलेंस करना है तो फोकस कीजिएगा, कार्बन की संख्या तीन, हाइड्रोजन की संख्या आठ, तीन है तो तीन लिखेंगे, आठ है तो चार लिखेंगे, तीन दूनी छह, छह चार दस, क्या पांच आएगा कि नहीं आएगा? मेरा क्या बात सर, अगर मैं इसका एक लीटर ले लूं तो इसका पांच लीटर चाहिए, इसका तीन लीटर बनेगा, इसका चार लीटर बनेगा। क्या ये मेरी बात आपको समझ में आई कि नहीं आई? अगर कोई भी मोल है, मॉलिक्यूल है या फिर वॉल्यूम है, तो वो रिएक्ट हमेशा उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के रेशियो में करेंगे, और प्रोडक्ट जो प्रोड्यूस होगा वो किसके रिस्पेक्ट में प्रोड्यूस होगा, उसके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट के रेशियो में। क्या बात समझ में आ रही है? Are you getting my point और नॉट? तो पांच लीटर ले लिया मेरे भाई, तो पांच गुणे पांच लीटर हो जाएगा, पांच गुणे तीन लीटर हो जाएगा, पांच गुणे चार लीटर हो जाएगा। और यह सवाल पूछा गया है neet 2016 में कि पांच लीटर सी थ्री एच एट को कंबस्ट कर रहे हैं तो कितना लीटर सी ओ टू और H two O gas produce होगा। बात समझ में आ रही है? <clears throat> क्या मेरी बात आप समझ रहे हो? एक सवाल और पूछ लूं मैं आपसे, चलिए।
आइए, मैंने लिखा सी फोर एच टेन, इसका दस लीटर है, जला रहे हैं, जलाइए, जलाना बहुत जरूरी है। C O two plus H two O, तो इसको बैलेंस करेंगे और बताना है कि ये कितना रिक्वायर्ड होगा, ये कितना बनेगा, ये कितना बनेगा। चलिए मैं आप लोगों के कमेंट्स पढ़ूंगा, बताइए। नेटवर्क खत्म संकू, रिचार्ज कर लो, नहीं तो कोचिंग आ जाओ, वाईफाई ले लो। सॉरी मेरे गले में प्रॉब्लम है, मुझे जुकाम भी है, तो इसे मैं खुर्र खर्र तो करूंगा ही, समझ ही रहे हो आप। साठ चालीस पचास, क्या बात, क्या बात, बहुत बहुत शुक्रिया। कविंद्र पटेल लिखा है कठिन राह करते आसान, नाम बताऊं जय स्टार, क्या बात है। चलिए कितना खूबसूरत है। <clears throat> जुकाम है ना, <clears throat> कोई गर्म पानी भी नहीं देगा यहाँ, कोई है कि नहीं? क्या बात, क्या बात, बहुत। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> अगर मैं इसको बैलेंस करना चाहूं तो यहां चार लिखूंगा, यहां पांच लिखूंगा। चार गुणे दो करोगे आठ आएगा, आठ पांच तेरह, तेरह बटे दो करोगे तो यहां पे तेरह बटे दो हो जाएगा। यानी कि इसका स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट एक है, इसका साढ़े छह चार है, पांच है, तो ये एक लीटर होगा, ये साढ़े छह लीटर होगा, ये चार लीटर होगा, ये पांच लीटर होगा। सबसे पहला रिलेशन जो हम लिखते हैं वो उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट का रिलेशन होता है। नेक्स्ट हम जो दिया होगा फिर उसके अकॉर्डिंग चलेंगे। <coughs> अगर ये दस लीटर है, <coughs> पता नहीं क्या है, तो इसका पैंसठ लीटर, इसका चालीस लीटर, इसका पचास लीटर। गेम ओवर। कितनी बार सवाल पूछा ना जाने कितनी बार। पैंसठ, चालीस, पचास पे लॉक किया जाता है। इल्मा सिद्दीकी, सौम्या कटियार, रविंद्रन, तनिष्का, बहुत सारे लोगों के ये जवाब हैं। समझ में आया कि नहीं आया? <clears throat> Are you getting my point और नॉट? कोई कैलकुलेशन नहीं, कोई फॉर्मूला नहीं, सिर्फ कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए और एक लाइन में आंसर आएगा। ठीक है, बहुत खूबसूरत।
बहुत खूबसूरत है। संख्या बढ़ा के रखिए। चलिए, स्टोइकियोमेट्री का एक लास्ट सवाल, find hydrocarbon when 10 liter hydrocarbon produces 30 litre CO2 and 40 litre H2O vapor. Hydrocarbon बताना है, मुझे पता नहीं है तो सी एक्स एच वाई मान लूं क्या? X plus Y by four O two लिखूंगा तो क्या X C O two plus Y by two H two O होगा कि नहीं होगा? कह रहा है कि इसका 10 लीटर लोगे तो इसका 30 लीटर मिलेगा, इसका 40 लीटर मिलेगा। मेरे भाई ध्यान से समझो, अगर इनका स्टोइकियोमेट्रिक, ध्यान समझिएगा, इनका स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट का रिलेशन पता चल जाए, तुमने कहा वो कैसे पता चलेगा? अगर हाइड्रोकार्बन का एक मोल से रेशियो पता चल जाए या फिर हाइड्रोकार्बन का एक लीटर से रेशियो पता चल जाए तो हम बता सकते हैं बहुत ही आसानी से कि क्या रेशियो होने वाला है। तो एक लीटर से क्या तीन लीटर, क्या चार लीटर बनेगा? सोचो, एक मोल से एक्स मोल बनना चाहिए था, एक लीटर से एक्स लीटर बनना चाहिए था, और एक लीटर से तीन लीटर बन रहा है, तो एक्स बराबर तीन हो गया और वाई बाई टू बराबर फोर हो गया, तो वाई बराबर एट हो गया। मेरे भाई क्या इतनी बात समझ में आई? Are you getting my point और नॉट? क्या सी थ्री एच एट हुआ कि नहीं हुआ बताइए। <clears throat> Good afternoon Shivangi, good afternoon. अभी हुआ सवेरा, कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है आप लोगों को? क्या मुझे सेशन आगे कंटिन्यू करना चाहिए? यस और नो? क्या आप रेडी हैं? क्या आपको बेनिफिशियल लग रहा है? हाँ मैं नहाया तो नहीं हूं, ये बात सच है क्योंकि मैं लेट उठा था। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ऑफ कोर्स, क्या बात है। <clears throat> नंबर ऑफ स्टूडेंट कम हो रहे हैं दोस्त, इसलिए बोल रहा था। <coughs> शेयर करिए, बढ़ाइए। आइए सॉल्यूशन की बात करते हैं, खत्म करिए इसको। सॉल्यूशन का मतलब शरबत।
शरबत दो चीजों से मिलके बनता है मेरे भाई, चीनी और पानी के साथ। इसी प्रकार सॉल्यूशन दो चीजों से मिलके बनता है, सॉल्यूट और सॉल्वेंट से। सवाल ये आता है कि हम कैसे पहचानेंगे कि कौन सॉल्यूट है और कौन सॉल्वेंट। अगर आपको थोड़ी बहुत अंग्रेजी इंग्लिश आती होगी तो सॉल्यूट और सॉल्वेंट में देखिएगा किसकी स्पेलिंग छोटी है किसकी बड़ी। क्या सॉल्यूट की स्पेलिंग छोटी है, क्या सॉल्वेंट की स्पेलिंग बड़ी है? <clears throat> तो हम याद रखेंगे जिसकी छोटी है उसका छोटा होता है। <laughs> नहीं, कुछ और मत समझिएगा। जिसकी स्पेलिंग छोटी होती है वो छोटा होता है अमाउंट में। बात समझ में आ रहा कि नहीं आ रहा है? और जिसका बड़ा होता है, जिसकी स्पेलिंग बड़ी होती है उसका बड़ा होता है अमाउंट। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? इसका मतलब है कि अगर आपने शरबत कभी बनाया हो, सिकंजी भी बोलते हैं उसे, तो चीनी और पानी मिलाया होगा। हमारे यहाँ तो शरबत ऐसे ही बनाते हैं कि पानी अथाह लेते हैं, चीनी कम डालते हैं। अब आप दूसरे देश से हो जहाँ चीनी में पानी डालते हो तो वो मुझे आइडिया नहीं है। तो हमेशा चीनी कम होता है तो चीनी सॉल्यूट होता है और चीनी डिसॉल्व होता है, यानी का मतलब जो छोटा है वही डिसॉल्व होगा। ध्यान समझिएगा क्या बोला मैंने, जो छोटा है वही डिसॉल्व होगा, जो ज्यादा है वही डिसॉल्व करेगा। तुमने कहा क्या खूबसूरत बात बताई, मतलब सॉल्यूट डिसॉल्व होता है और सॉल्वेंट डिसॉल्व करता है। कितनी बात समझ में आ रही मेरी? दिया है हर समय अपने सहारा, जब भी लगा मुझे कि मैं हारा। क्या बात है, क्या बात है, क्या लिखा है आपने। दिया है हर समय आपने सहारा, ये तो महादेव की कृपा है। किसी का भी हाथ और सहारा छूट जाए, बस उस ऊपर वाले का हाथ और सहारा नहीं छूटना चाहिए। उसका छूट जाएगा तो आपसे दुनिया छूट जाएगी। इसीलिए बस जब तक महादेव का हाथ है तब तक चलते रहिए, कोई फर्क नहीं पड़ता कौन साथ है कौन साथ नहीं है। ठीक है, करिए सर, आपके बगल ही हैं। आओ बेटा, मैं तो स्टूडियो में हूँ, आ जाओ। <clears throat> डिसॉल्व होगा, डिसॉल्व करेगा, तो सॉल्यूट हमेशा डिसॉल्व होगा, सॉल्वेंट डिसॉल्व करेगा। शरबत, ध्यान से समझना बाबू, शरबत की क्वालिटी बताते हैं उसकी मिठास से, ध्यान समझना, शरबत की क्वालिटी बताते हैं उसकी मिठास से, और सॉल्यूशन की क्वालिटी बताएँगे उसके कंसंट्रेशन टर्म से। अगर मेरे पास दो शरबत है, दो जनों ने बना के दिया है, तो मैं बोलूँगा बहुत मीठा है, कम मीठा है, अच्छा है, खराब है, किस बेसिस पे बताएँगे? स्वाद अनुसार, मिठास के अनुसार। ज्यादा मीठा पीने वालों को ज्यादा मीठा वाला अच्छा लगेगा, कम मीठा पीने वालों को कम मीठा पीने वाला अच्छा लगेगा। उसी प्रकार अगर किसी सॉल्यूशन की हम क्वालिटी को बता रहे हैं तो ध्यान समझिएगा, इसका मतलब सॉल्यूशन की जो क्वालिटी बताएगा वो कंसंट्रेशन टर्म बताएगा। आओ पढ़ते हैं, <clears throat> आइए सिलसिला शुरू करते हैं। पहला मोल फ्रैक्शन। <clears throat> मेरी भाषा में समझिए कि मोल फ्रैक्शन है क्या, कुछ नहीं है, रेशियो ऑफ मोल है। Ratio of mole with respect to total mole. जिसका भी मोल फ्रैक्शन निकालना है, सॉरी, जिसका भी मोल निकालना है उसके मोल को टोटल मोल से भाग कर दो, जिसका भी निकालना है। क्या बात है। तो आर्यन किंग रिचार्ज कर लो बेटा, डेटा खत्म होने वाला। <clears throat> आपको नहीं पता था कल जे स्टार की क्लास लगेगी। तो अगर मान लिया मेरे पास एक सॉल्यूट है, मैं, मैं चैट देख रहा हूं, नहीं तो मैं रिचार्ज कर देता, परेशान मत हो। तो सॉल्यूट और सॉल्यूशन, बाबू ध्यान से समझो, बाबू का मतलब बच्चा, बेटा, वो वाला बाबू सोना नहीं जो तुम कहते हो, हमारे लिए सब मेरे बच्चे हैं। तो अगर मुझे मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट लिखना होगा मेरे भाई, तो क्या मोल्स ऑफ सॉल्यूट लिखूँगा कि नहीं लिखूँगा? क्या बात सर, क्या शानदार बात कही आपने। अगर सॉल्यूशन में सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों प्रेजेंट हैं तो इसका मतलब मोल्स ऑफ सॉल्यूट लिखूँगा प्लस मोल्स ऑफ सॉल्वेंट भी लिखूँगा। क्या खूबसूरत बात बताई आपने। अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट चाहिए मेरे भाई, तो क्या मोल्स ऑफ सॉल्वेंट लिखूँगा डिवाइडेड बाय टोटल मोल, और total mole moles of solute plus moles of solvent करूँगा।
क्या इतनी बात समझ में आ रही है? अगर मैं मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट को मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट के साथ जोड़ दूंगा तो क्या ये एक होगा कि नहीं होगा? सोचो, इन दोनों को जोड़ दिया तो नीचे वाले तो सेम है, ऊपर वाले भी जुड़ के सेम हो जाएंगे, क्या कट के एक आएगा कि नहीं आएगा? नंबर भेजूं सर? भेज देना, अभी तो क्लास ले रहा हूं बेटा। <clears throat> हाँ, दूसरे के वाईफाई से ले लो, कभी तुम भी दे देना। कविंद्र पटेल ने लिखा लाइन बाय लाइन वाले नहीं पढ़ा पाएंगे इस तरह से। पढ़ा मैं भी एनसीईआरटी रहा हूं, लेकिन अपनी लैंग्वेज में, उसी बात का तो पैसा लेता हूं। अब सोचो कितने बड़े बड़े टीचर हैं, करोड़ों का पैकेज है, मेरा इतना छोटा सा पैकेज है, किसी का उतना भी छोटा नहीं है। तो सबके अपना अपना लेवल है पढ़ाने का, तो सबको उसी हिसाब से पैसा मिलता है। क्या बात, उरूज फातिमा ने पता नहीं क्या लिखा, फिर डिलीट कर दिया। <clears throat> कोई बात नहीं। आइए एक सवाल करते हैं। लिखा मैंने सिक्स ग्राम, ध्यान समझो बेटा, लिखो इधर देखो, six gram urea dissolve in thirty six gram of water. तुमने कहा सर ये सिक्स ग्राम यूरिया है तो सोल्यूट है, हमने कहा हाँ है, तो इसका मोल निकालो, जीरो पॉइंट वन मोल आया। अगर ये छत्तीस ग्राम वाटर है मेरे भाई, इसका मोल निकालना है तुम्हें तो छत्तीस बटे अठारह कर दो, क्या दो मोल आएगा? एसी ऑन कर देता हूं। तो अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूट निकालना है तो इसका मोल है zero point one, two plus zero point one, क्या point one by two point one होगा, क्या वन बाई ट्वेंटी वन होगा कि नहीं होगा मेरे भाई? मजा नहीं आ रहा ना। ठीक है <clears throat> ठीक है राहुल जायसवाल, ठीक है बेटा, आशीर्वाद लो, एम्स मिलेगा। अगर मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट की बात करूं तो पहली बात है एक में से घटा दो, क्योंकि मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट सॉल्वेंट की वैल्यू अगर एक होती है तो दूसरा निकालने की जरूरत नहीं है, लेकिन अभी मैं सिखा रहा हूं आप लोगों को, तो अभी आपको निकालना है, ऐसे निकाल लो, बीस बटा इक्कीस आ जाएगा। नहीं तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट कैसे निकालोगे मेरे भाई? क्या दो मोल लिखोगे और दो प्लस जीरो पॉइंट वन मोल करोगे? क्या टू बाई ट्वेंटी वन करोगे कि नहीं करोगे? सॉरी, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी वन करोगे कि नहीं करोगे? शेयर कर दो दोस्त, एक बार लोगों को पता चल जाना चाहिए क्लास चल रही है। पूरे कानपुर में तहलका मचाना है, इतने अच्छे रिजल्ट आने चाहिए अब की बार newlight से कि कोटा वाले भी सोचें कि चलो newlight पढ़ने चलना काका देव में। याद रखिएगा, पूरी दुनिया को दो हज़ार तेईस में दिखाना है, और सिंह सर का नाम, इस कोचिंग का नाम और थोड़ा बहुत हम लोगों का भी नाम आगे बढ़ाना है। और ये पॉसिबल तब होगा जब आप रैंक लाओगे, अच्छा करोगे, कुछ बेहतर करने की कोशिश करोगे, तभी पॉसिबल होगा। <clears throat> मैं यहां पे आने में सिर्फ दो लोगों को शुक्रिया अदा करता हूं। एक तो उत्कर्ष सर, जो सिंह सर के लड़के हैं, उनका बहुत ज्यादा योगदान है यहाँ पे आने में मेरा। दूसरे सिंह सर जिनके गाइडेंस में हम लोग पढ़ा रहे हैं। तीसरे आप लोग हैं जो अप्रिशिएट कर रहे हैं। हम लोग मिलके अच्छा रिजल्ट लाएंगे और कसम खाएंगे, ठीक है, कसम खाएंगे कि बहुत बेहतरीन रिजल्ट देंगे, फिर मजा आएगा। तो तैयार हो जाइए दो हज़ार तेईस के लिए। कोई बहाना नहीं चलेगा, कुछ भी नहीं चलेगा। अगर मैं बीमार होने के बावजूद छह घंटे पढ़ा रहा हूं लगातार खड़े होके, तो आप भी सो के, लेट के, बैठ के पढ़ सकते हो। वो बहाना होता है हमारा, अरे नहीं पढ़ पा रहा, कमर दर्द कर रहा। समझ रहे हैं नहीं समझ रहे हैं? ठीक है, ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, चलिए धन्यवाद। आइए फिर आएंगे इस पे वापस। परसेंटेज कंसंट्रेशन, अगर मैंने लिखा परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, तो इसे कहीं कहीं परसेंटेज बाई मास बोला जाता है और कहीं कहीं इसे परसेंटेज मास बाई मास भी बोला जाता है। नहीं समझे? अरे मेरा बच्चा इधर तो देख, ये कैफी सर बोल देते तो मेरी आदत है, तुम सभी हमारे बच्चे हो।
तो परसेंटेज W बाई W निकालने का फॉर्मूला क्या है? बोर्ड हैंग कर रहा है, तो आप लिखोगे वेट ऑफ सोल्यूट, ध्यान समझना, अपॉन वेट ऑफ सॉल्यूशन गुणे सौ। अगर वो कह रहा कि परसेंट बताओ W बाई W के टर्म में, जैसे हमने कहा किसी लड़के के 40% नंबर हैं, तो पहली बात सब लोग यही बोलते हैं कि 100 में से 40 हैं क्या? हाँ। अगर मैंने कहा कि सॉल्यूशन में से सॉल्यूशन 40% है, तो आपको पता होना चाहिए W बाई W है कि W बाई V है कि V बाई V है। तो मैंने कहा ये कौन सी बातें बोल रहे हो, या तो ग्राम ग्राम में बताओगे, या तो एम एल एम एल में बताओगे, या तो ग्राम एम एल में बताओगे कि नहीं बताओगे। जैसे आपने एक पैक बनाया 90 एम एल का, तो आप बताओगे ना 30 एम एल एथिल एल्कोहल है, शराब है, 60 एम एल पानी है, तो एम एल एम एल बता रहे हो, वॉल्यूम वॉल्यूम बता रहे हो, तो क्या इसका रिलेशन V बाई V हो गया? अगर आप कहते कि 30 ग्राम शराब है 60 ग्राम पानी में, तो आप 30 ग्राम 60 ग्राम का रिलेशन बता रहे हो, या ऐसा बोलोगे कि 30 ग्राम 90 ग्राम सॉल्यूशन में है, तो इसका मतलब आप वेट बाई वेट का रिलेशन बता रहे हो। Are you getting my point? हाँ हाँ अनुज कश्यप, हाँ ट्वेल्थ में पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी दोस्त, मेरे बच्चे नहीं पढ़ते। चलिए आगे बढ़ते। अगला, अगर मैंने लिख दिया कि 6% W by W glucose solution, इसका मतलब भैया बाबू ठीक है, इसका मतलब कि पहली लाइन लिखेंगे कि 6 ग्राम W है ना तो ग्राम लिखेंगे, 6 ग्राम ग्लूकोज डिसॉल्व है, क्या है? डिसॉल्व है इन 100 ग्राम ऑफ सॉल्यूशन। नहीं समझे? समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है जी, उरूज फातिमा जी ने बहुत सही लिखा है, दुनिया चाहे जो भी कहे लेकिन जो अपनी काबिलियत पर यकीन रखता है वो एक दिन मंजिल तक पहुंच ही जाता है। मैंने भी एक चीज महसूस किया है लाइफ में कि किस्मत और मेहनत का एक गजब का कॉम्बिनेशन होता है। अगर दोनों मिल जाए तो आप ऊंचाई पे छू सकते हो।
मतलब यूं कह लो कि किस्मत सबकी होती नहीं है और मेहनत सबसे होती नहीं है, इसीलिए हम कामयाब नहीं होते। किस्मत नहीं है तो मेहनत करके पहुंचोगे। और बात करूं एक बार और नोट कर लीजिएगा, मेहनत करने वाले कभी किस्मत पे विश्वास नहीं रखते हैं। मुझे देख लो, हालांकि मेरी कुंडली में राजयोग है, वो अलग बात है। आइए आगे बढ़ते हैं। अगर मैंने ध्यान से समझा, इधर देखा, चालीस percent W by W NaOH solution लिख दिया, तो घबराने का नहीं मेरे भाई। आप लिखोगे, क्या लिखोगे? आप लिखोगे 40 ग्राम NaOH प्रेजेंट है 100 ग्राम ऑफ सॉल्यूशन में। अगर ये लिखना सीख गए तो आप खेलोगे, यकीन मानिए, मेरी बात मानिए, अगर आप ये लिखना सीख गए तो खेलोगे। Are you getting my point और नॉट? बोल ही नहीं रहे। दूसरा, percentage W by V solution, ध्यान समझिए, इसका मतलब क्या होता है? वेट ऑफ सॉल्यूट, नीचे सॉल्यूशन होगा और नीचे वी है तो क्या लिखेंगे? वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन गुणे सौ। तुमने कहा सर कि अगर ये ऐसा लिखा हुआ आया कि 18% W by V glucose solution है तो क्या करें? कुछ नहीं, तोड़ देना खट से। ओके ओके सुयश निधि, ओके ओके लक्ष्य neet, क्या बात है, बहुत बहुत शुक्रिया कि फिजिक्स वाला से भी लोग आए हैं, क्या बात। <clears throat> ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे बच्चे हैं सर, इसका मतलब पढ़ने वाले बच्चे हैं सर। ओके ओके, पावनी भाटिया ग्लूकोज इन टेन एम एल, ठीक है। <clears throat> तो लिखेंगे 18 ग्राम ग्लूकोज डिसॉल्व इन 100 एम एल ऑफ सॉल्यूशन। समझे कि नहीं समझे मेरे भाई? क्या इतनी बात समझ में आई? समझ में आया कि नहीं आया मेरे भाई? आ गया? <clears throat> ठीक है ठीक है ठीक है उरूज, ठीक है ठीक है श्रेया, ठीक है, आओ आगे बढ़ते हैं। अगर परसेंटेज वी बाई वी है, अब तो समझ गए होगे, तुमने कहा हाँ सर वही बार बार लिखोगे, दैट वॉल्यूम ऑफ, ठीक है और लिख लो, गुस्सा हो मत बाटू, इधर देखो, गुस्सा हो मत बेटा, इधर देखो, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन गुणे सौ, गुणे सौ, अगर सुनो तो इधर तो देखो, अगर एक बात बताऊं दोस्त, स्लाइड में पढ़ाना और बिना स्लाइड के पढ़ाना बहुत फर्क होता है। स्लाइड में सब कुछ लिखा होता है, बस आके एक्सप्लेन करना होता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। बिना स्लाइड के शुरुआत से लेके अंत तक चैप्टर में खड़े होने का मतलब है कि आप अपना दिमाग खपा रहे हैं, बोल रहे हैं, एनर्जी जा रही है, दिमाग अलग से खप रहा है। और ये आप समझोगे नहीं, 97 स्लाइड हो चुका है और मैंने खुद से लिखे हैं सारे स्लाइड, 97 स्लाइड। उम्मीद करता हूं 150 स्लाइड जाएगा, लेकिन आपको समझ में नहीं आएगा, आप लोगों को लगता है कि बहुत बकवास करता है ये। कोई बात नहीं, आइए इधर देखिए। एक सवाल करते हैं। मैंने लिखा 2 gram glucose dissolve in 18 ml of solution, तो परसेंटेज W बाई वी निकालना है, तो कैसे निकालोगे? वेट ऑफ, ठीक है ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। वेट ऑफ सॉल्यूट 2 है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन 18 है, याद रहे ग्राम है तो एमएल में लिखना है, किलोग्राम है तो लीटर में। ये कॉम्बिनेशन आपको पता होना चाहिए। गुणे 100, ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट होगा कि नहीं होगा? नहीं समझे? तुमने क्या बहुत समझ गए, <clears throat> बस करो। ठीक है, मोलैरिटी किसी भी सॉल्यूशन में, ध्यान समझो, इधर देखो, इधर, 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 इधर। किसी भी सॉल्यूशन में अगर वॉल्यूम 1 लीटर है तो जितने सॉल्यूट के मोल प्रेजेंट होंगे, दिस इज मोलैरिटी। ठीक है, क्या आप लोगों को मेरी बात समझ में आ रही है? मैं आप लोगों को कमेंट पढ़ रहा हूं, लैपटॉप भी है, फोन भी है। ठीक है, ठीक ठीक है, तैयार हैं आप लोग?
आधा घंटा 45 मिनट और पढ़ेंगे, बाकी आप सहयोग देंगे तो और अच्छा करेंगे। तो लिखेंगे, ठीक है, ठीक है, श्रेया, सुयस, नंदिनी, इल्मा, सिद्दिका, उरूज, क्षमा, क्षमा, ठीक है, क्षमा है, विनायक, राजू, आर्यन, रंजीत, इल्मा, ठीक है। चलिए सभी लोग रेडी हैं, मैं भी रेडी हूं डबल एनर्जी के साथ। Number of moles of solute, इसी के बाद 10 मिनट का ब्रेक लेंगे इसी डिफिनीशन के बाद, क्योंकि फिर <clears throat> 5:36 हो गया, हाँ 6 घंटा पढ़ लो फिर लेंगे break. Number of moles of solute present in 1000 ml of solution, मतलब अगर 1 लीटर का सॉल्यूशन है तो जितने सॉल्यूट प्रेजेंट होंगे वही क्या होगी molarity. Number of moles of solute divided by volume of solution, किसमें, लीटर। तो मोलरिटी इज इक्वल टू क्या जाएगा, moles of solute divided by V litre. ठीक है भाई साहब, सब लोग भाग जा रहे हैं। <clears throat> ठीक है, तो इसे हम मोल पर लीटर भी लिख सकते हैं, या इसे हम मोलर भी लिख सकते हैं, या इसे हम कैपिटल एम भी लिख सकते हैं। ध्यान समझिएगा, क्या हो गया काका देव में? ना ना भैया, हसब हसन कोई सिमिलरिटी नहीं बाबू, क्या रिलेशन अभी बताऊंगा। <clears throat> बहुत बारिश हो रही है क्या? सवाल करते हैं, आइए शुरू करते हैं बिना किसी डैश डैश के। लिखेंगे 2 मोल यूरिया डिसॉल्व इन, क्या खूबसूरत सवाल है भाई, 10 लीटर ऑफ सॉल्यूशन में। अगर किसी तो दिखा तो नहीं तुम लोगों को, शर्ट ऊपर उठ गया था, कोई बात नहीं। मोलारिटी इक्वल टू क्या जाएगा? मोल्स ऑफ सॉल्यूट, ओहो, volume of solution in litre, तो दो बटे दस, क्या जीरो पॉइंट टू एम होगा कि नहीं होगा? अब कुछ बच्चे फॉर्मूले को ग्राम ग्राम करके कुछ कुछ याद कर लेते हैं, मत करना, फंस जाओगे। एक प्रीवियस ईयर का सवाल लो जरा, समझ में आ जाएगा। Six into ten to the power twenty molecule of urea dissolve in hundred M L of solution. क्या बात है, क्या बात है भाई, मजा आ गया। इधर तो देखो, अगर आपने मोलरिटी लिखा तो मोल्स ऑफ सॉल्यूट चाहिए ना, तो क्या six into ten to the power twenty में भाग कर दोगे, six into ten to the power twenty three में, और ओवरऑल भाग करोगे सौ बटे हजार। अरे करोगे कि नहीं करोगे यार? क्या ten to the power minus three ऊपर आएगा, ten to the power minus one नीचे आएगा, क्या ten to the power minus two होगा, क्या zero point zero one M होगा कि नहीं होगा? बताओ यार, अच्छा नहीं लग रहा। एक तो सब लोग भाग गए हैं, बताओ तो आ रहा है कि नहीं आ रहा है यार? नहीं आ रहा है। जितने लोग हैं सेशन को लाइक करके जाएंगे और शेयर भी करेंगे। चलिए <clears throat> शुरू करते हैं बिना किसी डैश डैश के। आगे वाला सवाल इधर है, क्वेश्चन है सिक्स ग्राम, छोड़ो सिक्स ग्राम बहुत हो गया, हटा सेवन की घटा लिखेंगे। इधर देखो, एक सौ अस्सी ग्राम ग्लूकोज डिसॉल्व इन एक हजार एम एल ऑफ सॉल्यूशन में। दूसरा सवाल, एक सौ अस्सी ग्राम ग्लूकोज डिसॉल्व इन एक हजार gram of solution, density of solution one point two five gram पर एमएल।
आओ आगे आओ, इधर देखो, इधर देखो, <clears throat> सब ठीक है? शेयर करिए, सब लोग भाग रहे हैं, इधर देखो। तो इसकी मोलरिटी निकालनी है, सभी का जवाब एक आ चुका है। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। राजवर्धन समझ गया। मोल निकालना तो 180 बटे 180 कर दे तो मोल आ जाएगा मेरे भाई। अगर 1000 एम एल दे रखा है तो 1000 एम एल से भाग कर दोगे तो मिलीलीटर में मिलीलीटर का भाग दे देंगे, 1 लीटर आएगा। क्या एक बटा एक, क्या एक एम आ गया? क्या बात, खूबसूरत सवाल। मोलरिटी के लिए मैंने लिखना शुरू किया, मोल चाहिए था, मोल आ गया मेरे भाई। वहां कैसे आएगा? वॉल्यूम कैसे आएगा? वॉल्यूम आएगा density equal to mass by volume से, तो वॉल्यूम हो जाएगा मास बाई डेंसिटी। तो 1000 में अगर भाग कर दूं 1.25 का तो 800 एम एल आएगा। करके देख लो बाबू, कर लो कर लो कर लो कर लो, 800 बटे 1000। तुमने कहा ये हजार हजार क्या है भाई? एम एल है, लीटर में बदलना है तो 1000 से भाग करोगे कि नहीं करोगे? ठीक है, क्या 1 हो गया और 0.8 हो गया और भाग कर दिया तो 1.25 आ गया, नहीं आया? क्या बात है, मनवी कटियार, संतोष, राजवर्धन, क्या बात। शेयर करिए, ऋषि जायसवाल शेयर करिए एक बार। <clears throat> एक बार इलेवेंथ वाले कितने बच्चे हैं जरा जरा बैच का नाम लिख दें, इलेवेंथ, बस इलेवेंथ लिख दीजिए जरा, देखें कितने लोग हैं इलेवेंथ के, लिखिए फटाफट। साला जिसके लिए क्लास ले रहे हैं वही नहीं आया है, फिर दोबारा लेंगे भी नहीं, ये भी समझ लेना। चलो एक बच्चा है, ठीक है, सैफान खान, राजू, पावनी, रंजीत, नर्चरिंग, ठीक है, ईशांत, विनायक, अहसब, संतोष, ठीक है, आयुष, सिग्नेचर, ठीक है, मानवी, ठीक है, विनायक, मानवी, घोष्टी, बीबा ठाकुर, रंजीत, विनायक कसौधन, घोष्टी, घोष्टी, तनिष्का, घोष्टी 12, अच्छा कक्षा 12, अहसब खान ने पूछा सर मोलारिटी का टेम्परेचर पे क्या इफेक्ट हो आएगा? चलो इसी के बाद बता दे रहा हूं। अगर नेट अपनी अंतिम सांसें ले रहा है <clears throat> तो कोई बात नहीं, बाद में आके देख लेना, ठीक है, बस करो आओ। टेम्परेचर डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट, अगर किसी में वॉल्यूम का टर्म है, देखो पीबी इक्वल टू क्या होता है, एन आर टी। प्रेशर का तो कोई रोल ही नहीं होगा, गैस के लिए होता है ये, ये वी प्रोपोर्शनल टी होता है। अगर किसी में वॉल्यूम का रोल है, ध्यान समझना, ये सवाल आया हुआ है पी बाई क्यू में, आगे बताता मैं, लेकिन आपने पूछ लिया तो बता दे रहा हूं कि अगर परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू है और परसेंट डब्ल्यू बाई वी है और परसेंट वी बाई वी है और मोलैरिटी है और मोलैलिटी है और मोल फ्रैक्शन है, अगर वॉल्यूम का टर्म आएगा तभी तो टेम्परेचर बढ़ाने घटाने पे कोई फर्क पड़ेगा वॉल्यूम में, और तभी तो उसमें फर्क पड़ेगा, चाहे वो मोलैरिटी हो, चाहे वो मोलैलिटी हो, चाहे वो मोल फ्रैक्शन हो। तो कहने का मतलब क्या है कि कौन सा टेम्परेचर पे डिपेंडेंट है, तो अब आप बताओ कौन सा डिपेंडेंट होगा और कौन सा नहीं होगा। क्या ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होगा क्योंकि इसमें कोई वॉल्यूम का टर्म नहीं है? बस आधा घंटे और चलेगी क्लास, आधा घंटे। बहुत बहुत शुक्रिया विशाल, ठीक है। क्या डब्ल्यू बाई वी, सुनो इधर देखो, क्या डब्ल्यू बाई वी डिपेंडेंट है? हाँ है सर, वॉल्यूम है। क्या ये भी डिपेंड करेगा? हाँ सर करेगा। क्या मोल्स बाई वी होता है तो ये भी डिपेंडेंट है, और मोललिटी डिपेंडेंट नहीं होता क्योंकि ये मोल्स बाई मास होता है, अभी पढ़ाऊंगा, परेशान मत हो। Mole fraction moles by mole होता है, ठीक है। टू थ्री फोर डिपेंडेंट है, बाकी इंडिपेंडेंट है। संतोष कुशवाहा बहुत खूबसूरत, ऋषि जायसवाल एम वन बैच, ठीक है ठीक है ठीक है। फ्रैक्शन नहीं है, हाँ हाँ फ्रैक्शन नहीं है, फ्रैक्शन नहीं है बाबू, मोल फ्रैक्शन कैसे डिपेंड करेगा, ठीक है। आओ <clears throat> आओ एक सवाल करते हैं। अगर दे रखा हो six percent W by V urea solution और आपसे कहें मोलरिटी निकाल दो। चलो अब शॉर्ट कर दूंगा थोड़ा सा। तो पहली लाइन लिखोगे आप six gram urea dissolve in dissolve in hundred M L of solution. जैसे ही ये लाइन लिखा मेरे भाई, क्या मोल्स और वॉल्यूम सब कुछ क्लियर हो गया? हाँ सर हो गया। सिक्स बाई सिक्सटी करके मोल निकाल लिया, सौ बटे हजार करके जीरो पॉइंट वन हो गया, जीरो पॉइंट वन हो गया, वन एम आ गया। ठीक है, अभी जे स्टार की एंट्री होगी। ठीक है, दूसरा सवाल है six percent W by V, W by W urea solution, density of solution 1.25 gram per ml. ध्यान समझिएगा, ध्यान समझिएगा। तो पहली लाइन लिखेंगे सिक्स ग्राम यूरिया, भागिएगा मत नहीं मैं डीमोटिवेट हो जाऊंगा, इन हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्यूशन। तो अगर आप मास ऑफ सॉल्यूशन पता है तो डेंसिटी का फॉर्मूला लगा के मास अपॉन वॉल्यूम, तो वॉल्यूम निकाल लोगे सौ बटे वन पॉइंट टू फाइव करके, क्या अस्सी एम एल आएगा? भैया बाबू ऐसे हाथ क्यों कर रहा हूँ? कमर दर्द कर रहा है, ऐसा ना सोचिएगा बुढ़ा गया सब, छह घंटा से तो ऐसे ही खड़ा हूं ना बाबू। तो मोलरिटी इक्वल टू क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, मोलरिटी इक्वल टू हो जाएगा छह बटे साठ अपॉन अस्सी बटे एक हजार, क्या बात, जीरो पॉइंट वन हो जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो एट हो जाएगा, दस बटे आठ हो जाएगा, वन पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। चलिए पहले जे स्टार की शुरुआत करते हैं इस चैप्टर में और देखेंगे कि क्या मजा आता है। ऐसे मेरे पास बहुत सारे जे स्टार हैं, अगर कोई नया बच्चा देख रहा होगा या नया बच्चा बाद में देखेगा तो उसको समझ में आएगा कि हाँ एक्चुअल में क्वालिटी क्या है। ध्यान समझिएगा, जे स्टार लोग इनऑर्गेनिक में ट्रिक बताते हैं, मैं फिजिकल में बताता हूं, या यूं कह लीजिए कि मैं एक ऐसा कॉन्सेप्ट बताता हूं जिसका किसी थ्योरी से कोई लेना देना ही नहीं। अगर परसेंटेज W बाई W दे रखा है, ध्यान से समझना, तो आंसर हमेशा डेंसिटी आएगा। अगर परसेंटेज W बाई V दे रखा है तो आंसर एक आएगा। लेकिन, लेकिन ध्यान से समझो, टर्म एंड कंडीशन पे ध्यान देना कि जो परसेंटेज है ना बाबू, वो मोलिकुलर वेट बाई टेन होना चाहिए। तुमने कहा समझे नहीं सर, अगर मेरे पास यूरिया सॉल्यूशन है तो यूरिया का मोलिकुलर वेट साठ होता है, तो साठ बटे दस करोगे तो छह आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? यानी छह परसेंट डब्ल्यू बाई डब्ल्यू यूरिया का आंसर डेंसिटी होगा और छह परसेंट डब्ल्यू बाई वी का आंसर एक होगा। थोड़ा सा मैं कमजोर फील कर रहा हूं तो मैं खाने जा रहा हूं केला। जुकाम में नहीं खाते लेकिन फिर भी खाऊंगा केला। किसी को कोई डाउट हो तो पूछो, बता रहा हूं। जी जी, बहुत बहुत बढ़िया लगा कि सुभस्मिता ने लिखा है कि जे स्टार से बहुत सारे क्वेश्चन चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, हम्म, ठीक, हम्म, हम्म, कोई बात नहीं। तुमको सेब पसंद है तो सेब खाओ, मुझे केला पसंद है केला खाऊंगा, अपना अपना टेस्ट है। <clears throat> कुछ लोगों ने कहा मुझे समझ में नहीं आया ये जे स्टार क्या, क्या बेवकूफ बना रहे हो सर, क्या कितना कार्बन बनाओगे सर। आओ, मैंने लिखा <clears throat> छह percent W by V urea solution. दूसरा सवाल मैंने लिखा बारह percent W by V urea solution. मैंने लिखा अट्ठारह percent W by V urea solution. देखना चुटकियों में हो जाएगा। मैंने लिखा तीस percent W by V urea solution.
हमने लिखा 60% W by V urea solution. NCERT का क्वेश्चन नंबर 11 कर लीजिएगा। 3% W by V urea solution. Urea का मोलिकुलर मास 60 होता है। अगर आप मोलिकुलर मास में 10 का भाग करोगे तो 6 आएगा, यानी कि अपना जो रेफरेंस का परसेंट है वो 6% है। क्लास बंद हो गई, चल रही किसकी है?
चलिए चलिए।
अच्छा अच्छा ठीक है। <clears throat> चलिए चलिए ध्यान से समझिएगा। इसका मतलब जो अपना रेफरेंस है वो 6% है। मैंने अभी कुछ देर पहले बोला था कि जो परसेंटेज होगा वो मोलिकुलर वेट बाई 10 होगा। कोई और क्लास चली क्या?
उनकी मनीष सर की मनीष सर की।
हाँ हाँ, बस 5 मिनट 10 मिनट रुको, मैं समझ गया तुम लोग जब झाँक रहे हो। <laughs> कोई बात नहीं, 10 मिनट का सर से मैं खत्म कर दे रहा हूँ, जल्दी जल्दी पढ़ाऊँगा। तो जो परसेंटेज है वो मोलिकुलर वेट बाई 10 हो गया। ध्यान समझिएगा, आइए इधर देखिए। ओहो, दूसरी क्लास स्टार्ट होने वाली, आओ थोड़ी तेजी से पढ़ा जाए, आओ आगे बढ़ते हैं, ध्यान से समझो। तो 6% का आंसर क्या एक होगा कि नहीं होगा? डब्ल्यू बाई पी है ना। अब परसेंट दुगना कर दिया तो आंसर भी तो दुगना होगा, परसेंट 3 गुना कर दिया तो आंसर भी दुगना होगा, परसेंट 5 गुना कर दिया तो आंसर भी 5 गुना होगा, 10 गुना कर दिया तो 10 होगा, आधा कर दिया तो आंसर आधा हो जाएगा। Are you getting my point और नॉट? क्या बात, क्या बात ना बेटा, अहसब हसन ना, king of chemistry not physical chemistry. अभी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में देखा ही कहाँ है मुझे। वेट करो, वेट करो, क्या बात, क्या बात, क्या बात, शानदार। आइए सवाल का रुख बदलते हैं। अगर किसी ने कहा कि W बाई W है, सारे ध्यान सुनना, W by W, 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 और इसको मिटा देता हूं, भुला देना मुझे है अलविदा तुझे, तुझे जीना है मेरे बिना रास्ता। आइए ध्यान समझिए, <clears throat> इसको जो मिटा रहा था उसको बोल रहा था कि भुला देना। आओ, अगर W बाई W है तो आंसर डेंसिटी होगा, लेकिन परसेंटेज क्या होना चाहिए? 6%। तो इसका आंसर 1.25 होगा। परसेंट दुगना कर दिया तो 2 इंटू 1.25, तिगना कर दिया तो 3 इंटू 1.25, पांच गुना कर दिया तो पांच गुणे 1.25, 10 गुना कर दिया तो 10 गुणे 1.25, आधा कर दिया तो 1.25 बाई 2।
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। समझ में आ रहा है? <clears throat> समझ में आ रहा है मेरे शेर शेरनियों? एक बार जयकारा लगा दो, बोलो भारत माता की जय, बोलो जोर से बोलो भारत माता की जय। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं अब खाऊंगा, मैंने बहुत सीरियस होके पढ़ाया छह घंटे, कोई इतना सीरियस होके नहीं पढ़ाता मास्टर, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? मैंने पढ़ाया सिर्फ। बोलो भारत माता की जय। हम्म, ठीक है, जे स्टार आ गया होगा। एक सवाल देता हूं, 69% एनसीईआरटी का सवाल है, W बाई वी, हाँ W बाई डब्ल्यू दे रखा, मैं W बाई वी दे रखा हूं, मैं चेंज कर देना उसको सवाल। H N O three solution, मैंने साइड में ध्यान से समझना, इसका मोलर मास कैलकुलेट किया तो 63 आया। मैंने कहा यार अगर 6.3% होता तो इसका आंसर W बाई वी था तो इसकी मोलरिटी 1 आती, लेकिन ये 69% दे रखा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर इतने परसेंट का एक एम है तो एक परसेंट का क्या one by six point three M हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा। तो 69% का मेरे भाई, 69% का मेरे भाई क्या 69 इंटू वन बाई six point three M होगा कि नहीं होगा? सवाल कैसा भी हो जे स्टार फेल नहीं होगा। एक सवाल और करते हैं, 98% डब्ल्यू बाई वी, देखिएगा ये दूसरा कोई बताएगा तो समझ जाइएगा ये मेरा खुद का क्रिएटेड है जे स्टार, किसी दूसरे टीचर का कॉपी नहीं किया मैंने। कोई दूसरा पढ़ाए तो समझ जाना कि कहां से देख के गया। कोई ऐसे भी बोले बाद में ना कि अरे सर आप तो उनका देख के पढ़ा, ना बेटा ना, ये खुद का है, बात समझ में आ रही है, खुद का है, कॉपीराइट है इस पे। W by V H two S O four solution 95 कर देते हैं, W बाई डब्ल्यू कर देते हैं, और इसकी डेंसिटी ऑफ सॉल्यूशन दे देता हूं 1.8। सोचो अगर मैं 9.8% लेता भैया तो क्या 1.8 आंसर आता, डेंसिटी आता?
आता कि नहीं आता? क्या बात। तो अगर मैं एक परसेंट लूंगा तो क्या 1.8 बाई 9.8 एम होगा कि नहीं होगा? और अगर मैंने 95% लिया मेरे भाई तो क्या 1.8 इंटू 95 होगा? लगभग ये सत्रह दशमलव समथिंग आएगा, जो भी आएगा सत्रह दशमलव समथिंग आएगा। ठीक है, क्या इतनी बात क्लियर है? समझ में आ रही कि नहीं आ रही? आ रही है। आओ आगे बढ़ते हैं। दूसरा टॉपिक है मोलालिटी। मोलालिटी कैसे निकालेंगे, थोड़ा जल्दी करेंगे। मोलालिटी कैसे निकालेंगे? अच्छा सॉरी, मोलालिटी इतनी जल्दी में हूं मैं कि पूरा पढ़ाया ही नहीं। आओ एक्चुअली थोड़ी सी क्लास लगनी है बाबू, समझो मेरी बात। मिक्सिंग ऑफ सॉल्यूशन, जब दो सॉल्यूशन को मिक्स करेंगे तो M one V one plus M two V two बराबर एम फाइनल वी फाइनल लिखेंगे, ठीक। और एम फाइनल बराबर क्या हो जाएगा, M one V one plus M two V two divided by V one plus V two. एक सवाल करते हैं, बहुत खूबसूरत सवाल है। टू एम पाँच सौ M L H C L plus point five M पंद्रह सौ M L H C L, तो एम फाइनल क्या हो जाएगा, टू इंटू पाँच सौ, लीटर में मत चेंज करो क्योंकि ऊपर भी मिलीलीटर नीचे भी मिलीलीटर, बात समझ में आ रही है? तो लिखेंगे पॉइंट फाइव इंटू पंद्रह सौ बटे पाँच सौ प्लस पंद्रह सौ, तो एक हजार प्लस पंद्रह सौ आधा कर दिया सात सौ पचास अपॉन दो हजार, सत्रह सौ पचास बटे दो हजार। दिस इज, क्या इतनी बात समझ में आई कि नहीं? भाग जा रहे हो यार तुम लोग, ऐसे कैसे काम चलेगा बेटा? 500 प्लस करना है, 100 प्लस में खुश नहीं होने वाला मैं, और मेरा कंपैरिजन किसी से नहीं है, इसलिए मत करो प्लीज। सब अपना अपना अलग अलग कर रहे हैं, यहां एक्टिंग चल रही है, पिक्चर पिक्चर मतलब समझ रहे हो, फिल्म, सब अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं।
एक्टिंग में जानते हो ना, सबको स्क्रिप्ट मिलता है, तो सब अपना अपना रोल अदा कर रहे हैं, माँ बाप अलग कर रहे हैं, टीचर अलग कर रहे हैं, टीचरों में भी अलग अलग टीचर अलग अलग कर रहे हैं, तो आप उस पर फोकस मत कीजिए। डाइल्यूशन ध्यान समझना, एक सॉल्यूशन था दो लीटर पॉइंट फाइव एम का, इसमें मैंने चार लीटर पानी मिलाया। क्या किया? चार लीटर पानी मिलाया। मैं थोड़ा शॉर्ट कर रहा हूं बेटा, इतना ऑफलाइन में नहीं पढ़ाता हूं मैं, लेकिन अब शॉर्ट करूंगा लास्ट के टॉपिक, क्योंकि आप समझ ही रहे हो स्टूडियो कम है और सर वेट कर रहे हैं क्लास लेने के लिए, तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा। तो जो वॉल्यूम हो गया वो सिक्स लीटर हो गया, मोलरिटी हो गया वो पता नहीं, तो लिखेंगे एम वन वी वन बराबर एम टू वी टू, मतलब एम फाइनल वी फाइनल। तो टू इंटू जीरो पॉइंट फाइव बराबर सिक्स इंटू एम फाइनल, तो एम फाइनल बराबर क्या हो जाएगा one by six. Are you getting my point और नॉट? बिल्कुल उरूज फातिमा भी मोटिवेशन करेंगे, बिल्कुल परेशान मत हो, बस ये संख्या दो सौ पहुंचा दो, बस पहुंचाओ संख्या। आइए मोलालिटी, इसी के बाद खत्म करेंगे। मोलालिटी कैसे निकालोगे? मोल्स ऑफ सॉल्यूट लिखोगे, ध्यान से समझना, डायरेक्ट लिखूंगा मैं। मास ऑफ सॉल्वेंट, समझ गए कि नहीं समझ गए? तुमने कहा समझ नहीं पाया सर, एक टफ सवाल करवा दो सर, और एकदम टफ सवाल करवा दो, एकदम सिंपल सवाल। Six percent W by W urea solution, इसमें सॉल्वेंट का मास चाहिए मेरे भाई। मैंने लिखा सिक्स ग्राम यूरिया प्रेजेंट है इन हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्यूशन, तो सॉल्यूट का मास कितना हो जाएगा? मैं लो, अगर मैं बोलूं कि मास ऑफ सॉल्वेंट कितना हो जाएगा, क्या सौ में से छह घटा देंगे तो चौरानवे ग्राम हो जाएगा। यानी कि अगर आपको मोलालिटी निकालनी है भाई मेरे, तो मोल्स तो सिक्स बाई सिक्सटी करके निकाल लेंगे, अपॉन मास ऑफ सॉल्वेंट, वो भी किसमें बाबू, किलोग्राम में। किसमें? किलोग्राम में। क्या नाइन्टी फोर बाई वन थाउजेंड कर दें, और इसको जब काटिएगा तो सौ बटे चौरानवे आएगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है मेरी?
लगा दिए हो, ठीक है ठीक है सर, ऑल चैप्टर्स का वन शॉट आप ही लीजिएगा, बिल्कुल बिल्कुल। 500 प्लस वाचिंग रहेगा तब, नहीं तो नहीं। Really hats off for your patience, thank you, शुक्रिया शुभस्मिता। ठीक है, आप ही लोगों से तो मोटिवेशन मिलता है। आइए आइए <clears throat> आओ, relation between molarity and molality, ये मैं ऑफलाइन में बहुत अच्छे से बच्चों को समझाता हूं और डेराइव करके भी बताता हूं, लेकिन अभी समय है कम, तो लिखेंगे क्या, मोलालिटी बराबर कैसे निकलोगे, 1000 M divided by 1000 D minus M M solute, M M solute, this is relation. NCERT का प्रॉब्लम नंबर 1.8 अगर आप देखोगे तो लिखा हुआ है the density of 3 M NaCl solution is 1.25 gram per ml, then find molality. इसका मतलब कि अगर आपको मोलारिटी दे रखा है 3 और डेंसिटी खोल के देखो जरा फटाक से अपने बुक में, क्या 1.25, क्या 1.25, लो पकड़ो, कैमरा जान ही रहे होगे,
अच्छा।
हम तो लैपटॉप में देखेंगे चैट, कोई दिक्कत नहीं। तो मोलालिटी और NaCl solution है, NaCl solution का मतलब हो गया कि इसका जो मोलर मास होगा वो 23 प्लस 35.5 इक्वल टू 58.5 होगा। कहने का मतलब है कि 1000 गुणे 3 डिवाइडेड बाई 1000 गुणे 1.25 माइनस 3 दे रखा है, 3 गुणे 58.5 और एक काट पीट के 2.79 आएगा। मैं बहुत गजब की चीज आपको बता रहा हूं कि अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है, चाहे वो सॉल्वेंट है, चाहे वो सॉल्यूट है, चाहे वो सॉल्यूशन है, चाहे वो मोलरिटी है, चाहे वो मोलालिटी है, तो आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं रुकने वाला है। अब प्यार मोहब्बत रिलेशनशिप की बातें होंगी, मोलरिटी मोलैलिटी और डेंसिटी मोल फ्रैक्शन की बातें होंगी। क्या बात है, बहुत खूबसूरत बात होगी, आप देखो तो सही क्या हसीन बात होगी। आइए एक और रिलेशन बनाते हैं। पहला रिलेशन तो चला नहीं, दूसरे रिलेशन की तरफ बढ़ते हैं और दूसरा रिलेशन दूसरे कलर से बनाएंगे। लिखेंगे relation, relation between molality and mole fraction. क्या खूबसूरत बात लिखता हूं, एक लाइन में ड्राइव कर दूंगा, देखना ये मेरा मेथड है। मैंने कहा एक सॉल्यूशन है जिसकी मोलालिटी स्मॉल एम है, एक सॉल्यूशन है जिसकी मोलालिटी स्मॉल एम है। कहने का मतलब है पहली लाइन क्या लिखोगे आप, लिखोगे small m mole solute present in 1000 gram of solvent. हाँ, मोलालिटी के लिए ऐसे ही लिखते हैं। तो मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्वेंट कैसे निकालोगे मेरे बाबू, जरा ध्यान से समझो, इधर देखो, सॉल्यूट का मोल स्मॉल एम है, टोटल मोल लिखोगे स्मॉल एम प्लस एक हजार बटे अट्ठारह। तुमने कहा क्यों? सॉल्वेंट जब नहीं दिया होगा तो पानी लेंगे और पानी मिलाते ही सब पानी पानी हो जाएगा। कहने का मतलब था कि डायरेक्ट याद रखिए मोल फ्रैक्शन ऑफ सॉल्यूट क्या हो जाएगा, molality divided by molality plus 1000 divided by 18। ठीक है, <clears throat> पर्पल वाले से ही लिख रहा हूं, आइए आगे बढ़ते हैं। एक सवाल करते हैं एम्स में आया हुआ, बहुत खूबसूरत सवाल, दिल खुश हो जाएगा आपका। लिखिएगा, find mole fraction of solute of one molal solution, one molal aqueous solution. तुमने कहा एक मोलल एक्वस सॉल्यूशन है का मतलब क्या हो गया कि एक मोल सॉल्यूट प्रेजेंट है किसमें मेरे भाई, 1000 ग्राम पानी में, 1000 ग्राम पानी में। तो मैं लिखूंगा कि एक मोल सॉल्यूट प्रेजेंट है, उसी पे चलेगा, ठीक है। अभी क्लियर है? कोई बात नहीं, लाइक वैक सब हो गया। अभी क्लियर है कि नहीं क्लियर है भाई? अभी बताओ, लैग वैग है? ठीक है, आइए आइए आगे बढ़ते हैं। तो आपने ये पढ़ ही लिया है, बस लास्ट टॉपिक पढ़ लीजिए, पीपीएम। एनसीईआरटी से बाहर नहीं पढ़ा रहा हूं, सारा एनसीईआरटी पढ़ाया हूं। पीपीएम का मतलब होता है पार्ट्स पर मिलियन।
ये तो मैं आप लोगों की मोहब्बत में इतना शॉर्ट कर दिया, अगर मैं कंटेंट लेके आता, मेरे पास ये थे, ये इसको सेव करना है, अगर ये वाला जितने हैं सारे सेव करके मुझे भेज देना इसको, मैं अपने इस ग्रुप में मत डालना, ठीक है। पार्ट्स पर मिलियन तो कैसे लिखोगे, पीपीएम इक्वल टू हो जाएगा, ध्यान समझिएगा, weight of solute divided by weight of solution, और सॉल्वेंट भी लिख सकते हो, इंटू दस के पावर छह। एक मिलियन बराबर क्या होता है, टेन टू द पावर सिक्स। जैसे परसेंट निकालते हैं तो सौ से करते हैं, पर मिलियन निकालेंगे टेन टू द पावर सिक्स करेंगे। फिर नहीं चल रहा लैग, ठीक है चल रहा बेटा, वो आपका लैग हो रहा होगा क्योंकि आपका भी तो अंतिम साँसें ले रहा होगा ना।
नहीं चल रहा।
<laughs> तो ये बाई मास था, <clears throat> क्या था, बाई मास था। अब बाई वॉल्यूम भी लिख सकते हैं, तो पीपीएम लिखेंगे मेरे भाई, volume of solute, volume of solute divided by volume of solvent या सॉल्यूशन। तुमने कहा ये सर दोनों क्यों लिख रहे हो? अरे दोनों इसलिए लिख रहा हूँ कि एक ड्रम है 500 लीटर का, आप उसमें दो ग्राम चीनी मिला के कुछ बिगाड़ लोगे क्या उसका? नहीं, तो क्या फर्क पड़ेगा, चाहे सॉल्वेंट लिखो चाहे सॉल्यूशन लिखो। <coughs> ठीक है। अगर पीपीबी होगा, ध्यान समझना, एक नया टर्म आता पीपीबी, इसे बोलते हैं पार्ट्स पर बिलियन, तो वहाँ पे हर जगह टेन टू द पावर नाइन कर देना बस, ठीक है। तो मैं कोशिश करूँगा <clears throat> कि आप लोगों को समझ में आया होगा, और अगर नहीं समझ में आया है, देखो मैं इसको ज्यादा लंबा नहीं खींचूँगा क्योंकि और भी चीजें हैं, क्लास भी लगनी है और समय भी काफी हो गया, आपका नेट भी खत्म हो गया है, फिर आगे मिलेंगे। लेकिन जब मेरी क्लास हो तो इतना याद रखिएगा कि अपन घंटे दो घंटे नहीं कई घंटों वाले मास्टर हैं, तो आप अपना नेट वेट पूरा सही करके रखिएगा और कोशिश करिए आई फाइव वाई फाइव बाई जो भी आई सबको बुला लीजिएगा, ठीक है ना। तो चलिए फिर, बहुत अच्छा लगा, और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपने इतना प्यार और सपोर्ट दिया, स्टार्टिंग से लेके छः घंटा सोलह मिनट आप मेरे साथ बने रहे, उसके लिए शुक्रिया, आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं हमेशा कहता हूं कि जो कुछ भी हूं मैं सिर्फ तुम्हारी बदौलत हूं, और एक लोगों ने लिखा सर लव योर स्टेमिना, तो स्टेमिना तो सिर्फ आपके मोहब्बत और कमेंट से आता है। आप यूं ही बने रहिए, हम ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपके लिए अवेलेबल है। बस मेरी शरीर जवाब ना दे, और जवाब दे के भी क्या करेगी, बीमार ही तो था मैं तीन दिन से, आपने तो ऑफलाइन देखा है मुझे, फिर भी मैं यहाँ पे उपलब्ध हूँ। तो सवाल ही नहीं उठता कि आप पढ़ना चाहेंगे और हम ना आएंगे, ठीक है ना। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों को, thank you, thank you Himanshu, Ilma, Ishant. कल इलेवेंथ का टेस्ट है, उम्मीद करता हूं सब फोड़ेंगे और सारे बच्चे एक सौ अस्सी करेंगे। अच्छा एक सवाल और ध्यान से सुन लो, अगर कोई बोले कि लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन कहां नहीं लगेगा, तो न्यूक्लियर रिएक्शन में नहीं लगता है। एक चीज और देख लेना, अगर रिएक्शन बैलेंस नहीं है, बैलेंस नहीं है तो वहां भी लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन नहीं लगेगा, ठीक है ना। तो ये बात याद रखना कि अगर कोई आपसे पूछे लॉ ऑफ मास कंजर्वेशन कहां नहीं लगेगा, ये इलेवेंथ वालों के लिए बहुत जरूरी है जानना। तो जहां पे न्यूक्लियर रिएक्शन होगी या फिर कोई भी रिएक्शन बैलेंस नहीं, न्यूक्लियर रिएक्शन मतलब वो आया इलेक्ट्रॉन, बीटा, फोटॉन, पता नहीं, अजीब सा रिएक्शन होता है, वो मॉडर्न फिजिक्स में पढ़ते हैं, ठीक है। तो मोटिवेशन की बात यह है कि दोस्तों दो हज़ार तेईस का आगाज हो चुका है और हम लोग दो हज़ार तेईस तक अवेलेबल रहेंगे आपके साथ, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो, नहीं तो बहुत सारी चीज़ें हैं, आप करिएगा, ठीक है। एक शायरी हो जाए प्लीज़ सर। शायरी तो मैं सुनाता ही रहता हूँ, शायरी तो मैं सुनाता रहता हूँ, याद नहीं आ रहा है मेरा फ़ोन किधर है, मेरे फ़ोन में ढेर सारी शायरी थी लेकिन अभी मेरे पास है नहीं, तो रुक जाओ, खुल जा सिम सिम, जीरो तीन सौ पचासी जीरो तीन, <clears throat> वेट कीजिए सुना देता हूँ। भुला देना मुझे अलविदा। सर आज आपने केमिस्ट्री सिखा ही दिया, दो तीन बार देखिएगा मास्टर हो जाइएगा। Thank you, thank you, thank you Himanshu, Vasundhara, Aryan. हाँ हाँ डेली क्लास लेंगे तो इतना लंबा क्लास नहीं लेंगे, वो कल एक्चुअली में टेस्ट है कुछ बच्चों का, इस वजह से डिमांड थी, सर को बोला गया तो सर ने बोला कि क्लास लेनी है तो मैं आ गया क्लास लेने, ठीक है ना। एक शायरी बहुत गजब की थी, मैं ऐसे इंस्टेंट नहीं सुना पाता हूँ। <laughs> ये वाली लाइन सुनिएगा, ये मजा आएगा आपको, अक्सर लोग बोलते हैं।
ठीक है, हाँ सुनो सुनो, ये मैं बातें बोलता नहीं रहता हूँ, कभी ना कभी लाइफ में मेरी बातें याद आएंगी, और सच में आती हैं। जब आती हैं लोग तो फोन करते हैं मुझे। तो एक लाइन है यूं इस प्रकार, आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, उसको अलग वे में मत लीजिएगा। आईना देखोगे तो मेरी याद आएगी, साथ गुजरी वो मुलाकात याद आएगी, पल भर के लिए ठहर जाएगा वक्त, पल भर के लिए वक्त ठहर जाएगा, जब आपको मेरी कोई भी बात याद आएगी। और मैं हमेशा इसी बात को बोलता रहता हूं कि अभी आज आपको समझ में नहीं आ रहा, लेकिन आगे जाओगे आप कॉलेज में तो पक्का आपको ये बात समझ में आएगी, ठीक है ना। <clears throat> तो आपको तो पता चल ही चुका होगा मेरे बारे में और चैप्टर के बारे में, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। तो बस अलविदा लेना चाहता हूं। मैंने सोचा कुछ बात करेंगे और बात हो गई है और आप लोग की डिमांड हमने पूरी कर दी है। अब अगली बार याद रखिएगा, अब की बार आपने 400 का आंकड़ा क्रॉस तो नहीं करवाया, लेकिन अगली बार 500 प्लस का आंकड़ा रखिएगा, तभी हम आएंगे, ठीक है ना। ठीक है, अगली बार अच्छी अच्छी शायरी का कलेक्शन लेकर आएंगे। आज तो बहुत जल्दी जल्दी मैं सो के मैं चला आया था, और सोचो बिना कुछ खाए पिए नॉन स्टॉप छः घंटे पढ़ा रहा हूँ, झूठ नहीं बोल रहा हूँ, ये रोजी रोटी है हमारी, बात समझ लो, इसकी कसम खा के बोल रहा हूँ कि कुछ खाया पिया नहीं था। मैं साढ़े नौ बजे उठा हूँ और सीधे आ गया हूँ, नहीं तो मैं पूरी तैयारी के साथ आता, पीपीटी भी नहीं लेकर आया मैं, बिना पीपीटी के पढ़ाया। पीपीटी जबकि मैंने बनवा के रखी थी, बहुत पुरानी पीपीटी मेरे पास थी मोल की, फिर भी तो थोड़ा सा मैं उस उतनी तैयारी में नहीं आ पाया था, तो अगर मैं उतना जोश नहीं दिखा पाया तो उसके लिए सॉरी, बट हाँ अगली बार मिलेंगे तो पूरी तैयारी के साथ मिलेंगे, क्योंकि जंग है तो लड़ना पड़ेगा। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, चलिए thank you, फिर मिलेंगे, और शेयर करिएगा, ठीक है, ओके।